खुशी कौन नहीं चाहता, लेकिन किस कीमत पर? धूम्रपान महंगा पड़ता है। धूम्रपान आपके लिए हानिकारक है और आपके चाहने वालों के लिए भी। धूम्रपान पड़ेगा महंगा।
हे गाइस, आप सभी का स्वागत है मेरे यूट्यूब चैनल Thunder Reviews में। तो गाइस आज यहाँ पे हम बात करने वाले हैं four pillars of basement movie के बारे में। तो गाइस मैं आपको यहाँ पे मूवी का रिव्यू दूंगा और गाइस मूवी का रिव्यू स्टार्ट करने से पहले मैं आपको एक चीज़ बता दूं कि मैं यहाँ पे पूरी मूवी अपलोड नहीं कर पाऊंगा यूट्यूब कम्युनिटी गाइडलाइंस की वजह से। तो गाइस चलिए स्टार्ट करते हैं मूवी के बारे में। मैं आपको देता हूँ मूवी का रिव्यू और बताता हूँ इस मूवी के बारे में कि इस मूवी को डायरेक्ट किसने किया है, प्रोड्यूस किसने किया है और थोड़ी सी इस मूवी की story के बारे में। तो गाइस इस मूवी को डायरेक्ट किया है गिरीश नाइक के ने और गाइस इस मूवी को लिखा गया है राजन सफारी के द्वारा। तो गाइस चलिए अब हम बात कर लेते हैं यहाँ पे इस मूवी के प्रोड्यूसर्स की। तो गाइस इस मूवी के जो प्रोड्यूसर्स हैं वो हैं गौतम बफाना और प्रवीण चूड़ासमा। तो गाइस चलिए अब हम बात कर लेते हैं यहाँ पे इस मूवी के स्टारिंग रोल के बारे में। तो गाइस इस मूवी के स्टारिंग रोल में आपको देखने के लिए मिलेंगे Dillzan Wadia, Bruna Abdullah और आलिया सिंह और सवर अली और जाकिर हुसैन। तो गाइस चलिए अब हम बात कर लेते हैं यहाँ पे इस मूवी की सिनेमेटोग्राफी के बारे में। तो गाइस इस मूवी की जो सिनेमेटोग्राफी की है वो की है अरविंद सिंह फुनवार ने और गाइस इस मूवी को एडिट किया गया है विनोद प्रजापति के द्वारा। तो गाइस अगर हम बात करें यहाँ पे इस मूवी के म्यूजिक की, तो गाइस इस मूवी के अंदर जो म्यूजिक दिया है वो दिया है मुदासिर अली ने और अनुराग मोहन ने। तो गाइस चलिए अब हम बात कर लेते हैं यहाँ पे इस मूवी के प्रोडक्शन कंपनीज की। तो गाइस इस मूवी की जो प्रोडक्शन कंपनीज हैं वो है कोरा प्रोडक्शंस और प्रवीण चूड़ासमा फिल्म्स और फेयर डील स्टूडियोज। तो गाइस चलिए अब हम बात कर लेते हैं यहाँ पे इस मूवी की रिलीजिंग डेट की। तो गाइस ये मूवी रिलीज हुई है 6 नवंबर 2015 को और मूवी का टोटल रनिंग टाइम है 116 मिनट का। और गाइस ये इंडिया की हिंदी लैंग्वेज की मूवी है। तो गाइस चलिए अब हम बात कर लेते हैं यहाँ पे इस मूवी के बॉक्स ऑफिस पे कमाई की। तो गाइस इस मूवी ने जो बॉक्स ऑफिस पे कमाई की है वो की है 0.15 करोड़ रुपए। तो गाइस चलिए अब हम यहाँ पे बात कर लेते हैं थोड़ी सी इस मूवी की story के बारे में। तो गाइस मूवी की story स्टार्ट होती है यहाँ से। दिवाली की रात रिया अपने ऑफिस के basement में बंद हो जाती है। उसे समीर के रूप में मदद मिलती है जो वहाँ एक सुरक्षा गार्ड के रूप में काम करता है, लेकिन जल्द ही उसे पता चलता है कि समीर उसकी मदद करने के लिए नहीं है। तो गाइस ये जानने के लिए कि समीर उसके साथ क्या करता है और उसकी मदद करता है या नहीं करता है, तो ये सब अच्छे से जानने के लिए गाइस आप मूवी देखिए और मूवी का आनंद लीजिए। तो गाइस चलिए अब हम बात कर लेते हैं यहाँ पे इस मूवी के साउंड ट्रैक के बारे में। तो गाइस अगर हम बात करें यहाँ पे इस मूवी के साउंड ट्रैक की, तो गाइस इस मूवी के अंदर टोटल 4 सॉन्ग्स हैं। तो गाइस इस मूवी के अंदर जो पहला सॉन्ग है वो है Tu Hai Gajab Soniye और दूसरा सॉन्ग है udne laga. और गाइस तीसरा सॉन्ग है रहमो करम। और गाइस जो चौथा और आखिरी सॉन्ग है इस मूवी का वो है रूह कैद है। तो गाइस आप मूवी के सॉन्ग सुनिए, काफ़ी अच्छे सॉन्ग्स हैं इस मूवी के। तो गाइस चलिए अब हम बात कर लेते हैं यहाँ पे इस मूवी की आईएमडीबी रेटिंग के बारे में। तो गाइस अगर हम बात करें इस मूवी की आईएमडीबी रेटिंग की, तो गाइस इस मूवी को आईएमडीबी पर मिले हैं 10 में से 4.8 की रेटिंग, जिससे कि आप खुद अंदाज़ा लगा सकते हैं कि मूवी की story कैसी होगी। तो गाइस मैं आपको यहाँ पे एक बात बता दूँ कि मूवी को जो आईएमडीबी रेटिंग मिली है वो इतनी ख़राब नहीं है और ना ही इतनी अच्छी है, मीडियम में है ये रेटिंग। तो गाइस आप इससे खुद अंदाज़ा लगा सकते हैं कि मूवी की story कैसी है। तो गाइस अच्छे से मूवी की story को जानने के लिए गाइस आप मूवी देखिए और मूवी का आनंद लीजिए। और गाइस मूवी के सॉन्ग सुनिए, सॉन्ग्स काफ़ी अच्छे हैं और सॉन्ग्स का आनंद लीजिए। तो गाइस चलिए आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, वीडियो को लाइक कीजिए और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए। हे गाइस आप सभी का स्वागत है मेरे यूट्यूब चैनल Thunder Reviews में। तो गाइस आज यहाँ पे हम बात करने वाले हैं four pillars of basement movie के बारे में। तो गाइस मैं आपको यहाँ पे मूवी का रिव्यू दूंगा। और गाइस मूवी का रिव्यू स्टार्ट करने से पहले मैं आपको एक चीज़ बता दूं कि मैं यहाँ पे पूरी मूवी अपलोड नहीं कर पाऊंगा यूट्यूब कम्युनिटी गाइडलाइंस की वजह से। तो गाइस चलिए स्टार्ट करते हैं मूवी के बारे में। मैं आपको देता हूँ मूवी का रिव्यू और बताता हूँ इस मूवी के बारे में कि इस मूवी को डायरेक्ट किसने किया है, प्रोड्यूस किसने किया है और थोड़ी सी इस मूवी की story के बारे में। तो गाइस इस मूवी को डायरेक्ट किया है गिरीश नाइक के ने। और गाइस इस मूवी को लिखा गया है राजन सफारी के द्वारा। तो गाइस चलिए अब हम बात कर लेते हैं यहाँ पे इस मूवी के प्रोड्यूसर्स की। तो गाइस इस मूवी के जो प्रोड्यूसर्स हैं वो हैं गौतम बफाना और प्रवीण चूड़ासमा। तो गाइस चलिए अब हम बात कर लेते हैं यहाँ पे इस मूवी के स्टारिंग रोल के बारे में। तो गाइस इस मूवी के स्टारिंग रोल में आपको देखने के लिए मिलेंगे Dillzan Wadia, Bruna Abdullah और आलिया सिंह और सवर अली और जाकिर हुसैन। तो गाइस चलिए अब हम बात कर लेते हैं यहाँ पे इस मूवी की सिनेमेटोग्राफी के बारे में। तो गाइस इस मूवी की जो सिनेमेटोग्राफी की है वो की है अरविंद सिंह फुनवार ने। और गाइस इस मूवी को एडिट किया गया है विनोद प्रजापति के द्वारा। तो गाइस अगर हम बात करें यहाँ पे इस मूवी के म्यूजिक की, तो गाइस इस मूवी के अंदर जो म्यूजिक दिया है वो दिया है मुदासिर अली ने और अनुराग मोहन ने। तो गाइस चलिए अब हम बात कर लेते हैं यहाँ पे इस मूवी के प्रोडक्शन कंपनीज की। तो गाइस इस मूवी की जो प्रोडक्शन कंपनीज हैं वो है कोरा प्रोडक्शंस और प्रवीण चूड़ासमा फिल्म्स और फेयरडील स्टूडियोज। तो गाइस चलिए अब हम बात कर लेते हैं यहाँ पे इस मूवी की रिलीजिंग डेट की। तो गाइस ये मूवी रिलीज हुई है 6 नवंबर 2015 को और मूवी का टोटल रनिंग टाइम है 116 मिनट का। और गाइस ये इंडिया की हिंदी लैंग्वेज की मूवी है। तो गाइस चलिए अब हम बात कर लेते हैं यहाँ पे इस मूवी के बॉक्स ऑफिस पे कमाई की। तो गाइस इस मूवी ने जो बॉक्स ऑफिस पे कमाई की है वो की है 0.15 करोड़ रुपए। तो गाइस चलिए अब हम यहाँ पे बात कर लेते हैं थोड़ी सी इस मूवी की story के बारे में। तो गाइस मूवी की story स्टार्ट होती है यहाँ से। दिवाली की रात रिया अपने ऑफिस के basement में बंद हो जाती है। उसे समीर के रूप में मदद मिलती है जो वहाँ एक सुरक्षा गार्ड के रूप में काम करता है, लेकिन जल्द ही उसे पता चलता है कि समीर उसकी मदद करने के लिए नहीं है। तो गाइस ये जानने के लिए कि समीर उसके साथ क्या करता है और उसकी मदद करता है या नहीं करता है, तो ये सब अच्छे से जानने के लिए गाइस आप मूवी देखिए और मूवी का आनंद लीजिए। तो गाइस चलिए अब हम बात कर लेते हैं यहाँ पे इस मूवी के साउंड ट्रैक के बारे में। तो गाइस अगर हम बात करें यहाँ पे इस मूवी के साउंड ट्रैक की, तो गाइस इस मूवी के अंदर टोटल 4 सॉन्ग्स हैं। तो गाइस इस मूवी के अंदर जो पहला सॉन्ग है वो है Tu Hai Gajab Soniye और दूसरा सॉन्ग है udne laga, और गाइस तीसरा सॉन्ग है रहमो करम, और गाइस जो चौथा और आखिरी सॉन्ग है इस मूवी का वो है रूह कैद है। तो गाइस आप मूवी के सॉन्ग सुनिए, काफ़ी अच्छे सॉन्ग्स हैं इस मूवी के। तो गाइस चलिए अब हम बात कर लेते हैं यहाँ पे इस मूवी की आईएमडीबी रेटिंग के बारे में। तो गाइस अगर हम बात करें इस मूवी की आईएमडीबी रेटिंग की, तो गाइस इस मूवी को आईएमडीबी पर मिले हैं 10 में से 4.8 की रेटिंग, जिससे कि आप खुद अंदाज़ा लगा सकते हैं कि मूवी की story कैसी होगी। तो गाइस मैं आपको यहाँ पे एक बात बता दूँ कि मूवी को जो आईएमडीबी रेटिंग मिली है वो इतनी ख़राब नहीं है और ना ही इतनी अच्छी है, मीडियम में है ये रेटिंग। तो गाइस आप इससे खुद अंदाज़ा लगा सकते हैं कि मूवी की story कैसी है। तो गाइस अच्छे से मूवी की story को जानने के लिए गाइस आप मूवी देखिए और मूवी का आनंद लीजिए। और गाइस मूवी के सॉन्ग सुनिए, सॉन्ग्स काफ़ी अच्छे हैं और सॉन्ग्स का आनंद लीजिए। तो गाइस चलिए आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, वीडियो को लाइक कीजिए और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए। हे गाइस आप सभी का स्वागत है मेरे यूट्यूब चैनल Thunder Reviews में। तो गाइस आज यहाँ पे हम बात करने वाले हैं four pillars of basement movie के बारे में। तो गाइस मैं आपको यहाँ पे मूवी का रिव्यू दूंगा। और गाइस मूवी का रिव्यू स्टार्ट करने से पहले मैं आपको एक चीज़ बता दूं कि मैं यहाँ पे पूरी मूवी अपलोड नहीं कर पाऊंगा यूट्यूब कम्युनिटी गाइडलाइंस की वजह से। तो गाइस चलिए स्टार्ट करते हैं मूवी के बारे में। मैं आपको देता हूँ मूवी का रिव्यू और बताता हूँ इस मूवी के बारे में कि इस मूवी को डायरेक्ट किसने किया है, प्रोड्यूस किसने किया है और थोड़ी सी इस मूवी की story के बारे में। तो गाइस इस मूवी को डायरेक्ट किया है गिरीश नाइक के ने और गाइस इस मूवी को लिखा गया है राजन सफारी के द्वारा। तो गाइस चलिए अब हम बात कर लेते हैं यहाँ पे इस मूवी के प्रोड्यूसर्स की। तो गाइस इस मूवी के जो प्रोड्यूसर्स हैं वो हैं गौतम बफाना और प्रवीण चूड़ासमा। तो गाइस चलिए अब हम बात कर लेते हैं यहाँ पे इस मूवी के स्टारिंग रोल के बारे में। तो गाइस इस मूवी के स्टारिंग रोल में आपको देखने के लिए मिलेंगे Dillzan Wadia, Bruna Abdullah और आलिया सिंह और सवर अली और जाकिर हुसैन। तो गाइस चलिए अब हम बात कर लेते हैं यहाँ पे इस मूवी की सिनेमेटोग्राफी के बारे में। तो गाइस इस मूवी की जो सिनेमेटोग्राफी की है वो की है अरविंद सिंह फुनवार ने। और गाइस इस मूवी को एडिट किया गया है विनोद प्रजापति के द्वारा। तो गाइस अगर हम बात करें यहाँ पे इस मूवी के म्यूजिक की, तो गाइस इस मूवी के अंदर जो म्यूजिक दिया है वो दिया है मुदासिर अली ने और अनुराग मोहन ने। तो गाइस चलिए अब हम बात कर लेते हैं यहाँ पे इस मूवी के प्रोडक्शन कंपनीज की। तो गाइस इस मूवी की जो प्रोडक्शन कंपनीज हैं वो है कोरा प्रोडक्शंस और प्रवीण चूड़ासमा फिल्म्स और फेयरडील स्टूडियोज। तो गाइस चलिए अब हम बात कर लेते हैं यहाँ पे इस मूवी की रिलीजिंग डेट की। तो गाइस ये मूवी रिलीज हुई है 6 नवंबर 2015 को और मूवी का टोटल रनिंग टाइम है 116 मिनट का। और गाइस ये इंडिया की हिंदी लैंग्वेज की मूवी है। तो गाइस चलिए अब हम बात कर लेते हैं यहाँ पे इस मूवी के बॉक्स ऑफिस पे कमाई की। तो गाइस इस मूवी ने जो बॉक्स ऑफिस पे कमाई की है वो की है 0.15 करोड़ रुपए। तो गाइस चलिए अब हम यहाँ पे बात कर लेते हैं थोड़ी सी इस मूवी की story के बारे में। तो गाइस मूवी की story स्टार्ट होती है यहाँ से। दिवाली की रात रिया अपने ऑफिस के basement में बंद हो जाती है। उसे समीर के रूप में मदद मिलती है जो वहाँ एक सुरक्षा गार्ड के रूप में काम करता है, लेकिन जल्द ही उसे पता चलता है कि समीर उसकी मदद करने के लिए नहीं है। तो गाइस ये जानने के लिए कि समीर उसके साथ क्या करता है और उसकी मदद करता है या नहीं करता है, तो ये सब अच्छे से जानने के लिए गाइस आप मूवी देखिए और मूवी का आनंद लीजिए। तो गाइस चलिए अब हम बात कर लेते हैं यहाँ पे इस मूवी के साउंड ट्रैक के बारे में। तो गाइस अगर हम बात करें यहाँ पे इस मूवी के साउंड ट्रैक की, तो गाइस इस मूवी के अंदर टोटल 4 सॉन्ग्स हैं। तो गाइस इस मूवी के अंदर जो पहला सॉन्ग है वो है Tu Hai Gajab Soniye और दूसरा सॉन्ग है udne laga, और गाइस तीसरा सॉन्ग है रहमो करम, और गाइस जो चौथा और आखिरी सॉन्ग है इस मूवी का वो है रूह कैद है। तो गाइस आप मूवी के सॉन्ग सुनिए, काफ़ी अच्छे सॉन्ग्स हैं इस मूवी के। तो गाइस चलिए अब हम बात कर लेते हैं यहाँ पे इस मूवी की आईएमडीबी रेटिंग के बारे में। तो गाइस अगर हम बात करें इस मूवी की आईएमडीबी रेटिंग की, तो गाइस इस मूवी को आईएमडीबी पर मिले हैं 10 में से 4.8 की रेटिंग, जिससे कि आप खुद अंदाज़ा लगा सकते हैं कि मूवी की story कैसी होगी। तो गाइस मैं आपको यहाँ पे एक बात बता दूँ कि मूवी को जो आईएमडीबी रेटिंग मिली है वो इतनी ख़राब नहीं है और ना ही इतनी अच्छी है, मीडियम में है ये रेटिंग। तो गाइस आप इससे खुद अंदाज़ा लगा सकते हैं कि मूवी की story कैसी है। तो गाइस अच्छे से मूवी की story को जानने के लिए गाइस आप मूवी देखिए और मूवी का आनंद लीजिए। और गाइस मूवी के सॉन्ग सुनिए, सॉन्ग्स काफ़ी अच्छे हैं और सॉन्ग्स का आनंद लीजिए। तो गाइस चलिए आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, वीडियो को लाइक कीजिए और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए। हे गाइस आप सभी का स्वागत है मेरे यूट्यूब चैनल Thunder Reviews में। तो गाइस आज यहाँ पे हम बात करने वाले हैं four pillars of basement movie के बारे में। तो गाइस मैं आपको यहाँ पे मूवी का रिव्यू दूंगा और गाइस मूवी का रिव्यू स्टार्ट करने से पहले मैं आपको एक चीज़ बता दूं कि मैं यहाँ पे पूरी मूवी अपलोड नहीं कर पाऊंगा यूट्यूब कम्युनिटी गाइडलाइंस की वजह से। तो गाइस चलिए स्टार्ट करते हैं मूवी के बारे में। मैं आपको देता हूँ मूवी का रिव्यू और बताता हूँ इस मूवी के बारे में कि इस मूवी को डायरेक्ट किसने किया है, प्रोड्यूस किसने किया है और थोड़ी सी इस मूवी की story के बारे में। तो गाइस इस मूवी को डायरेक्ट किया है गिरीश नाइक के ने और गाइस इस मूवी को लिखा गया है राजन सफारी के द्वारा। तो गाइस चलिए अब हम बात कर लेते हैं यहाँ पे इस मूवी के प्रोड्यूसर्स की। तो गाइस इस मूवी के जो प्रोड्यूसर्स हैं वो हैं गौतम बफाना और प्रवीण चूड़ासमा। तो गाइस चलिए अब हम बात कर लेते हैं यहाँ पे इस मूवी के स्टारिंग रोल के बारे में। तो गाइस इस मूवी के स्टारिंग रोल में आपको देखने के लिए मिलेंगे Dillzan Wadia, Bruna Abdullah और आलिया सिंह और सवर अली और जाकिर हुसैन। तो गाइस चलिए अब हम बात कर लेते हैं यहाँ पे इस मूवी की सिनेमेटोग्राफी के बारे में। तो गाइस इस मूवी की जो सिनेमेटोग्राफी की है वो की है अरविंद सिंह फुनवार ने और गाइस इस मूवी को एडिट किया गया है विनोद प्रजापति के द्वारा। तो गाइस अगर हम बात करें यहाँ पे इस मूवी के म्यूजिक की, तो गाइस इस मूवी के अंदर जो म्यूजिक दिया है वो दिया है मुदासिर अली ने और अनुराग मोहन ने। तो गाइस चलिए अब हम बात कर लेते हैं यहाँ पे इस मूवी के प्रोडक्शन कंपनीज की। तो गाइस इस मूवी की जो प्रोडक्शन कंपनीज हैं वो है कोरा प्रोडक्शंस और प्रवीण चूड़ासमा फिल्म्स और फेयर डील स्टूडियोज। तो गाइस चलिए अब हम बात कर लेते हैं यहाँ पे इस मूवी की रिलीजिंग डेट की। तो गाइस ये मूवी रिलीज हुई है 6 नवंबर 2015 को और मूवी का टोटल रनिंग टाइम है 116 मिनट का। और गाइस ये इंडिया की हिंदी लैंग्वेज की मूवी है। तो गाइस चलिए अब हम बात कर लेते हैं यहाँ पे इस मूवी के बॉक्स ऑफिस पे कमाई की। तो गाइस इस मूवी ने जो बॉक्स ऑफिस पे कमाई की है वो क्या है 0.15 करोड़ रुपए। तो गाइस चलिए अब हम यहाँ पे बात कर लेते हैं थोड़ी सी इस मूवी की story के बारे में। तो गाइस मूवी की story स्टार्ट होती है यहाँ से। दिवाली की रात रिया अपने ऑफिस के basement में बंद हो जाती है। उसे समीर के रूप में मदद मिलती है जो वहाँ एक सुरक्षा गार्ड के रूप में काम करता है, लेकिन जल्द ही उसे पता चलता है कि समीर उसकी मदद करने के लिए नहीं है। तो गाइस ये जानने के लिए कि समीर उसके साथ क्या करता है और उसकी मदद करता है या नहीं करता है, तो ये सब अच्छे से जानने के लिए गाइस आप मूवी देखिए और मूवी का आनंद लीजिए। तो गाइस चलिए अब हम बात कर लेते हैं यहाँ पे इस मूवी के साउंड ट्रैक के बारे में। तो गाइस अगर हम बात करें यहाँ पे इस मूवी के साउंड ट्रैक की, तो गाइस इस मूवी के अंदर टोटल 4 सॉन्ग्स हैं। तो गाइस इस मूवी के अंदर जो पहला सॉन्ग है वो है Tu Hai Gajab Soniye और दूसरा सॉन्ग है udne laga. और गाइस तीसरा सॉन्ग है रहमो करम। और गाइस जो चौथा और आखिरी सॉन्ग है इस मूवी का वो है रूह कैद है। तो गाइस आप मूवी के सॉन्ग सुनिए, काफ़ी अच्छे सॉन्ग्स हैं इस मूवी के। तो गाइस चलिए अब हम बात कर लेते हैं यहाँ पे इस मूवी की आईएमडीबी रेटिंग के बारे में। तो गाइस अगर हम बात करें इस मूवी की आईएमडीबी रेटिंग की, तो गाइस इस मूवी को आईएमडीबी पर मिले हैं 10 में से 4.8 की रेटिंग, जिससे कि आप खुद अंदाज़ा लगा सकते हैं कि मूवी की story कैसी होगी। तो गाइस मैं आपको यहाँ पे एक बात बता दूँ कि मूवी को जो आईएमडीबी रेटिंग मिली है वो इतनी ख़राब नहीं है और ना ही इतनी अच्छी है, मीडियम में है ये रेटिंग। तो गाइस आप इससे खुद अंदाज़ा लगा सकते हैं कि मूवी की story कैसी है। तो गाइस अच्छे से मूवी की story को जानने के लिए गाइस आप मूवी देखिए और मूवी का आनंद लीजिए। और गाइस मूवी के सॉन्ग सुनिए, सॉन्ग्स काफ़ी अच्छे हैं और सॉन्ग्स का आनंद लीजिए। तो गाइस चलिए आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, वीडियो को लाइक कीजिए और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए। हे गाइस आप सभी का स्वागत है मेरे यूट्यूब चैनल Thunder Reviews में। तो गाइस आज यहाँ पे हम बात करने वाले हैं four pillars of basement movie के बारे में। तो गाइस मैं आपको यहाँ पे मूवी का रिव्यू दूंगा। और गाइस मूवी का रिव्यू स्टार्ट करने से पहले मैं आपको एक चीज़ बता दूं कि मैं यहाँ पे पूरी मूवी अपलोड नहीं कर पाऊंगा यूट्यूब कम्युनिटी गाइडलाइंस की वजह से। तो गाइस चलिए स्टार्ट करते हैं मूवी के बारे में। मैं आपको देता हूँ मूवी का रिव्यू और बताता हूँ इस मूवी के बारे में कि इस मूवी को डायरेक्ट किसने किया है, प्रोड्यूस किसने किया है और थोड़ी सी इस मूवी की story के बारे में। तो गाइस इस मूवी को डायरेक्ट किया है गिरीश नाइक के ने। और गाइस इस मूवी को लिखा गया है राजन सफारी के द्वारा। तो गाइस चलिए अब हम बात कर लेते हैं यहाँ पे इस मूवी के प्रोड्यूसर्स की। तो गाइस इस मूवी के जो प्रोड्यूसर्स हैं वो हैं गौतम बफाना और प्रवीण चूड़ासमा। तो गाइस चलिए अब हम बात कर लेते हैं यहाँ पे इस मूवी के स्टारिंग रोल के बारे में। तो गाइस इस मूवी के स्टारिंग रोल में आपको देखने के लिए मिलेंगे Dillzan Wadia, Bruna Abdullah और आलिया सिंह और सवर अली और जाकिर हुसैन। तो गाइस चलिए अब हम बात कर लेते हैं यहाँ पे इस मूवी की सिनेमेटोग्राफी के बारे में। तो गाइस इस मूवी की जो सिनेमेटोग्राफी की है वो की है अरविंद सिंह फुनवार ने। और गाइस इस मूवी को एडिट किया गया है विनोद प्रजापति के द्वारा। तो गाइस अगर हम बात करें यहाँ पे इस मूवी के म्यूजिक की, तो गाइस इस मूवी के अंदर जो म्यूजिक दिया है वो दिया है मुदासिर अली ने और अनुराग मोहन ने। तो गाइस चलिए अब हम बात कर लेते हैं यहाँ पे इस मूवी की प्रोडक्शन कंपनीज की। तो गाइस इस मूवी की जो प्रोडक्शन कंपनीज हैं वो है कोरा प्रोडक्शंस और प्रवीण चूड़ासमा फिल्म्स और फेयरडील स्टूडियोज। तो गाइस चलिए अब हम बात कर लेते हैं यहाँ पे इस मूवी की रिलीजिंग डेट की। तो गाइस ये मूवी रिलीज हुई है 6 नवंबर 2015 को और मूवी का टोटल रनिंग टाइम है 116 मिनट का। और गाइस ये इंडिया की हिंदी लैंग्वेज की मूवी है। तो गाइस चलिए अब हम बात कर लेते हैं यहाँ पे इस मूवी के बॉक्स ऑफिस पे कमाई की। तो गाइस इस मूवी ने जो बॉक्स ऑफिस पे कमाई की है वो की है 0.15 करोड़ रुपए। तो गाइस चलिए अब हम यहाँ पे बात कर लेते हैं थोड़ी सी इस मूवी की story के बारे में। तो गाइस मूवी की story स्टार्ट होती है यहाँ से। दिवाली की रात रिया अपने ऑफिस के basement में बंद हो जाती है। उसे समीर के रूप में मदद मिलती है जो वहाँ एक सुरक्षा गार्ड के रूप में काम करता है, लेकिन जल्द ही उसे पता चलता है कि समीर उसकी मदद करने के लिए नहीं है। तो गाइस ये जानने के लिए कि समीर उसके साथ क्या करता है और उसकी मदद करता है या नहीं करता है, तो ये सब अच्छे से जानने के लिए गाइस आप मूवी देखिए और मूवी का आनंद लीजिए। तो गाइस चलिए अब हम बात कर लेते हैं यहाँ पे इस मूवी के साउंड ट्रैक के बारे में। तो गाइस अगर हम बात करें यहाँ पे इस मूवी के साउंड ट्रैक की, तो गाइस इस मूवी के अंदर टोटल 4 सॉन्ग्स हैं। तो गाइस इस मूवी के अंदर जो पहला सॉन्ग है वो है Tu Hai Gajab Soniye और दूसरा सॉन्ग है udne laga, और गाइस तीसरा सॉन्ग है रहमो करम, और गाइस जो चौथा और आखिरी सॉन्ग है इस मूवी का वो है रूह कैद है। तो गाइस आप मूवी के सॉन्ग सुनिए, काफ़ी अच्छे सॉन्ग्स हैं इस मूवी के। तो गाइस चलिए अब हम बात कर लेते हैं यहाँ पे इस मूवी की आईएमडीबी रेटिंग के बारे में। तो गाइस अगर हम बात करें इस मूवी की आईएमडीबी रेटिंग की, तो गाइस इस मूवी को आईएमडीबी पर मिले हैं 10 में से 4.8 की रेटिंग, जिससे कि आप खुद अंदाज़ा लगा सकते हैं कि मूवी की story कैसी होगी। तो गाइस मैं आपको यहाँ पे एक बात बता दूँ कि मूवी को जो आईएमडीबी रेटिंग मिली है वो इतनी ख़राब नहीं है और ना ही इतनी अच्छी है, मीडियम में है ये रेटिंग। तो गाइस आप इससे खुद अंदाज़ा लगा सकते हैं कि मूवी की story कैसी है। तो गाइस अच्छे से मूवी की story को जानने के लिए गाइस आप मूवी देखिए और मूवी का आनंद लीजिए। और गाइस मूवी के सॉन्ग सुनिए, सॉन्ग्स काफ़ी अच्छे हैं और सॉन्ग्स का आनंद लीजिए। तो गाइस चलिए आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, वीडियो को लाइक कीजिए और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए। हे गाइस, आप सभी का स्वागत है मेरे यूट्यूब चैनल Thunder Reviews में। तो गाइस आज यहाँ पे हम बात करने वाले हैं four pillars of basement movie के बारे में। तो गाइस मैं आपको यहाँ पे मूवी का रिव्यू दूंगा और गाइस मूवी का रिव्यू स्टार्ट करने से पहले मैं आपको एक चीज़ बता दूं कि मैं यहाँ पे पूरी मूवी अपलोड नहीं कर पाऊंगा यूट्यूब कम्युनिटी गाइडलाइंस की वजह से। तो गाइस चलिए स्टार्ट करते हैं मूवी के बारे में। मैं आपको देता हूँ मूवी का रिव्यू और बताता हूँ इस मूवी के बारे में कि इस मूवी को डायरेक्ट किसने किया है, प्रोड्यूस किसने किया है और थोड़ी सी इस मूवी की story के बारे में। तो गाइस इस मूवी को डायरेक्ट किया है गिरीश नाइक के ने और गाइस इस मूवी को लिखा गया है राजन सफारी के द्वारा। तो गाइस चलिए अब हम बात कर लेते हैं यहाँ पे इस मूवी के प्रोड्यूसर्स की। तो गाइस इस मूवी के जो प्रोड्यूसर्स हैं वो हैं गौतम बफाना और प्रवीण चूड़ासमा। तो गाइस चलिए अब हम बात कर लेते हैं यहाँ पे इस मूवी के स्टारिंग रोल के बारे में। तो गाइस इस मूवी के स्टारिंग रोल में आपको देखने के लिए मिलेंगे Dillzan Wadia, Bruna Abdullah और आलिया सिंह और सवर अली और जाकिर हुसैन। तो गाइस चलिए अब हम बात कर लेते हैं यहाँ पे इस मूवी की सिनेमेटोग्राफी के बारे में। तो गाइस इस मूवी की जो सिनेमेटोग्राफी की है वो की है अरविंद सिंह फुनवार ने और गाइस इस मूवी को एडिट किया गया है विनोद प्रजापति के द्वारा। तो गाइस अगर हम बात करें यहाँ पे इस मूवी के म्यूजिक की, तो गाइस इस मूवी के अंदर जो म्यूजिक दिया है वो दिया है मुदासिर अली ने और अनुराग मोहन ने। तो गाइस चलिए अब हम बात कर लेते हैं यहाँ पे इस मूवी के प्रोडक्शन कंपनीज की। तो गाइस इस मूवी की जो प्रोडक्शन कंपनीज हैं वो है कोरा प्रोडक्शंस और प्रवीण चूड़ासमा फिल्म्स और फेयर डील स्टूडियोज। तो गाइस चलिए अब हम बात कर लेते हैं यहाँ पे इस मूवी की रिलीजिंग डेट की। तो गाइस ये मूवी रिलीज हुई है 6 नवंबर 2015 को और मूवी का टोटल रनिंग टाइम है 116 मिनट का। और गाइस ये इंडिया की हिंदी लैंग्वेज की मूवी है। तो गाइस चलिए अब हम बात कर लेते हैं यहाँ पे इस मूवी के बॉक्स ऑफिस पे कमाई की। तो गाइस इस मूवी ने जो बॉक्स ऑफिस पे कमाई की है वो की है 0.15 करोड़ रुपए। तो गाइस चलिए अब हम यहाँ पे बात कर लेते हैं थोड़ी सी इस मूवी की story के बारे में। तो गाइस मूवी की story स्टार्ट होती है यहाँ से। दिवाली की रात रिया अपने ऑफिस के basement में बंद हो जाती है। उसे समीर के रूप में मदद मिलती है जो वहाँ एक सुरक्षा गार्ड के रूप में काम करता है, लेकिन जल्द ही उसे पता चलता है कि समीर उसकी मदद करने के लिए नहीं है। तो गाइस ये जानने के लिए कि समीर उसके साथ क्या करता है और उसकी मदद करता है या नहीं करता है, तो ये सब अच्छे से जानने के लिए गाइस आप मूवी देखिए और मूवी का आनंद लीजिए। तो गाइस चलिए अब हम बात कर लेते हैं यहाँ पे इस मूवी के साउंड ट्रैक के बारे में। तो गाइस अगर हम बात करें यहाँ पे इस मूवी के साउंड ट्रैक की, तो गाइस इस मूवी के अंदर टोटल 4 सॉन्ग्स हैं। तो गाइस इस मूवी के अंदर जो पहला सॉन्ग है वो है Tu Hai Gajab Soniye और दूसरा सॉन्ग है udne laga. और गाइस तीसरा सॉन्ग है रहमो करम। और गाइस जो चौथा और आखिरी सॉन्ग है इस मूवी का वो है रूह कैद है। तो गाइस आप मूवी के सॉन्ग सुनिए, काफ़ी अच्छे सॉन्ग्स हैं इस मूवी के। तो गाइस चलिए अब हम बात कर लेते हैं यहाँ पे इस मूवी की आईएमडीबी रेटिंग के बारे में। तो गाइस अगर हम बात करें इस मूवी की आईएमडीबी रेटिंग की, तो गाइस इस मूवी को आईएमडीबी पर मिले हैं 10 में से 4.8 की रेटिंग, जिससे कि आप खुद अंदाज़ा लगा सकते हैं कि मूवी की story कैसी होगी। तो गाइस मैं आपको यहाँ पे एक बात बता दूँ कि मूवी को जो आईएमडीबी रेटिंग मिली है वो इतनी ख़राब नहीं है और ना ही इतनी अच्छी है, मीडियम में है ये रेटिंग। तो गाइस आप इससे खुद अंदाज़ा लगा सकते हैं कि मूवी की story कैसी है। तो गाइस अच्छे से मूवी की story को जानने के लिए गाइस आप मूवी देखिए और मूवी का आनंद लीजिए। और गाइस मूवी के सॉन्ग सुनिए, सॉन्ग्स काफ़ी अच्छे हैं और सॉन्ग्स का आनंद लीजिए। तो गाइस चलिए आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, वीडियो को लाइक कीजिए और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए। हे गाइस आप सभी का स्वागत है मेरे यूट्यूब चैनल Thunder Reviews में। तो गाइस आज यहाँ पे हम बात करने वाले हैं four pillars of basement movie के बारे में। तो गाइस मैं आपको यहाँ पे मूवी का रिव्यू दूंगा। और गाइस मूवी का रिव्यू स्टार्ट करने से पहले मैं आपको एक चीज़ बता दूं कि मैं यहाँ पे पूरी मूवी अपलोड नहीं कर पाऊंगा यूट्यूब कम्युनिटी गाइडलाइंस की वजह से। तो गाइस चलिए स्टार्ट करते हैं मूवी के बारे में। मैं आपको देता हूँ मूवी का रिव्यू और बताता हूँ इस मूवी के बारे में कि इस मूवी को डायरेक्ट किसने किया है, प्रोड्यूस किसने किया है और थोड़ी सी इस मूवी की story के बारे में। तो गाइस इस मूवी को डायरेक्ट किया है गिरीश नाइक के ने। और गाइस इस मूवी को लिखा गया है राजन सफारी के द्वारा। तो गाइस चलिए अब हम बात कर लेते हैं यहाँ पे इस मूवी के प्रोड्यूसर्स की। तो गाइस इस मूवी के जो प्रोड्यूसर्स हैं वो हैं गौतम बफाना और प्रवीण चूड़ासमा। तो गाइस चलिए अब हम बात कर लेते हैं यहाँ पे इस मूवी के स्टारिंग रोल के बारे में। तो गाइस इस मूवी के स्टारिंग रोल में आपको देखने के लिए मिलेंगे Dillzan Wadia, Bruna Abdullah और आलिया सिंह और सवर अली और जाकिर हुसैन। तो गाइस चलिए अब हम बात कर लेते हैं यहाँ पे इस मूवी की सिनेमेटोग्राफी के बारे में। तो गाइस इस मूवी की जो सिनेमेटोग्राफी की है वो की है अरविंद सिंह फुनवार ने। और गाइस इस मूवी को एडिट किया गया है विनोद प्रजापति के द्वारा। तो गाइस अगर हम बात करें यहाँ पे इस मूवी के म्यूजिक की, तो गाइस इस मूवी के अंदर जो म्यूजिक दिया है वो दिया है मुदासिर अली ने और अनुराग मोहन ने। तो गाइस चलिए अब हम बात कर लेते हैं यहाँ पे इस मूवी के प्रोडक्शन कंपनीज की। तो गाइस इस मूवी की जो प्रोडक्शन कंपनीज हैं वो है कोरा प्रोडक्शंस और प्रवीण चूड़ासमा फिल्म्स और फेयरडील स्टूडियोज। तो गाइस चलिए अब हम बात कर लेते हैं यहाँ पे इस मूवी की रिलीजिंग डेट की। तो गाइस ये मूवी रिलीज हुई है 6 नवंबर 2015 को और मूवी का टोटल रनिंग टाइम है 116 मिनट का। और गाइस ये इंडिया की हिंदी लैंग्वेज की मूवी है। तो गाइस चलिए अब हम बात कर लेते हैं यहाँ पे इस मूवी के बॉक्स ऑफिस पे कमाई की। तो गाइस इस मूवी ने जो बॉक्स ऑफिस पे कमाई की है वो की है 0.15 करोड़ रुपए। तो गाइस चलिए अब हम यहाँ पे बात कर लेते हैं थोड़ी सी इस मूवी की story के बारे में। तो गाइस मूवी की story स्टार्ट होती है यहाँ से। दिवाली की रात रिया अपने ऑफिस के basement में बंद हो जाती है। उसे समीर के रूप में मदद मिलती है जो वहाँ एक सुरक्षा गार्ड के रूप में काम करता है, लेकिन जल्द ही उसे पता चलता है कि समीर उसकी मदद करने के लिए नहीं है। तो गाइस ये जानने के लिए कि समीर उसके साथ क्या करता है और उसकी मदद करता है या नहीं करता है, तो ये सब अच्छे से जानने के लिए गाइस आप मूवी देखिए और मूवी का आनंद लीजिए। तो गाइस चलिए अब हम बात कर लेते हैं यहाँ पे इस मूवी के साउंड ट्रैक के बारे में। तो गाइस अगर हम बात करें यहाँ पे इस मूवी के साउंड ट्रैक की, तो गाइस इस मूवी के अंदर टोटल 4 सॉन्ग्स हैं। तो गाइस इस मूवी के अंदर जो पहला सॉन्ग है वो है Tu Hai Gajab Soniye और दूसरा सॉन्ग है udne laga, और गाइस तीसरा सॉन्ग है रहमो करम, और गाइस जो चौथा और आखिरी सॉन्ग है इस मूवी का वो है रूह कैद है। तो गाइस आप मूवी के सॉन्ग सुनिए, काफ़ी अच्छे सॉन्ग्स हैं इस मूवी के। तो गाइस चलिए अब हम बात कर लेते हैं यहाँ पे इस मूवी की आईएमडीबी रेटिंग के बारे में। तो गाइस अगर हम बात करें इस मूवी की आईएमडीबी रेटिंग की, तो गाइस इस मूवी को आईएमडीबी पर मिले हैं 10 में से 4.8 की रेटिंग, जिससे कि आप खुद अंदाज़ा लगा सकते हैं कि मूवी की story कैसी होगी। तो गाइस मैं आपको यहाँ पे एक बात बता दूँ कि मूवी को जो आईएमडीबी रेटिंग मिली है वो इतनी ख़राब नहीं है और ना ही इतनी अच्छी है, मीडियम में है ये रेटिंग। तो गाइस आप इससे खुद अंदाज़ा लगा सकते हैं कि मूवी की story कैसी है। तो गाइस अच्छे से मूवी की story को जानने के लिए गाइस आप मूवी देखिए और मूवी का आनंद लीजिए। और गाइस मूवी के सॉन्ग सुनिए, सॉन्ग्स काफ़ी अच्छे हैं और सॉन्ग्स का आनंद लीजिए। तो गाइस चलिए आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, वीडियो को लाइक कीजिए और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए। हे गाइस, आप सभी का स्वागत है मेरे यूट्यूब चैनल Thunder Reviews में। तो गाइस आज यहाँ पे हम बात करने वाले हैं four pillars of basement movie के बारे में। तो गाइस मैं आपको यहाँ पे मूवी का रिव्यू दूंगा। और गाइस मूवी का रिव्यू स्टार्ट करने से पहले मैं आपको एक चीज़ बता दूं कि मैं यहाँ पे पूरी मूवी अपलोड नहीं कर पाऊंगा यूट्यूब कम्युनिटी गाइडलाइंस की वजह से। तो गाइस चलिए स्टार्ट करते हैं मूवी के बारे में। मैं आपको देता हूँ मूवी का रिव्यू और बताता हूँ इस मूवी के बारे में कि इस मूवी को डायरेक्ट किसने किया है, प्रोड्यूस किसने किया है और थोड़ी सी इस मूवी की story के बारे में। तो गाइस इस मूवी को डायरेक्ट किया है गिरीश नाइक के ने और गाइस इस मूवी को लिखा गया है राजन सफारी के द्वारा। तो गाइस चलिए अब हम बात कर लेते हैं यहाँ पे इस मूवी के प्रोड्यूसर्स की। तो गाइस इस मूवी के जो प्रोड्यूसर्स हैं वो हैं गौतम बफाना और प्रवीण चूड़ासमा। तो गाइस चलिए अब हम बात कर लेते हैं यहाँ पे इस मूवी के स्टारिंग रोल के बारे में। तो गाइस इस मूवी के स्टारिंग रोल में आपको देखने के लिए मिलेंगे Dillzan Wadia, Bruna Abdullah और आलिया सिंह और सवर अली और जाकिर हुसैन। तो गाइस चलिए अब हम बात कर लेते हैं यहाँ पे इस मूवी की सिनेमेटोग्राफी के बारे में। तो गाइस इस मूवी की जो सिनेमेटोग्राफी की है वो की है अरविंद सिंह फुनवार ने। और गाइस इस मूवी को एडिट किया गया है विनोद प्रजापति के द्वारा। तो गाइस अगर हम बात करें यहाँ पे इस मूवी के म्यूजिक की, तो गाइस इस मूवी के अंदर जो म्यूजिक दिया है वो दिया है मुदासिर अली ने और अनुराग मोहन ने। तो गाइस चलिए अब हम बात कर लेते हैं यहाँ पे इस मूवी के प्रोडक्शन कंपनीज की। तो गाइस इस मूवी की जो प्रोडक्शन कंपनीज हैं वो है कोरा प्रोडक्शंस और प्रवीण चूड़ासमा फिल्म्स और फेयर डील स्टूडियोज। तो गाइस चलिए अब हम बात कर लेते हैं यहाँ पे इस मूवी की रिलीजिंग डेट की। तो गाइस ये मूवी रिलीज हुई है 6 नवंबर 2015 को और मूवी का टोटल रनिंग टाइम है 116 मिनट का। और गाइस ये इंडिया की हिंदी लैंग्वेज की मूवी है। तो गाइस चलिए अब हम बात कर लेते हैं यहाँ पे इस मूवी के बॉक्स ऑफिस पे कमाई की। तो गाइस इस मूवी ने जो बॉक्स ऑफिस पे कमाई की है वो की है 0.15 करोड़ रुपए। तो गाइस चलिए अब हम यहाँ पे बात कर लेते हैं थोड़ी सी इस मूवी की story के बारे में। तो गाइस मूवी की story स्टार्ट होती है यहाँ से। दिवाली की रात रिया अपने ऑफिस के basement में बंद हो जाती है। उसे समीर के रूप में मदद मिलती है जो वहाँ एक सुरक्षा गार्ड के रूप में काम करता है, लेकिन जल्द ही उसे पता चलता है कि समीर उसकी मदद करने के लिए नहीं है। तो गाइस ये जानने के लिए कि समीर उसके साथ क्या करता है और उसकी मदद करता है या नहीं करता है, तो ये सब अच्छे से जानने के लिए गाइस आप मूवी देखिए और मूवी का आनंद लीजिए। तो गाइस चलिए अब हम बात कर लेते हैं यहाँ पे इस मूवी के साउंड ट्रैक के बारे में। तो गाइस अगर हम बात करें यहाँ पे इस मूवी के साउंड ट्रैक की, तो गाइस इस मूवी के अंदर टोटल 4 सॉन्ग्स हैं। तो गाइस इस मूवी के अंदर जो पहला सॉन्ग है वो है Tu Hai Gajab Soniye और दूसरा सॉन्ग है udne laga, और गाइस तीसरा सॉन्ग है रहमो करम, और गाइस जो चौथा और आखिरी सॉन्ग है इस मूवी का वो है रूह कैद है। तो गाइस आप मूवी के सॉन्ग सुनिए, काफ़ी अच्छे सॉन्ग्स हैं इस मूवी के। तो गाइस चलिए अब हम बात कर लेते हैं यहाँ पे इस मूवी की आईएमडीबी रेटिंग के बारे में। तो गाइस अगर हम बात करें इस मूवी की आईएमडीबी रेटिंग की, तो गाइस इस मूवी को आईएमडीबी पर मिले हैं 10 में से 4.8 की रेटिंग, जिससे कि आप खुद अंदाज़ा लगा सकते हैं कि मूवी की story कैसी होगी। तो गाइस मैं आपको यहाँ पे एक बात बता दूँ कि मूवी को जो आईएमडीबी रेटिंग मिली है वो इतनी ख़राब नहीं है और ना ही इतनी अच्छी है, मीडियम में है ये रेटिंग। तो गाइस आप इससे खुद अंदाज़ा लगा सकते हैं कि मूवी की story कैसी है। तो गाइस अच्छे से मूवी की story को जानने के लिए गाइस आप मूवी देखिए और मूवी का आनंद लीजिए। और गाइस मूवी के सॉन्ग सुनिए, सॉन्ग्स काफ़ी अच्छे हैं और सॉन्ग्स का आनंद लीजिए। तो गाइस चलिए आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, वीडियो को लाइक कीजिए और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए। हे गाइस आप सभी का स्वागत है मेरे यूट्यूब चैनल Thunder Reviews में। तो गाइस आज यहाँ पे हम बात करने वाले हैं four pillars of basement movie के बारे में। तो गाइस मैं आपको यहाँ पे मूवी का रिव्यू दूंगा और गाइस मूवी का रिव्यू स्टार्ट करने से पहले मैं आपको एक चीज़ बता दूं कि मैं यहाँ पे पूरी मूवी अपलोड नहीं कर पाऊंगा यूट्यूब कम्युनिटी गाइडलाइंस की वजह से। तो गाइस चलिए स्टार्ट करते हैं मूवी के बारे में। मैं आपको देता हूँ मूवी का रिव्यू और बताता हूँ इस मूवी के बारे में कि इस मूवी को डायरेक्ट किसने किया है, प्रोड्यूस किसने किया है और थोड़ी सी इस मूवी की story के बारे में। तो गाइस इस मूवी को डायरेक्ट किया है गिरीश नाइक के ने और गाइस इस मूवी को लिखा गया है राजन सफारी के द्वारा। तो गाइस चलिए अब हम बात कर लेते हैं यहाँ पे इस मूवी के प्रोड्यूसर्स की। तो गाइस इस मूवी के जो प्रोड्यूसर्स हैं वो हैं गौतम बफाना और प्रवीण चूड़ासमा। तो गाइस चलिए अब हम बात कर लेते हैं यहाँ पे इस मूवी के स्टारिंग रोल के बारे में। तो गाइस इस मूवी के स्टारिंग रोल में आपको देखने के लिए मिलेंगे Dillzan Wadia, Bruna Abdullah और आलिया सिंह और सवर अली और जाकिर हुसैन। तो गाइस चलिए अब हम बात कर लेते हैं यहाँ पे इस मूवी की सिनेमेटोग्राफी के बारे में। तो गाइस इस मूवी की जो सिनेमेटोग्राफी की है वो की है अरविंद सिंह फुनवार ने और गाइस इस मूवी को एडिट किया गया है विनोद प्रजापति के द्वारा। तो गाइस अगर हम बात करें यहाँ पे इस मूवी के म्यूजिक की, तो गाइस इस मूवी के अंदर जो म्यूजिक दिया है वो दिया है मुदासिर अली ने और अनुराग मोहन ने। तो गाइस चलिए अब हम बात कर लेते हैं यहाँ पे इस मूवी के प्रोडक्शन कंपनीज की। तो गाइस इस मूवी की जो प्रोडक्शन कंपनीज हैं वो है कोरा प्रोडक्शंस और प्रवीण चूड़ासमा फिल्म्स और फेयरडील स्टूडियोज। तो गाइस चलिए अब हम बात कर लेते हैं यहाँ पे इस मूवी की रिलीजिंग डेट की। तो गाइस ये मूवी रिलीज हुई है 6 नवंबर 2015 को और मूवी का टोटल रनिंग टाइम है 116 मिनट का। और गाइस ये इंडिया की हिंदी लैंग्वेज की मूवी है। तो गाइस चलिए अब हम बात कर लेते हैं यहाँ पे इस मूवी के बॉक्स ऑफिस पे कमाई की। तो गाइस इस मूवी ने जो बॉक्स ऑफिस पे कमाई की है वो की है 0.15 करोड़ रुपए। तो गाइस चलिए अब हम यहाँ पे बात कर लेते हैं थोड़ी सी इस मूवी की story के बारे में। तो गाइस मूवी की story स्टार्ट होती है यहाँ से। दिवाली की रात रिया अपने ऑफिस के basement में बंद हो जाती है। उसे समीर के रूप में मदद मिलती है जो वहाँ एक सुरक्षा गार्ड के रूप में काम करता है, लेकिन जल्द ही उसे पता चलता है कि समीर उसकी मदद करने के लिए नहीं है। तो गाइस ये जानने के लिए कि समीर उसके साथ क्या करता है और उसकी मदद करता है या नहीं करता है, तो ये सब अच्छे से जानने के लिए गाइस आप मूवी देखिए और मूवी का आनंद लीजिए। तो गाइस चलिए अब हम बात कर लेते हैं यहाँ पे इस मूवी के साउंड ट्रैक के बारे में। तो गाइस अगर हम बात करें यहाँ पे इस मूवी के साउंड ट्रैक की, तो गाइस इस मूवी के अंदर टोटल 4 सॉन्ग्स हैं। तो गाइस इस मूवी के अंदर जो पहला सॉन्ग है वो है Tu Hai Gajab Soniye और दूसरा सॉन्ग है udne laga, और गाइस तीसरा सॉन्ग है रहमो करम, और गाइस जो चौथा और आखिरी सॉन्ग है इस मूवी का वो है रूह कैद है। तो गाइस आप मूवी के सॉन्ग सुनिए, काफ़ी अच्छे सॉन्ग्स हैं इस मूवी के। तो गाइस चलिए अब हम बात कर लेते हैं यहाँ पे इस मूवी की आईएमडीबी रेटिंग के बारे में। तो गाइस अगर हम बात करें इस मूवी की आईएमडीबी रेटिंग की, तो गाइस इस मूवी को आईएमडीबी पर मिले हैं 10 में से 4.8 की रेटिंग, जिससे कि आप खुद अंदाज़ा लगा सकते हैं कि मूवी की story कैसी होगी। तो गाइस मैं आपको यहाँ पे एक बात बता दूँ कि मूवी को जो आईएमडीबी रेटिंग मिली है वो इतनी ख़राब नहीं है और ना ही इतनी अच्छी है, मीडियम में है ये रेटिंग। तो गाइस आप इससे खुद अंदाज़ा लगा सकते हैं कि मूवी की story कैसी है। तो गाइस अच्छे से मूवी की story को जानने के लिए गाइस आप मूवी देखिए और मूवी का आनंद लीजिए। और गाइस मूवी के सॉन्ग सुनिए, सॉन्ग्स काफ़ी अच्छे हैं और सॉन्ग्स का आनंद लीजिए। तो गाइस चलिए आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, वीडियो को लाइक कीजिए और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए। हे गाइस आप सभी का स्वागत है मेरे यूट्यूब चैनल Thunder Reviews में। तो गाइस आज यहाँ पे हम बात करने वाले हैं four pillars of basement movie के बारे में। तो गाइस मैं आपको यहाँ पे मूवी का रिव्यू दूंगा। और गाइस मूवी का रिव्यू स्टार्ट करने से पहले मैं आपको एक चीज़ बता दूं कि मैं यहाँ पे पूरी मूवी अपलोड नहीं कर पाऊंगा यूट्यूब कम्युनिटी गाइडलाइंस की वजह से। तो गाइस चलिए स्टार्ट करते हैं मूवी के बारे में। मैं आपको देता हूँ मूवी का रिव्यू और बताता हूँ इस मूवी के बारे में कि इस मूवी को डायरेक्ट किसने किया है, प्रोड्यूस किसने किया है और थोड़ी सी इस मूवी की story के बारे में। तो गाइस इस मूवी को डायरेक्ट किया है गिरीश नाइक के ने और गाइस इस मूवी को लिखा गया है राजन सफारी के द्वारा। तो गाइस चलिए अब हम बात कर लेते हैं यहाँ पे इस मूवी के प्रोड्यूसर्स की। तो गाइस इस मूवी के जो प्रोड्यूसर्स हैं वो हैं गौतम बफाना और प्रवीण चूड़ासमा। तो गाइस चलिए अब हम बात कर लेते हैं यहाँ पे इस मूवी के स्टारिंग रोल के बारे में। तो गाइस इस मूवी के स्टारिंग रोल में आपको देखने के लिए मिलेंगे Dillzan Wadia, Bruna Abdullah और आलिया सिंह और सवर अली और जाकिर हुसैन। तो गाइस चलिए अब हम बात कर लेते हैं यहाँ पे इस मूवी की सिनेमेटोग्राफी के बारे में। तो गाइस इस मूवी की जो सिनेमेटोग्राफी की है वो की है अरविंद सिंह फुनवार ने और गाइस इस मूवी को एडिट किया गया है विनोद प्रजापति के द्वारा। तो गाइस अगर हम बात करें यहाँ पे इस मूवी के म्यूजिक की, तो गाइस इस मूवी के अंदर जो म्यूजिक दिया है वो दिया है मुदासिर अली ने और अनुराग मोहन ने। तो गाइस चलिए अब हम बात कर लेते हैं यहाँ पे इस मूवी के प्रोडक्शन कंपनीज की। तो गाइस इस मूवी की जो प्रोडक्शन कंपनीज हैं वो है कोरा प्रोडक्शंस और प्रवीण चूड़ासमा फिल्म्स और फेयरडील स्टूडियोज। तो गाइस चलिए अब हम बात कर लेते हैं यहाँ पे इस मूवी की रिलीजिंग डेट की। तो गाइस ये मूवी रिलीज हुई है 6 नवंबर 2015 को और मूवी का टोटल रनिंग टाइम है 116 मिनट का। और गाइस ये इंडिया की हिंदी लैंग्वेज की मूवी है। तो गाइस चलिए अब हम बात कर लेते हैं यहाँ पे इस मूवी के बॉक्स ऑफिस पे कमाई की। तो गाइस इस मूवी ने जो बॉक्स ऑफिस पे कमाई की है वो की है 0.15 करोड़ रुपए। तो गाइस चलिए अब हम यहाँ पे बात कर लेते हैं थोड़ी सी इस मूवी की story के बारे में। तो गाइस मूवी की story स्टार्ट होती है यहाँ से। दिवाली की रात रिया अपने ऑफिस के basement में बंद हो जाती है। उसे समीर के रूप में मदद मिलती है जो वहाँ एक सुरक्षा गार्ड के रूप में काम करता है, लेकिन जल्द ही उसे पता चलता है कि समीर उसकी मदद करने के लिए नहीं है। तो गाइस ये जानने के लिए कि समीर उसके साथ क्या करता है और उसकी मदद करता है या नहीं करता है, तो ये सब अच्छे से जानने के लिए गाइस आप मूवी देखिए और मूवी का आनंद लीजिए। तो गाइस चलिए अब हम बात कर लेते हैं यहाँ पे इस मूवी के साउंड ट्रैक के बारे में। तो गाइस अगर हम बात करें यहाँ पे इस मूवी के साउंड ट्रैक की, तो गाइस इस मूवी के अंदर टोटल 4 सॉन्ग्स हैं। तो गाइस इस मूवी के अंदर जो पहला सॉन्ग है वो है Tu Hai Gajab Soniye और दूसरा सॉन्ग है udne laga, और गाइस तीसरा सॉन्ग है रहमो करम, और गाइस जो चौथा और आखिरी सॉन्ग है इस मूवी का वो है रूह कैद है। तो गाइस आप मूवी के सॉन्ग सुनिए, काफ़ी अच्छे सॉन्ग्स हैं इस मूवी के। तो गाइस चलिए अब हम बात कर लेते हैं यहाँ पे इस मूवी की आईएमडीबी रेटिंग के बारे में। तो गाइस अगर हम बात करें इस मूवी की आईएमडीबी रेटिंग की, तो गाइस इस मूवी को आईएमडीबी पर मिले हैं 10 में से 4.8 की रेटिंग, जिससे कि आप खुद अंदाज़ा लगा सकते हैं कि मूवी की story कैसी होगी। तो गाइस मैं आपको यहाँ पे एक बात बता दूँ कि मूवी को जो आईएमडीबी रेटिंग मिली है वो इतनी ख़राब नहीं है और ना ही इतनी अच्छी है, मीडियम में है ये रेटिंग। तो गाइस आप इससे खुद अंदाज़ा लगा सकते हैं कि मूवी की story कैसी है। तो गाइस अच्छे से मूवी की story को जानने के लिए गाइस आप मूवी देखिए और मूवी का आनंद लीजिए। और गाइस मूवी के सॉन्ग सुनिए, सॉन्ग्स काफ़ी अच्छे हैं और सॉन्ग्स का आनंद लीजिए। तो गाइस चलिए आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, वीडियो को लाइक कीजिए और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए। हे गाइस आप सभी का स्वागत है मेरे यूट्यूब चैनल Thunder Reviews में। तो गाइस आज यहाँ पे हम बात करने वाले हैं four pillars of basement movie के बारे में। तो गाइस मैं आपको यहाँ पे मूवी का रिव्यू दूंगा और गाइस मूवी का रिव्यू स्टार्ट करने से पहले मैं आपको एक चीज़ बता दूं कि मैं यहाँ पे पूरी मूवी अपलोड नहीं कर पाऊंगा यूट्यूब कम्युनिटी गाइडलाइंस की वजह से। तो गाइस चलिए स्टार्ट करते हैं मूवी के बारे में। मैं आपको देता हूँ मूवी का रिव्यू और बताता हूँ इस मूवी के बारे में कि इस मूवी को डायरेक्ट किसने किया है, प्रोड्यूस किसने किया है और थोड़ी सी इस मूवी की story के बारे में। तो गाइस इस मूवी को डायरेक्ट किया है गिरीश नाइक के ने और गाइस इस मूवी को लिखा गया है राजन सफारी के द्वारा। तो गाइस चलिए अब हम बात कर लेते हैं यहाँ पे इस मूवी के प्रोड्यूसर्स की। तो गाइस इस मूवी के जो प्रोड्यूसर्स हैं वो हैं गौतम बफाना और प्रवीण चूड़ासमा। तो गाइस चलिए अब हम बात कर लेते हैं यहाँ पे इस मूवी के स्टारिंग रोल के बारे में। तो गाइस इस मूवी के स्टारिंग रोल में आपको देखने के लिए मिलेंगे Dillzan Wadia, Bruna Abdullah और आलिया सिंह और सवर अली और जाकिर हुसैन। तो गाइस चलिए अब हम बात कर लेते हैं यहाँ पे इस मूवी की सिनेमेटोग्राफी के बारे में। तो गाइस इस मूवी की जो सिनेमेटोग्राफी की है वो की है अरविंद सिंह फुनवार ने और गाइस इस मूवी को एडिट किया गया है विनोद प्रजापति के द्वारा। तो गाइस अगर हम बात करें यहाँ पे इस मूवी के म्यूजिक की, तो गाइस इस मूवी के अंदर जो म्यूजिक दिया है वो दिया है मुदासिर अली ने और अनुराग मोहन ने। तो गाइस चलिए अब हम बात कर लेते हैं यहाँ पे इस मूवी के प्रोडक्शन कंपनीज की। तो गाइस इस मूवी की जो प्रोडक्शन कंपनीज हैं वो है कोरा प्रोडक्शंस और प्रवीण चूड़ासमा फिल्म्स और फेयर डील स्टूडियोज। तो गाइस चलिए अब हम बात कर लेते हैं यहाँ पे इस मूवी की रिलीजिंग डेट की। तो गाइस ये मूवी रिलीज हुई है 6 नवंबर 2015 को और मूवी का टोटल रनिंग टाइम है 116 मिनट का। और गाइस ये इंडिया की हिंदी लैंग्वेज की मूवी है। तो गाइस चलिए अब हम बात कर लेते हैं यहाँ पे इस मूवी के बॉक्स ऑफिस पे कमाई की। तो गाइस इस मूवी ने जो बॉक्स ऑफिस पे कमाई की है वो की है 0.15 करोड़ रुपए। तो गाइस चलिए अब हम यहाँ पे बात कर लेते हैं थोड़ी सी इस मूवी की story के बारे में। तो गाइस मूवी की story स्टार्ट होती है यहाँ से। दिवाली की रात रिया अपने ऑफिस के basement में बंद हो जाती है। उसे समीर के रूप में मदद मिलती है जो वहाँ एक सुरक्षा गार्ड के रूप में काम करता है, लेकिन जल्द ही उसे पता चलता है कि समीर उसकी मदद करने के लिए नहीं है। तो गाइस ये जानने के लिए कि समीर उसके साथ क्या करता है और उसकी मदद करता है या नहीं करता है, तो ये सब अच्छे से जानने के लिए गाइस आप मूवी देखिए और मूवी का आनंद लीजिए। तो गाइस चलिए अब हम बात कर लेते हैं यहाँ पे इस मूवी के साउंड ट्रैक के बारे में। तो गाइस अगर हम बात करें यहाँ पे इस मूवी के साउंड ट्रैक की, तो गाइस इस मूवी के अंदर टोटल 4 सॉन्ग्स हैं। तो गाइस इस मूवी के अंदर जो पहला सॉन्ग है वो है Tu Hai Gajab Soniye और दूसरा सॉन्ग है udne laga, और गाइस तीसरा सॉन्ग है रहमो करम, और गाइस जो चौथा और आखिरी सॉन्ग है इस मूवी का वो है रूह कैद है। तो गाइस आप मूवी के सॉन्ग सुनिए, काफ़ी अच्छे सॉन्ग्स हैं इस मूवी के। तो गाइस चलिए अब हम बात कर लेते हैं यहाँ पे इस मूवी की आईएमडीबी रेटिंग के बारे में। तो गाइस अगर हम बात करें इस मूवी की आईएमडीबी रेटिंग की, तो गाइस इस मूवी को आईएमडीबी पर मिले हैं 10 में से 4.8 की रेटिंग, जिससे कि आप खुद अंदाज़ा लगा सकते हैं कि मूवी की story कैसी होगी। तो गाइस मैं आपको यहाँ पे एक बात बता दूँ कि मूवी को जो आईएमडीबी रेटिंग मिली है वो इतनी ख़राब नहीं है और ना ही इतनी अच्छी है, मीडियम में है ये रेटिंग। तो गाइस आप इससे खुद अंदाज़ा लगा सकते हैं कि मूवी की story कैसी है। तो गाइस अच्छे से मूवी की story को जानने के लिए गाइस आप मूवी देखिए और मूवी का आनंद लीजिए। और गाइस मूवी के सॉन्ग सुनिए, सॉन्ग्स काफ़ी अच्छे हैं और सॉन्ग्स का आनंद लीजिए। तो गाइस चलिए आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, वीडियो को लाइक कीजिए और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए। हे गाइस आप सभी का स्वागत है मेरे यूट्यूब चैनल Thunder Reviews में। तो गाइस आज यहाँ पे हम बात करने वाले हैं four pillars of basement movie के बारे में। तो गाइस मैं आपको यहाँ पे मूवी का रिव्यू दूंगा। और गाइस मूवी का रिव्यू स्टार्ट करने से पहले मैं आपको एक चीज़ बता दूं कि मैं यहाँ पे पूरी मूवी अपलोड नहीं कर पाऊंगा यूट्यूब कम्युनिटी गाइडलाइंस की वजह से। तो गाइस चलिए स्टार्ट करते हैं मूवी के बारे में। मैं आपको देता हूँ मूवी का रिव्यू और बताता हूँ इस मूवी के बारे में कि इस मूवी को डायरेक्ट किसने किया है, प्रोड्यूस किसने किया है और थोड़ी सी इस मूवी की story के बारे में। तो गाइस इस मूवी को डायरेक्ट किया है गिरीश नाइक के ने और गाइस इस मूवी को लिखा गया है राजन सफारी के द्वारा। तो गाइस चलिए अब हम बात कर लेते हैं यहाँ पे इस मूवी के प्रोड्यूसर्स की। तो गाइस इस मूवी के जो प्रोड्यूसर्स हैं वो हैं गौतम बफाना और प्रवीण चूड़ासमा। तो गाइस चलिए अब हम बात कर लेते हैं यहाँ पे इस मूवी के स्टारिंग रोल के बारे में। तो गाइस इस मूवी के स्टारिंग रोल में आपको देखने के लिए मिलेंगे Dillzan Wadia, Bruna Abdullah और आलिया सिंह और सवर अली और जाकिर हुसैन। तो गाइस चलिए अब हम बात कर लेते हैं यहाँ पे इस मूवी की सिनेमेटोग्राफी के बारे में। तो गाइस इस मूवी की जो सिनेमेटोग्राफी की है वो की है अरविंद सिंह फुनवार ने। और गाइस इस मूवी को एडिट किया गया है विनोद प्रजापति के द्वारा। तो गाइस अगर हम बात करें यहाँ पे इस मूवी के म्यूजिक की, तो गाइस इस मूवी के अंदर जो म्यूजिक दिया है वो दिया है मुदासिर अली ने और अनुराग मोहन ने। तो गाइस चलिए अब हम बात कर लेते हैं यहाँ पे इस मूवी की प्रोडक्शन कंपनीज की। तो गाइस इस मूवी की जो प्रोडक्शन कंपनीज हैं वो है कोरा प्रोडक्शंस और प्रवीण चूड़ासमा फिल्म्स और फेयरडील स्टूडियोज। तो गाइस चलिए अब हम बात कर लेते हैं यहाँ पे इस मूवी की रिलीजिंग डेट की। तो गाइस ये मूवी रिलीज हुई है 6 नवंबर 2015 को और मूवी का टोटल रनिंग टाइम है 116 मिनट का। और गाइस ये इंडिया की हिंदी लैंग्वेज की मूवी है। तो गाइस चलिए अब हम बात कर लेते हैं यहाँ पे इस मूवी के बॉक्स ऑफिस पे कमाई की। तो गाइस इस मूवी ने जो बॉक्स ऑफिस पे कमाई की है वो की है 0.15 करोड़ रुपए। तो गाइस चलिए अब हम यहाँ पे बात कर लेते हैं थोड़ी सी इस मूवी की story के बारे में। तो गाइस मूवी की story स्टार्ट होती है यहाँ से। दिवाली की रात रिया अपने ऑफिस के basement में बंद हो जाती है। उसे समीर के रूप में मदद मिलती है जो वहाँ एक सुरक्षा गार्ड के रूप में काम करता है, लेकिन जल्द ही उसे पता चलता है कि समीर उसकी मदद करने के लिए नहीं है। तो गाइस ये जानने के लिए कि समीर उसके साथ क्या करता है और उसकी मदद करता है या नहीं करता है, तो ये सब अच्छे से जानने के लिए गाइस आप मूवी देखिए और मूवी का आनंद लीजिए। तो गाइस चलिए अब हम बात कर लेते हैं यहाँ पे इस मूवी के साउंड ट्रैक के बारे में। तो गाइस अगर हम बात करें यहाँ पे इस मूवी के साउंड ट्रैक की, तो गाइस इस मूवी के अंदर टोटल 4 सॉन्ग्स हैं। तो गाइस इस मूवी के अंदर जो पहला सॉन्ग है वो है Tu Hai Gajab Soniye और दूसरा सॉन्ग है udne laga, और गाइस तीसरा सॉन्ग है रहमो करम, और गाइस जो चौथा और आखिरी सॉन्ग है इस मूवी का वो है रूह कैद है। तो गाइस आप मूवी के सॉन्ग सुनिए, काफ़ी अच्छे सॉन्ग्स हैं इस मूवी के। तो गाइस चलिए अब हम बात कर लेते हैं यहाँ पे इस मूवी की आईएमडीबी रेटिंग के बारे में। तो गाइस अगर हम बात करें इस मूवी की आईएमडीबी रेटिंग की, तो गाइस इस मूवी को आईएमडीबी पर मिले हैं 10 में से 4.8 की रेटिंग, जिससे कि आप खुद अंदाज़ा लगा सकते हैं कि मूवी की story कैसी होगी। तो गाइस मैं आपको यहाँ पे एक बात बता दूँ कि मूवी को जो आईएमडीबी रेटिंग मिली है वो इतनी ख़राब नहीं है और ना ही इतनी अच्छी है, मीडियम में है ये रेटिंग। तो गाइस आप इससे खुद अंदाज़ा लगा सकते हैं कि मूवी की story कैसी है। तो गाइस अच्छे से मूवी की story को जानने के लिए गाइस आप मूवी देखिए और मूवी का आनंद लीजिए। और गाइस मूवी के सॉन्ग सुनिए, सॉन्ग्स काफ़ी अच्छे हैं और सॉन्ग्स का आनंद लीजिए। तो गाइस चलिए आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, वीडियो को लाइक कीजिए और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए। हे गाइस, आप सभी का स्वागत है मेरे यूट्यूब चैनल Thunder Reviews में। तो गाइस आज यहाँ पे हम बात करने वाले हैं four pillars of basement movie के बारे में। तो गाइस मैं आपको यहाँ पे मूवी का रिव्यू दूंगा और गाइस मूवी का रिव्यू स्टार्ट करने से पहले मैं आपको एक चीज़ बता दूं कि मैं यहाँ पे पूरी मूवी अपलोड नहीं कर पाऊंगा यूट्यूब कम्युनिटी गाइडलाइंस की वजह से। तो गाइस चलिए स्टार्ट करते हैं मूवी के बारे में। मैं आपको देता हूँ मूवी का रिव्यू और बताता हूँ इस मूवी के बारे में कि इस मूवी को डायरेक्ट किसने किया है, प्रोड्यूस किसने किया है और थोड़ी सी इस मूवी की story के बारे में। तो गाइस इस मूवी को डायरेक्ट किया है गिरीश नाइक के ने और गाइस इस मूवी को लिखा गया है राजन सफारी के द्वारा। तो गाइस चलिए अब हम बात कर लेते हैं यहाँ पे इस मूवी के प्रोड्यूसर्स की। तो गाइस इस मूवी के जो प्रोड्यूसर्स हैं वो हैं गौतम बफाना और प्रवीण चूड़ासमा। तो गाइस चलिए अब हम बात कर लेते हैं यहाँ पे इस मूवी के स्टारिंग रोल के बारे में। तो गाइस इस मूवी के स्टारिंग रोल में आपको देखने के लिए मिलेंगे Dillzan Wadia, Bruna Abdullah और आलिया सिंह और सवर अली और जाकिर हुसैन। तो गाइस चलिए अब हम बात कर लेते हैं यहाँ पे इस मूवी की सिनेमेटोग्राफी के बारे में। तो गाइस इस मूवी की जो सिनेमेटोग्राफी की है वो की है अरविंद सिंह फुनवार ने और गाइस इस मूवी को एडिट किया गया है विनोद प्रजापति के द्वारा। तो गाइस अगर हम बात करें यहाँ पे इस मूवी के म्यूजिक की, तो गाइस इस मूवी के अंदर जो म्यूजिक दिया है वो दिया है मुदासिर अली ने और अनुराग मोहन ने। तो गाइस चलिए अब हम बात कर लेते हैं यहाँ पे इस मूवी के प्रोडक्शन कंपनीज की। तो गाइस इस मूवी की जो प्रोडक्शन कंपनीज हैं वो है कोरा प्रोडक्शंस और प्रवीण चूड़ासमा फिल्म्स और फेयर डील स्टूडियोज। तो गाइस चलिए अब हम बात कर लेते हैं यहाँ पे इस मूवी की रिलीजिंग डेट की। तो गाइस ये मूवी रिलीज हुई है 6 नवंबर 2015 को और मूवी का टोटल रनिंग टाइम है 116 मिनट का। और गाइस ये इंडिया की हिंदी लैंग्वेज की मूवी है। तो गाइस चलिए अब हम बात कर लेते हैं यहाँ पे इस मूवी के बॉक्स ऑफिस पे कमाई की। तो गाइस इस मूवी ने जो बॉक्स ऑफिस पे कमाई की है वो की है 0.15 करोड़ रुपए। तो गाइस चलिए अब हम यहाँ पे बात कर लेते हैं थोड़ी सी इस मूवी की story के बारे में। तो गाइस मूवी की story स्टार्ट होती है यहाँ से। दिवाली की रात रिया अपने ऑफिस के basement में बंद हो जाती है। उसे समीर के रूप में मदद मिलती है जो वहाँ एक सुरक्षा गार्ड के रूप में काम करता है, लेकिन जल्द ही उसे पता चलता है कि समीर उसकी मदद करने के लिए नहीं है। तो गाइस ये जानने के लिए कि समीर उसके साथ क्या करता है और उसकी मदद करता है या नहीं करता है, तो ये सब अच्छे से जानने के लिए गाइस आप मूवी देखिए और मूवी का आनंद लीजिए। तो गाइस चलिए अब हम बात कर लेते हैं यहाँ पे इस मूवी के साउंड ट्रैक के बारे में। तो गाइस अगर हम बात करें यहाँ पे इस मूवी के साउंड ट्रैक की, तो गाइस इस मूवी के अंदर टोटल 4 सॉन्ग्स हैं। तो गाइस इस मूवी के अंदर जो पहला सॉन्ग है वो है Tu Hai Gajab Soniye और दूसरा सॉन्ग है udne laga. और गाइस तीसरा सॉन्ग है रहमो करम। और गाइस जो चौथा और आखिरी सॉन्ग है इस मूवी का वो है रूह कैद है। तो गाइस आप मूवी के सॉन्ग सुनिए, काफ़ी अच्छे सॉन्ग्स हैं इस मूवी के। तो गाइस चलिए अब हम बात कर लेते हैं यहाँ पे इस मूवी की आईएमडीबी रेटिंग के बारे में। तो गाइस अगर हम बात करें इस मूवी की आईएमडीबी रेटिंग की, तो गाइस इस मूवी को आईएमडीबी पर मिले हैं 10 में से 4.8 की रेटिंग, जिससे कि आप खुद अंदाज़ा लगा सकते हैं कि मूवी की story कैसी होगी। तो गाइस मैं आपको यहाँ पे एक बात बता दूँ कि मूवी को जो आईएमडीबी रेटिंग मिली है वो इतनी ख़राब नहीं है और ना ही इतनी अच्छी है, मीडियम में है ये रेटिंग। तो गाइस आप इससे खुद अंदाज़ा लगा सकते हैं कि मूवी की story कैसी है। तो गाइस अच्छे से मूवी की story को जानने के लिए गाइस आप मूवी देखिए और मूवी का आनंद लीजिए। और गाइस मूवी के सॉन्ग सुनिए, सॉन्ग्स काफ़ी अच्छे हैं और सॉन्ग्स का आनंद लीजिए। तो गाइस चलिए आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, वीडियो को लाइक कीजिए और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए। हे गाइस आप सभी का स्वागत है मेरे यूट्यूब चैनल Thunder Reviews में। तो गाइस आज यहाँ पे हम बात करने वाले हैं four pillars of basement movie के बारे में। तो गाइस मैं आपको यहाँ पे मूवी का रिव्यू दूंगा। और गाइस मूवी का रिव्यू स्टार्ट करने से पहले मैं आपको एक चीज़ बता दूं कि मैं यहाँ पे पूरी मूवी अपलोड नहीं कर पाऊंगा यूट्यूब कम्युनिटी गाइडलाइंस की वजह से। तो गाइस चलिए स्टार्ट करते हैं मूवी के बारे में। मैं आपको देता हूँ मूवी का रिव्यू और बताता हूँ इस मूवी के बारे में कि इस मूवी को डायरेक्ट किसने किया है, प्रोड्यूस किसने किया है और थोड़ी सी इस मूवी की story के बारे में। तो गाइस इस मूवी को डायरेक्ट किया है गिरीश नाइक के ने। और गाइस इस मूवी को लिखा गया है राजन सफारी के द्वारा। तो गाइस चलिए अब हम बात कर लेते हैं यहाँ पे इस मूवी के प्रोड्यूसर्स की। तो गाइस इस मूवी के जो प्रोड्यूसर्स हैं वो हैं गौतम बफाना और प्रवीण चूड़ासमा। तो गाइस चलिए अब हम बात कर लेते हैं यहाँ पे इस मूवी के स्टारिंग रोल के बारे में। तो गाइस इस मूवी के स्टारिंग रोल में आपको देखने के लिए मिलेंगे Dillzan Wadia, Bruna Abdullah और आलिया सिंह और सवर अली और जाकिर हुसैन। तो गाइस चलिए अब हम बात कर लेते हैं यहाँ पे इस मूवी की सिनेमेटोग्राफी के बारे में। तो गाइस इस मूवी की जो सिनेमेटोग्राफी की है वो की है अरविंद सिंह फुनवार ने। और गाइस इस मूवी को एडिट किया गया है विनोद प्रजापति के द्वारा। तो गाइस अगर हम बात करें यहाँ पे इस मूवी के म्यूजिक की, तो गाइस इस मूवी के अंदर जो म्यूजिक दिया है वो दिया है मुदासिर अली ने और अनुराग मोहन ने। तो गाइस चलिए अब हम बात कर लेते हैं यहाँ पे इस मूवी के प्रोडक्शन कंपनीज की। तो गाइस इस मूवी की जो प्रोडक्शन कंपनीज हैं वो है कोरा प्रोडक्शंस और प्रवीण चूड़ासमा फिल्म्स और फेयरडील स्टूडियोज। तो गाइस चलिए अब हम बात कर लेते हैं यहाँ पे इस मूवी की रिलीजिंग डेट की। तो गाइस ये मूवी रिलीज हुई है 6 नवंबर 2015 को और मूवी का टोटल रनिंग टाइम है 116 मिनट का। और गाइस ये इंडिया की हिंदी लैंग्वेज की मूवी है। तो गाइस चलिए अब हम बात कर लेते हैं यहाँ पे इस मूवी के बॉक्स ऑफिस पे कमाई की। तो गाइस इस मूवी ने जो बॉक्स ऑफिस पे कमाई की है वो की है 0.15 करोड़ रुपए। तो गाइस चलिए अब हम यहाँ पे बात कर लेते हैं थोड़ी सी इस मूवी की story के बारे में। तो गाइस मूवी की story स्टार्ट होती है यहाँ से। दिवाली की रात रिया अपने ऑफिस के basement में बंद हो जाती है। उसे समीर के रूप में मदद मिलती है जो वहाँ एक सुरक्षा गार्ड के रूप में काम करता है, लेकिन जल्द ही उसे पता चलता है कि समीर उसकी मदद करने के लिए नहीं है। तो गाइस ये जानने के लिए कि समीर उसके साथ क्या करता है और उसकी मदद करता है या नहीं करता है, तो ये सब अच्छे से जानने के लिए गाइस आप मूवी देखिए और मूवी का आनंद लीजिए। तो गाइस चलिए अब हम बात कर लेते हैं यहाँ पे इस मूवी के साउंड ट्रैक के बारे में। तो गाइस अगर हम बात करें यहाँ पे इस मूवी के साउंड ट्रैक की, तो गाइस इस मूवी के अंदर टोटल 4 सॉन्ग्स हैं। तो गाइस इस मूवी के अंदर जो पहला सॉन्ग है वो है Tu Hai Gajab Soniye और दूसरा सॉन्ग है udne laga, और गाइस तीसरा सॉन्ग है रहमो करम, और गाइस जो चौथा और आखिरी सॉन्ग है इस मूवी का वो है रूह कैद है। तो गाइस आप मूवी के सॉन्ग सुनिए, काफ़ी अच्छे सॉन्ग्स हैं इस मूवी के। तो गाइस चलिए अब हम बात कर लेते हैं यहाँ पे इस मूवी की आईएमडीबी रेटिंग के बारे में। तो गाइस अगर हम बात करें इस मूवी की आईएमडीबी रेटिंग की, तो गाइस इस मूवी को आईएमडीबी पर मिले हैं 10 में से 4.8 की रेटिंग, जिससे कि आप खुद अंदाज़ा लगा सकते हैं कि मूवी की story कैसी होगी। तो गाइस मैं आपको यहाँ पे एक बात बता दूँ कि मूवी को जो आईएमडीबी रेटिंग मिली है वो इतनी ख़राब नहीं है और ना ही इतनी अच्छी है, मीडियम में है ये रेटिंग। तो गाइस आप इससे खुद अंदाज़ा लगा सकते हैं कि मूवी की story कैसी है। तो गाइस अच्छे से मूवी की story को जानने के लिए गाइस आप मूवी देखिए और मूवी का आनंद लीजिए। और गाइस मूवी के सॉन्ग सुनिए, सॉन्ग्स काफ़ी अच्छे हैं और सॉन्ग्स का आनंद लीजिए। तो गाइस चलिए आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, वीडियो को लाइक कीजिए और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए। हे गाइस आप सभी का स्वागत है मेरे यूट्यूब चैनल Thunder Reviews में। तो गाइस आज यहाँ पे हम बात करने वाले हैं four pillars of basement movie के बारे में। तो गाइस मैं आपको यहाँ पे मूवी का रिव्यू दूंगा। और गाइस मूवी का रिव्यू स्टार्ट करने से पहले मैं आपको एक चीज़ बता दूं कि मैं यहाँ पे पूरी मूवी अपलोड नहीं कर पाऊंगा यूट्यूब कम्युनिटी गाइडलाइंस की वजह से। तो गाइस चलिए स्टार्ट करते हैं मूवी के बारे में। मैं आपको देता हूँ मूवी का रिव्यू और बताता हूँ इस मूवी के बारे में कि इस मूवी को डायरेक्ट किसने किया है, प्रोड्यूस किसने किया है और थोड़ी सी इस मूवी की story के बारे में। तो गाइस इस मूवी को डायरेक्ट किया है गिरीश नाइक के ने और गाइस इस मूवी को लिखा गया है राजन सफारी के द्वारा। तो गाइस चलिए अब हम बात कर लेते हैं यहाँ पे इस मूवी के प्रोड्यूसर्स की। तो गाइस इस मूवी के जो प्रोड्यूसर्स हैं वो हैं गौतम बफाना और प्रवीण चूड़ासमा। तो गाइस चलिए अब हम बात कर लेते हैं यहाँ पे इस मूवी के स्टारिंग रोल के बारे में। तो गाइस इस मूवी के स्टारिंग रोल में आपको देखने के लिए मिलेंगे Dillzan Wadia, Bruna Abdullah और आलिया सिंह और सवर अली और जाकिर हुसैन। तो गाइस चलिए अब हम बात कर लेते हैं यहाँ पे इस मूवी की सिनेमेटोग्राफी के बारे में। तो गाइस इस मूवी की जो सिनेमेटोग्राफी की है वो की है अरविंद सिंह फुनवार ने। और गाइस इस मूवी को एडिट किया गया है विनोद प्रजापति के द्वारा। तो गाइस अगर हम बात करें यहाँ पे इस मूवी के म्यूजिक की, तो गाइस इस मूवी के अंदर जो म्यूजिक दिया है वो दिया है मुदासिर अली ने और अनुराग मोहन ने। तो गाइस चलिए अब हम बात कर लेते हैं यहाँ पे इस मूवी की प्रोडक्शन कंपनीज की। तो गाइस इस मूवी की जो प्रोडक्शन कंपनीज हैं वो है कोरा प्रोडक्शंस और प्रवीण चूड़ासमा फिल्म्स और फेयरडील स्टूडियोज। तो गाइस चलिए अब हम बात कर लेते हैं यहाँ पे इस मूवी की रिलीजिंग डेट की। तो गाइस ये मूवी रिलीज हुई है 6 नवंबर 2015 को और मूवी का टोटल रनिंग टाइम है 116 मिनट का। और गाइस ये इंडिया की हिंदी लैंग्वेज की मूवी है। तो गाइस चलिए अब हम बात कर लेते हैं यहाँ पे इस मूवी के बॉक्स ऑफिस पे कमाई की। तो गाइस इस मूवी ने जो बॉक्स ऑफिस पे कमाई की है वो की है 0.15 करोड़ रुपए। तो गाइस चलिए अब हम यहाँ पे बात कर लेते हैं थोड़ी सी इस मूवी की story के बारे में। तो गाइस मूवी की story स्टार्ट होती है यहाँ से। दिवाली की रात रिया अपने ऑफिस के basement में बंद हो जाती है। उसे समीर के रूप में मदद मिलती है जो वहाँ एक सुरक्षा गार्ड के रूप में काम करता है, लेकिन जल्द ही उसे पता चलता है कि समीर उसकी मदद करने के लिए नहीं है। तो गाइस ये जानने के लिए कि समीर उसके साथ क्या करता है और उसकी मदद करता है या नहीं करता है, तो ये सब अच्छे से जानने के लिए गाइस आप मूवी देखिए और मूवी का आनंद लीजिए। तो गाइस चलिए अब हम बात कर लेते हैं यहाँ पे इस मूवी के साउंड ट्रैक के बारे में। तो गाइस अगर हम बात करें यहाँ पे इस मूवी के साउंड ट्रैक की, तो गाइस इस मूवी के अंदर टोटल 4 सॉन्ग्स हैं। तो गाइस इस मूवी के अंदर जो पहला सॉन्ग है वो है Tu Hai Gajab Soniye और दूसरा सॉन्ग है udne laga, और गाइस तीसरा सॉन्ग है रहमो करम, और गाइस जो चौथा और आखिरी सॉन्ग है इस मूवी का वो है रूह कैद है। तो गाइस आप मूवी के सॉन्ग सुनिए, काफ़ी अच्छे सॉन्ग्स हैं इस मूवी के। तो गाइस चलिए अब हम बात कर लेते हैं यहाँ पे इस मूवी की आईएमडीबी रेटिंग के बारे में। तो गाइस अगर हम बात करें इस मूवी की आईएमडीबी रेटिंग की, तो गाइस इस मूवी को आईएमडीबी पर मिले हैं 10 में से 4.8 की रेटिंग, जिससे कि आप खुद अंदाज़ा लगा सकते हैं कि मूवी की story कैसी होगी। तो गाइस मैं आपको यहाँ पे एक बात बता दूँ कि मूवी को जो आईएमडीबी रेटिंग मिली है वो इतनी ख़राब नहीं है और ना ही इतनी अच्छी है, मीडियम में है ये रेटिंग। तो गाइस आप इससे खुद अंदाज़ा लगा सकते हैं कि मूवी की story कैसी है। तो गाइस अच्छे से मूवी की story को जानने के लिए गाइस आप मूवी देखिए और मूवी का आनंद लीजिए। और गाइस मूवी के सॉन्ग सुनिए, सॉन्ग्स काफ़ी अच्छे हैं और सॉन्ग्स का आनंद लीजिए। तो गाइस चलिए आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, वीडियो को लाइक कीजिए और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए। हे गाइस आप सभी का स्वागत है मेरे यूट्यूब चैनल Thunder Reviews में। तो गाइस आज यहाँ पे हम बात करने वाले हैं four pillars of basement movie के बारे में। तो गाइस मैं आपको यहाँ पे मूवी का रिव्यू दूंगा और गाइस मूवी का रिव्यू स्टार्ट करने से पहले मैं आपको एक चीज़ बता दूं कि मैं यहाँ पे पूरी मूवी अपलोड नहीं कर पाऊंगा यूट्यूब कम्युनिटी गाइडलाइंस की वजह से। तो गाइस चलिए स्टार्ट करते हैं मूवी के बारे में। मैं आपको देता हूँ मूवी का रिव्यू और बताता हूँ इस मूवी के बारे में कि इस मूवी को डायरेक्ट किसने किया है, प्रोड्यूस किसने किया है और थोड़ी सी इस मूवी की story के बारे में। तो गाइस इस मूवी को डायरेक्ट किया है गिरीश नाइक के ने और गाइस इस मूवी को लिखा गया है राजन सफारी के द्वारा। तो गाइस चलिए अब हम बात कर लेते हैं यहाँ पे इस मूवी के प्रोड्यूसर्स की। तो गाइस इस मूवी के जो प्रोड्यूसर्स हैं वो हैं गौतम बफाना और प्रवीण चूड़ासमा। तो गाइस चलिए अब हम बात कर लेते हैं यहाँ पे इस मूवी के स्टारिंग रोल के बारे में। तो गाइस इस मूवी के स्टारिंग रोल में आपको देखने के लिए मिलेंगे Dillzan Wadia, Bruna Abdullah और आलिया सिंह और सवर अली और जाकिर हुसैन। तो गाइस चलिए अब हम बात कर लेते हैं यहाँ पे इस मूवी की सिनेमेटोग्राफी के बारे में। तो गाइस इस मूवी की जो सिनेमेटोग्राफी की है वो की है अरविंद सिंह फुनवार ने और गाइस इस मूवी को एडिट किया गया है विनोद प्रजापति के द्वारा। तो गाइस अगर हम बात करें यहाँ पे इस मूवी के म्यूजिक की, तो गाइस इस मूवी के अंदर जो म्यूजिक दिया है वो दिया है मुदासिर अली ने और अनुराग मोहन ने। तो गाइस चलिए अब हम बात कर लेते हैं यहाँ पे इस मूवी के प्रोडक्शन कंपनीज की। तो गाइस इस मूवी की जो प्रोडक्शन कंपनीज हैं वो है कोरा प्रोडक्शंस और प्रवीण चूड़ासमा फिल्म्स और फेयर डील स्टूडियोज। तो गाइस चलिए अब हम बात कर लेते हैं यहाँ पे इस मूवी की रिलीजिंग डेट की। तो गाइस ये मूवी रिलीज हुई है 6 नवंबर 2015 को और मूवी का टोटल रनिंग टाइम है 116 मिनट का। और गाइस ये इंडिया की हिंदी लैंग्वेज की मूवी है। तो गाइस चलिए अब हम बात कर लेते हैं यहाँ पे इस मूवी के बॉक्स ऑफिस पे कमाई की। तो गाइस इस मूवी ने जो बॉक्स ऑफिस पे कमाई की है वो की है 0.15 करोड़ रुपए। तो गाइस चलिए अब हम यहाँ पे बात कर लेते हैं थोड़ी सी इस मूवी की story के बारे में। तो गाइस मूवी की story स्टार्ट होती है यहाँ से। दिवाली की रात रिया अपने ऑफिस के basement में बंद हो जाती है। उसे समीर के रूप में मदद मिलती है जो वहाँ एक सुरक्षा गार्ड के रूप में काम करता है, लेकिन जल्द ही उसे पता चलता है कि समीर उसकी मदद करने के लिए नहीं है। तो गाइस ये जानने के लिए कि समीर उसके साथ क्या करता है और उसकी मदद करता है या नहीं करता है, तो ये सब अच्छे से जानने के लिए गाइस आप मूवी देखिए और मूवी का आनंद लीजिए। तो गाइस चलिए अब हम बात कर लेते हैं यहाँ पे इस मूवी के साउंड ट्रैक के बारे में। तो गाइस अगर हम बात करें यहाँ पे इस मूवी के साउंड ट्रैक की, तो गाइस इस मूवी के अंदर टोटल 4 सॉन्ग्स हैं। तो गाइस इस मूवी के अंदर जो पहला सॉन्ग है वो है Tu Hai Gajab Soniye और दूसरा सॉन्ग है udne laga, और गाइस तीसरा सॉन्ग है रहमो करम, और गाइस जो चौथा और आखिरी सॉन्ग है इस मूवी का वो है रूह कैद है। तो गाइस आप मूवी के सॉन्ग सुनिए, काफ़ी अच्छे सॉन्ग्स हैं इस मूवी के। तो गाइस चलिए अब हम बात कर लेते हैं यहाँ पे इस मूवी की आईएमडीबी रेटिंग के बारे में। तो गाइस अगर हम बात करें इस मूवी की आईएमडीबी रेटिंग की, तो गाइस इस मूवी को आईएमडीबी पर मिले हैं 10 में से 4.8 की रेटिंग, जिससे कि आप खुद अंदाज़ा लगा सकते हैं कि मूवी की story कैसी होगी। तो गाइस मैं आपको यहाँ पे एक बात बता दूँ कि मूवी को जो आईएमडीबी रेटिंग मिली है वो इतनी ख़राब नहीं है और ना ही इतनी अच्छी है, मीडियम में है ये रेटिंग। तो गाइस आप इससे खुद अंदाज़ा लगा सकते हैं कि मूवी की story कैसी है। तो गाइस अच्छे से मूवी की story को जानने के लिए गाइस आप मूवी देखिए और मूवी का आनंद लीजिए। और गाइस मूवी के सॉन्ग सुनिए, सॉन्ग्स काफ़ी अच्छे हैं और सॉन्ग्स का आनंद लीजिए। तो गाइस चलिए आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, वीडियो को लाइक कीजिए और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए। हे गाइस, आप सभी का स्वागत है मेरे यूट्यूब चैनल Thunder Reviews में। तो गाइस आज यहाँ पे हम बात करने वाले हैं four pillars of basement movie के बारे में। तो गाइस मैं आपको यहाँ पे मूवी का रिव्यू दूंगा। और गाइस मूवी का रिव्यू स्टार्ट करने से पहले मैं आपको एक चीज़ बता दूं कि मैं यहाँ पे पूरी मूवी अपलोड नहीं कर पाऊंगा यूट्यूब कम्युनिटी गाइडलाइंस की वजह से। तो गाइस चलिए स्टार्ट करते हैं मूवी के बारे में। मैं आपको देता हूँ मूवी का रिव्यू और बताता हूँ इस मूवी के बारे में कि इस मूवी को डायरेक्ट किसने किया है, प्रोड्यूस किसने किया है और थोड़ी सी इस मूवी की story के बारे में। तो गाइस इस मूवी को डायरेक्ट किया है गिरीश नाइक के ने और गाइस इस मूवी को लिखा गया है राजन सफारी के द्वारा। तो गाइस चलिए अब हम बात कर लेते हैं यहाँ पे इस मूवी के प्रोड्यूसर्स की। तो गाइस इस मूवी के जो प्रोड्यूसर्स हैं वो हैं गौतम बफाना और प्रवीण चूड़ासमा। तो गाइस चलिए अब हम बात कर लेते हैं यहाँ पे इस मूवी के स्टारिंग रोल के बारे में। तो गाइस इस मूवी के स्टारिंग रोल में आपको देखने के लिए मिलेंगे Dillzan Wadia, Bruna Abdullah और आलिया सिंह और सवर अली और जाकिर हुसैन। तो गाइस चलिए अब हम बात कर लेते हैं यहाँ पे इस मूवी की सिनेमेटोग्राफी के बारे में। तो गाइस इस मूवी की जो सिनेमेटोग्राफी की है वो की है अरविंद सिंह फुनवार ने। और गाइस इस मूवी को एडिट किया गया है विनोद प्रजापति के द्वारा। तो गाइस अगर हम बात करें यहाँ पे इस मूवी के म्यूजिक की, तो गाइस इस मूवी के अंदर जो म्यूजिक दिया है वो दिया है मुदासिर अली ने और अनुराग मोहन ने। तो गाइस चलिए अब हम बात कर लेते हैं यहाँ पे इस मूवी की प्रोडक्शन कंपनीज की। तो गाइस इस मूवी की जो प्रोडक्शन कंपनीज हैं वो है कोरा प्रोडक्शंस और प्रवीण चूड़ासमा फिल्म्स और फेयरडील स्टूडियोज। तो गाइस चलिए अब हम बात कर लेते हैं यहाँ पे इस मूवी की रिलीजिंग डेट की। तो गाइस ये मूवी रिलीज हुई है 6 नवंबर 2015 को और मूवी का टोटल रनिंग टाइम है 116 मिनट का। और गाइस ये इंडिया की हिंदी लैंग्वेज की मूवी है। तो गाइस चलिए अब हम बात कर लेते हैं यहाँ पे इस मूवी के बॉक्स ऑफिस पे कमाई की। तो गाइस इस मूवी ने जो बॉक्स ऑफिस पे कमाई की है वो की है 0.15 करोड़ रुपए। तो गाइस चलिए अब हम यहाँ पे बात कर लेते हैं थोड़ी सी इस मूवी की story के बारे में। तो गाइस मूवी की story स्टार्ट होती है यहाँ से। दिवाली की रात रिया अपने ऑफिस के basement में बंद हो जाती है। उसे समीर के रूप में मदद मिलती है जो वहाँ एक सुरक्षा गार्ड के रूप में काम करता है, लेकिन जल्द ही उसे पता चलता है कि समीर उसकी मदद करने के लिए नहीं है। तो गाइस ये जानने के लिए कि समीर उसके साथ क्या करता है और उसकी मदद करता है या नहीं करता है, तो ये सब अच्छे से जानने के लिए गाइस आप मूवी देखिए और मूवी का आनंद लीजिए। तो गाइस चलिए अब हम बात कर लेते हैं यहाँ पे इस मूवी के साउंड ट्रैक के बारे में। तो गाइस अगर हम बात करें यहाँ पे इस मूवी के साउंड ट्रैक की, तो गाइस इस मूवी के अंदर टोटल 4 सॉन्ग्स हैं। तो गाइस इस मूवी के अंदर जो पहला सॉन्ग है वो है Tu Hai Gajab Soniye और दूसरा सॉन्ग है udne laga, और गाइस तीसरा सॉन्ग है रहमो करम, और गाइस जो चौथा और आखिरी सॉन्ग है इस मूवी का वो है रूह कैद है। तो गाइस आप मूवी के सॉन्ग सुनिए, काफ़ी अच्छे सॉन्ग्स हैं इस मूवी के। तो गाइस चलिए अब हम बात कर लेते हैं यहाँ पे इस मूवी की आईएमडीबी रेटिंग के बारे में। तो गाइस अगर हम बात करें इस मूवी की आईएमडीबी रेटिंग की, तो गाइस इस मूवी को आईएमडीबी पर मिले हैं 10 में से 4.8 की रेटिंग, जिससे कि आप खुद अंदाज़ा लगा सकते हैं कि मूवी की story कैसी होगी। तो गाइस मैं आपको यहाँ पे एक बात बता दूँ कि मूवी को जो आईएमडीबी रेटिंग मिली है वो इतनी ख़राब नहीं है और ना ही इतनी अच्छी है, मीडियम में है ये रेटिंग। तो गाइस आप इससे खुद अंदाज़ा लगा सकते हैं कि मूवी की story कैसी है। तो गाइस अच्छे से मूवी की story को जानने के लिए गाइस आप मूवी देखिए और मूवी का आनंद लीजिए। और गाइस मूवी के सॉन्ग सुनिए, सॉन्ग्स काफ़ी अच्छे हैं और सॉन्ग्स का आनंद लीजिए। तो गाइस चलिए आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, वीडियो को लाइक कीजिए और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए। हे गाइस, आप सभी का स्वागत है मेरे यूट्यूब चैनल Thunder Reviews में। तो गाइस आज यहाँ पे हम बात करने वाले हैं four pillars of basement movie के बारे में। तो गाइस मैं आपको यहाँ पे मूवी का रिव्यू दूंगा। और गाइस मूवी का रिव्यू स्टार्ट करने से पहले मैं आपको एक चीज़ बता दूं कि मैं यहाँ पे पूरी मूवी अपलोड नहीं कर पाऊंगा यूट्यूब कम्युनिटी गाइडलाइंस की वजह से। तो गाइस चलिए स्टार्ट करते हैं मूवी के बारे में। मैं आपको देता हूँ मूवी का रिव्यू और बताता हूँ इस मूवी के बारे में कि इस मूवी को डायरेक्ट किसने किया है, प्रोड्यूस किसने किया है और थोड़ी सी इस मूवी की story के बारे में। तो गाइस इस मूवी को डायरेक्ट किया है गिरीश नाइक के ने और गाइस इस मूवी को लिखा गया है राजन सफारी के द्वारा। तो गाइस चलिए अब हम बात कर लेते हैं यहाँ पे इस मूवी के प्रोड्यूसर्स की। तो गाइस इस मूवी के जो प्रोड्यूसर्स हैं वो हैं गौतम बफाना और प्रवीण चूड़ासमा। तो गाइस चलिए अब हम बात कर लेते हैं यहाँ पे इस मूवी के स्टारिंग रोल के बारे में। तो गाइस इस मूवी के स्टारिंग रोल में आपको देखने के लिए मिलेंगे Dillzan Wadia, Bruna Abdullah और आलिया सिंह और सवर अली और जाकिर हुसैन। तो गाइस चलिए अब हम बात कर लेते हैं यहाँ पे इस मूवी की सिनेमेटोग्राफी के बारे में। तो गाइस इस मूवी की जो सिनेमेटोग्राफी की है वो की है अरविंद सिंह फुनवार ने। और गाइस इस मूवी को एडिट किया गया है विनोद प्रजापति के द्वारा। तो गाइस अगर हम बात करें यहाँ पे इस मूवी के म्यूजिक की, तो गाइस इस मूवी के अंदर जो म्यूजिक दिया है वो दिया है मुदासिर अली ने और अनुराग मोहन ने। तो गाइस चलिए अब हम बात कर लेते हैं यहाँ पे इस मूवी के प्रोडक्शन कंपनीज की। तो गाइस इस मूवी की जो प्रोडक्शन कंपनीज हैं वो है कोरा प्रोडक्शंस और प्रवीण चूड़ासमा फिल्म्स और फेयर डील स्टूडियोज। तो गाइस चलिए अब हम बात कर लेते हैं यहाँ पे इस मूवी की रिलीजिंग डेट की। तो गाइस ये मूवी रिलीज हुई है 6 नवंबर 2015 को और मूवी का टोटल रनिंग टाइम है 116 मिनट का। और गाइस ये इंडिया की हिंदी लैंग्वेज की मूवी है। तो गाइस चलिए अब हम बात कर लेते हैं यहाँ पे इस मूवी के बॉक्स ऑफिस पे कमाई की। तो गाइस इस मूवी ने जो बॉक्स ऑफिस पे कमाई की है वो की है 0.15 करोड़ रुपए। तो गाइस चलिए अब हम यहाँ पे बात कर लेते हैं थोड़ी सी इस मूवी की story के बारे में। तो गाइस मूवी की story स्टार्ट होती है यहाँ से। दिवाली की रात रिया अपने ऑफिस के basement में बंद हो जाती है। उसे समीर के रूप में मदद मिलती है जो वहाँ एक सुरक्षा गार्ड के रूप में काम करता है, लेकिन जल्द ही उसे पता चलता है कि समीर उसकी मदद करने के लिए नहीं है। तो गाइस ये जानने के लिए कि समीर उसके साथ क्या करता है और उसकी मदद करता है या नहीं करता है, तो ये सब अच्छे से जानने के लिए गाइस आप मूवी देखिए और मूवी का आनंद लीजिए। तो गाइस चलिए अब हम बात कर लेते हैं यहाँ पे इस मूवी के साउंड ट्रैक के बारे में। तो गाइस अगर हम बात करें यहाँ पे इस मूवी के साउंड ट्रैक की, तो गाइस इस मूवी के अंदर टोटल 4 सॉन्ग्स हैं। तो गाइस इस मूवी के अंदर जो पहला सॉन्ग है वो है Tu Hai Gajab Soniye और दूसरा सॉन्ग है udne laga. और गाइस तीसरा सॉन्ग है रहमो करम। और गाइस जो चौथा और आखिरी सॉन्ग है इस मूवी का वो है रूह कैद है। तो गाइस आप मूवी के सॉन्ग सुनिए, काफ़ी अच्छे सॉन्ग्स हैं इस मूवी के। तो गाइस चलिए अब हम बात कर लेते हैं यहाँ पे इस मूवी की आईएमडीबी रेटिंग के बारे में। तो गाइस अगर हम बात करें इस मूवी की आईएमडीबी रेटिंग की, तो गाइस इस मूवी को आईएमडीबी पर मिले हैं 10 में से 4.8 की रेटिंग, जिससे कि आप खुद अंदाज़ा लगा सकते हैं कि मूवी की story कैसी होगी। तो गाइस मैं आपको यहाँ पे एक बात बता दूँ कि मूवी को जो आईएमडीबी रेटिंग मिली है वो इतनी ख़राब नहीं है और ना ही इतनी अच्छी है, मीडियम में है ये रेटिंग। तो गाइस आप इससे खुद अंदाज़ा लगा सकते हैं कि मूवी की story कैसी है। तो गाइस अच्छे से मूवी की story को जानने के लिए गाइस आप मूवी देखिए और मूवी का आनंद लीजिए। और गाइस मूवी के सॉन्ग सुनिए, सॉन्ग्स काफ़ी अच्छे हैं और सॉन्ग्स का आनंद लीजिए। तो गाइस चलिए आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, वीडियो को लाइक कीजिए और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए। हे गाइस आप सभी का स्वागत है मेरे यूट्यूब चैनल Thunder Reviews में। तो गाइस आज यहाँ पे हम बात करने वाले हैं four pillars of basement movie के बारे में। तो गाइस मैं आपको यहाँ पे मूवी का रिव्यू दूंगा। और गाइस मूवी का रिव्यू स्टार्ट करने से पहले मैं आपको एक चीज़ बता दूं कि मैं यहाँ पे पूरी मूवी अपलोड नहीं कर पाऊंगा यूट्यूब कम्युनिटी गाइडलाइंस की वजह से। तो गाइस चलिए स्टार्ट करते हैं मूवी के बारे में। मैं आपको देता हूँ मूवी का रिव्यू और बताता हूँ इस मूवी के बारे में कि इस मूवी को डायरेक्ट किसने किया है, प्रोड्यूस किसने किया है और थोड़ी सी इस मूवी की story के बारे में। तो गाइस इस मूवी को डायरेक्ट किया है गिरीश नाइक के ने। और गाइस इस मूवी को लिखा गया है राजन सफारी के द्वारा। तो गाइस चलिए अब हम बात कर लेते हैं यहाँ पे इस मूवी के प्रोड्यूसर्स की। तो गाइस इस मूवी के जो प्रोड्यूसर्स हैं वो हैं गौतम बफाना और प्रवीण चूड़ासमा। तो गाइस चलिए अब हम बात कर लेते हैं यहाँ पे इस मूवी के स्टारिंग रोल के बारे में। तो गाइस इस मूवी के स्टारिंग रोल में आपको देखने के लिए मिलेंगे Dillzan Wadia, Bruna Abdullah और आलिया सिंह और सवर अली और जाकिर हुसैन। तो गाइस चलिए अब हम बात कर लेते हैं यहाँ पे इस मूवी की सिनेमेटोग्राफी के बारे में। तो गाइस इस मूवी की जो सिनेमेटोग्राफी की है वो की है अरविंद सिंह फुनवार ने। और गाइस इस मूवी को एडिट किया गया है विनोद प्रजापति के द्वारा। तो गाइस अगर हम बात करें यहाँ पे इस मूवी के म्यूजिक की, तो गाइस इस मूवी के अंदर जो म्यूजिक दिया है वो दिया है मुदासिर अली ने और अनुराग मोहन ने। तो गाइस चलिए अब हम बात कर लेते हैं यहाँ पे इस मूवी के प्रोडक्शन कंपनीज की। तो गाइस इस मूवी की जो प्रोडक्शन कंपनीज हैं वो है कोरा प्रोडक्शंस और प्रवीण चूड़ासमा फिल्म्स और फेयरडील स्टूडियोज। तो गाइस चलिए अब हम बात कर लेते हैं यहाँ पे इस मूवी की रिलीजिंग डेट की। तो गाइस ये मूवी रिलीज हुई है 6 नवंबर 2015 को और मूवी का टोटल रनिंग टाइम है 116 मिनट का। और गाइस ये इंडिया की हिंदी लैंग्वेज की मूवी है। तो गाइस चलिए अब हम बात कर लेते हैं यहाँ पे इस मूवी के बॉक्स ऑफिस पे कमाई की। तो गाइस इस मूवी ने जो बॉक्स ऑफिस पे कमाई की है वो की है 0.15 करोड़ रुपए। तो गाइस चलिए अब हम यहाँ पे बात कर लेते हैं थोड़ी सी इस मूवी की story के बारे में। तो गाइस मूवी की story स्टार्ट होती है यहाँ से। दिवाली की रात रिया अपने ऑफिस के basement में बंद हो जाती है। उसे समीर के रूप में मदद मिलती है जो वहाँ एक सुरक्षा गार्ड के रूप में काम करता है, लेकिन जल्द ही उसे पता चलता है कि समीर उसकी मदद करने के लिए नहीं है। तो गाइस ये जानने के लिए कि समीर उसके साथ क्या करता है और उसकी मदद करता है या नहीं करता है, तो ये सब अच्छे से जानने के लिए गाइस आप मूवी देखिए और मूवी का आनंद लीजिए। तो गाइस चलिए अब हम बात कर लेते हैं यहाँ पे इस मूवी के साउंड ट्रैक के बारे में। तो गाइस अगर हम बात करें यहाँ पे इस मूवी के साउंड ट्रैक की, तो गाइस इस मूवी के अंदर टोटल 4 सॉन्ग्स हैं। तो गाइस इस मूवी के अंदर जो पहला सॉन्ग है वो है Tu Hai Gajab Soniye और दूसरा सॉन्ग है udne laga, और गाइस तीसरा सॉन्ग है रहमो करम, और गाइस जो चौथा और आखिरी सॉन्ग है इस मूवी का वो है रूह कैद है। तो गाइस आप मूवी के सॉन्ग सुनिए, काफ़ी अच्छे सॉन्ग्स हैं इस मूवी के। तो गाइस चलिए अब हम बात कर लेते हैं यहाँ पे इस मूवी की आईएमडीबी रेटिंग के बारे में। तो गाइस अगर हम बात करें इस मूवी की आईएमडीबी रेटिंग की, तो गाइस इस मूवी को आईएमडीबी पर मिले हैं 10 में से 4.8 की रेटिंग, जिससे कि आप खुद अंदाज़ा लगा सकते हैं कि मूवी की story कैसी होगी। तो गाइस मैं आपको यहाँ पे एक बात बता दूँ कि मूवी को जो आईएमडीबी रेटिंग मिली है वो इतनी ख़राब नहीं है और ना ही इतनी अच्छी है, मीडियम में है ये रेटिंग। तो गाइस आप इससे खुद अंदाज़ा लगा सकते हैं कि मूवी की story कैसी है। तो गाइस अच्छे से मूवी की story को जानने के लिए गाइस आप मूवी देखिए और मूवी का आनंद लीजिए। और गाइस मूवी के सॉन्ग सुनिए, सॉन्ग्स काफ़ी अच्छे हैं और सॉन्ग्स का आनंद लीजिए। तो गाइस चलिए आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, वीडियो को लाइक कीजिए और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए। हे गाइस, आप सभी का स्वागत है मेरे यूट्यूब चैनल Thunder Reviews में। तो गाइस आज यहाँ पे हम बात करने वाले हैं four pillars of basement movie के बारे में। तो गाइस मैं आपको यहाँ पे मूवी का रिव्यू दूंगा और गाइस मूवी का रिव्यू स्टार्ट करने से पहले मैं आपको एक चीज़ बता दूं कि मैं यहाँ पे पूरी मूवी अपलोड नहीं कर पाऊंगा यूट्यूब कम्युनिटी गाइडलाइंस की वजह से। तो गाइस चलिए स्टार्ट करते हैं मूवी के बारे में। मैं आपको देता हूँ मूवी का रिव्यू और बताता हूँ इस मूवी के बारे में कि इस मूवी को डायरेक्ट किसने किया है, प्रोड्यूस किसने किया है और थोड़ी सी इस मूवी की story के बारे में। तो गाइस इस मूवी को डायरेक्ट किया है गिरीश नाइक के ने और गाइस इस मूवी को लिखा गया है राजन सफारी के द्वारा। तो गाइस चलिए अब हम बात कर लेते हैं यहाँ पे इस मूवी के प्रोड्यूसर्स की। तो गाइस इस मूवी के जो प्रोड्यूसर्स हैं वो हैं गौतम बफाना और प्रवीण चूड़ासमा। तो गाइस चलिए अब हम बात कर लेते हैं यहाँ पे इस मूवी के स्टारिंग रोल के बारे में। तो गाइस इस मूवी के स्टारिंग रोल में आपको देखने के लिए मिलेंगे Dillzan Wadia, Bruna Abdullah और आलिया सिंह और सवर अली और जाकिर हुसैन। तो गाइस चलिए अब हम बात कर लेते हैं यहाँ पे इस मूवी की सिनेमेटोग्राफी के बारे में। तो गाइस इस मूवी की जो सिनेमेटोग्राफी की है वो की है अरविंद सिंह फुनवार ने और गाइस इस मूवी को एडिट किया गया है विनोद प्रजापति के द्वारा। तो गाइस अगर हम बात करें यहाँ पे इस मूवी के म्यूजिक की, तो गाइस इस मूवी के अंदर जो म्यूजिक दिया है वो दिया है मुदासिर अली ने और अनुराग मोहन ने। तो गाइस चलिए अब हम बात कर लेते हैं यहाँ पे इस मूवी के प्रोडक्शन कंपनीज की। तो गाइस इस मूवी की जो प्रोडक्शन कंपनीज हैं वो है कोरा प्रोडक्शंस और प्रवीण चूड़ासमा फिल्म्स और फेयर डील स्टूडियोज। तो गाइस चलिए अब हम बात कर लेते हैं यहाँ पे इस मूवी की रिलीजिंग डेट की। तो गाइस ये मूवी रिलीज हुई है 6 नवंबर 2015 को और मूवी का टोटल रनिंग टाइम है 116 मिनट का। और गाइस ये इंडिया की हिंदी लैंग्वेज की मूवी है। तो गाइस चलिए अब हम बात कर लेते हैं यहाँ पे इस मूवी के बॉक्स ऑफिस पे कमाई की। तो गाइस इस मूवी ने जो बॉक्स ऑफिस पे कमाई की है वो की है 0.15 करोड़ रुपए। तो गाइस चलिए अब हम यहाँ पे बात कर लेते हैं थोड़ी सी इस मूवी की story के बारे में। तो गाइस मूवी की story स्टार्ट होती है यहाँ से। दिवाली की रात रिया अपने ऑफिस के basement में बंद हो जाती है। उसे समीर के रूप में मदद मिलती है जो वहाँ एक सुरक्षा गार्ड के रूप में काम करता है, लेकिन जल्द ही उसे पता चलता है कि समीर उसकी मदद करने के लिए नहीं है। तो गाइस ये जानने के लिए कि समीर उसके साथ क्या करता है और उसकी मदद करता है या नहीं करता है, तो ये सब अच्छे से जानने के लिए गाइस आप मूवी देखिए और मूवी का आनंद लीजिए। तो गाइस चलिए अब हम बात कर लेते हैं यहाँ पे इस मूवी के साउंड ट्रैक के बारे में। तो गाइस अगर हम बात करें यहाँ पे इस मूवी के साउंड ट्रैक की, तो गाइस इस मूवी के अंदर टोटल 4 सॉन्ग्स हैं। तो गाइस इस मूवी के अंदर जो पहला सॉन्ग है वो है Tu Hai Gajab Soniye और दूसरा सॉन्ग है udne laga, और गाइस तीसरा सॉन्ग है रहमो करम, और गाइस जो चौथा और आखिरी सॉन्ग है इस मूवी का वो है रूह कैद है। तो गाइस आप मूवी के सॉन्ग सुनिए, काफ़ी अच्छे सॉन्ग्स हैं इस मूवी के। तो गाइस चलिए अब हम बात कर लेते हैं यहाँ पे इस मूवी की आईएमडीबी रेटिंग के बारे में। तो गाइस अगर हम बात करें इस मूवी की आईएमडीबी रेटिंग की, तो गाइस इस मूवी को आईएमडीबी पर मिले हैं 10 में से 4.8 की रेटिंग, जिससे कि आप खुद अंदाज़ा लगा सकते हैं कि मूवी की story कैसी होगी। तो गाइस मैं आपको यहाँ पे एक बात बता दूँ कि मूवी को जो आईएमडीबी रेटिंग मिली है वो इतनी ख़राब नहीं है और ना ही इतनी अच्छी है, मीडियम में है ये रेटिंग। तो गाइस आप इससे खुद अंदाज़ा लगा सकते हैं कि मूवी की story कैसी है। तो गाइस अच्छे से मूवी की story को जानने के लिए गाइस आप मूवी देखिए और मूवी का आनंद लीजिए। और गाइस मूवी के सॉन्ग सुनिए, सॉन्ग्स काफ़ी अच्छे हैं और सॉन्ग्स का आनंद लीजिए। तो गाइस चलिए आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, वीडियो को लाइक कीजिए और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए। हे गाइस आप सभी का स्वागत है मेरे यूट्यूब चैनल Thunder Reviews में। तो गाइस आज यहाँ पे हम बात करने वाले हैं four pillars of basement movie के बारे में। तो गाइस मैं आपको यहाँ पे मूवी का रिव्यू दूंगा। और गाइस मूवी का रिव्यू स्टार्ट करने से पहले मैं आपको एक चीज़ बता दूं कि मैं यहाँ पे पूरी मूवी अपलोड नहीं कर पाऊंगा यूट्यूब कम्युनिटी गाइडलाइंस की वजह से। तो गाइस चलिए स्टार्ट करते हैं मूवी के बारे में। मैं आपको देता हूँ मूवी का रिव्यू और बताता हूँ इस मूवी के बारे में कि इस मूवी को डायरेक्ट किसने किया है, प्रोड्यूस किसने किया है और थोड़ी सी इस मूवी की story के बारे में। तो गाइस इस मूवी को डायरेक्ट किया है गिरीश नाइक के ने और गाइस इस मूवी को लिखा गया है राजन सफारी के द्वारा। तो गाइस चलिए अब हम बात कर लेते हैं यहाँ पे इस मूवी के प्रोड्यूसर्स की। तो गाइस इस मूवी के जो प्रोड्यूसर्स हैं वो हैं गौतम बफाना और प्रवीण चूड़ासमा। तो गाइस चलिए अब हम बात कर लेते हैं यहाँ पे इस मूवी के स्टारिंग रोल के बारे में। तो गाइस इस मूवी के स्टारिंग रोल में आपको देखने के लिए मिलेंगे Dillzan Wadia, Bruna Abdullah और आलिया सिंह और सवर अली और जाकिर हुसैन। तो गाइस चलिए अब हम बात कर लेते हैं यहाँ पे इस मूवी की सिनेमेटोग्राफी के बारे में। तो गाइस इस मूवी की जो सिनेमेटोग्राफी की है वो की है अरविंद सिंह फुनवार ने। और गाइस इस मूवी को एडिट किया गया है विनोद प्रजापति के द्वारा। तो गाइस अगर हम बात करें यहाँ पे इस मूवी के म्यूजिक की, तो गाइस इस मूवी के अंदर जो म्यूजिक दिया है वो दिया है मुदासिर अली ने और अनुराग मोहन ने। तो गाइस चलिए अब हम बात कर लेते हैं यहाँ पे इस मूवी के प्रोडक्शन कंपनीज की। तो गाइस इस मूवी की जो प्रोडक्शन कंपनीज हैं वो है कोरा प्रोडक्शंस और प्रवीण चूड़ासमा फिल्म्स और फेयरडील स्टूडियोज। तो गाइस चलिए अब हम बात कर लेते हैं यहाँ पे इस मूवी की रिलीजिंग डेट की। तो गाइस ये मूवी रिलीज हुई है 6 नवंबर 2015 को और मूवी का टोटल रनिंग टाइम है 116 मिनट का। और गाइस ये इंडिया की हिंदी लैंग्वेज की मूवी है। तो गाइस चलिए अब हम बात कर लेते हैं यहाँ पे इस मूवी के बॉक्स ऑफिस पे कमाई की। तो गाइस इस मूवी ने जो बॉक्स ऑफिस पे कमाई की है वो की है 0.15 करोड़ रुपए। तो गाइस चलिए अब हम यहाँ पे बात कर लेते हैं थोड़ी सी इस मूवी की story के बारे में। तो गाइस मूवी की story स्टार्ट होती है यहाँ से। दिवाली की रात रिया अपने ऑफिस के basement में बंद हो जाती है। उसे समीर के रूप में मदद मिलती है जो वहाँ एक सुरक्षा गार्ड के रूप में काम करता है, लेकिन जल्द ही उसे पता चलता है कि समीर उसकी मदद करने के लिए नहीं है। तो गाइस ये जानने के लिए कि समीर उसके साथ क्या करता है और उसकी मदद करता है या नहीं करता है, तो ये सब अच्छे से जानने के लिए गाइस आप मूवी देखिए और मूवी का आनंद लीजिए। तो गाइस चलिए अब हम बात कर लेते हैं यहाँ पे इस मूवी के साउंड ट्रैक के बारे में। तो गाइस अगर हम बात करें यहाँ पे इस मूवी के साउंड ट्रैक की, तो गाइस इस मूवी के अंदर टोटल 4 सॉन्ग्स हैं। तो गाइस इस मूवी के अंदर जो पहला सॉन्ग है वो है Tu Hai Gajab Soniye और दूसरा सॉन्ग है udne laga, और गाइस तीसरा सॉन्ग है रहमो करम, और गाइस जो चौथा और आखिरी सॉन्ग है इस मूवी का वो है रूह कैद है। तो गाइस आप मूवी के सॉन्ग सुनिए, काफ़ी अच्छे सॉन्ग्स हैं इस मूवी के। तो गाइस चलिए अब हम बात कर लेते हैं यहाँ पे इस मूवी की आईएमडीबी रेटिंग के बारे में। तो गाइस अगर हम बात करें इस मूवी की आईएमडीबी रेटिंग की, तो गाइस इस मूवी को आईएमडीबी पर मिले हैं 10 में से 4.8 की रेटिंग, जिससे कि आप खुद अंदाज़ा लगा सकते हैं कि मूवी की story कैसी होगी। तो गाइस मैं आपको यहाँ पे एक बात बता दूँ कि मूवी को जो आईएमडीबी रेटिंग मिली है वो इतनी ख़राब नहीं है और ना ही इतनी अच्छी है, मीडियम में है ये रेटिंग। तो गाइस आप इससे खुद अंदाज़ा लगा सकते हैं कि मूवी की story कैसी है। तो गाइस अच्छे से मूवी की story को जानने के लिए गाइस आप मूवी देखिए और मूवी का आनंद लीजिए। और गाइस मूवी के सॉन्ग सुनिए, सॉन्ग्स काफ़ी अच्छे हैं और सॉन्ग्स का आनंद लीजिए। तो गाइस चलिए आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, वीडियो को लाइक कीजिए और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए। हे गाइस आप सभी का स्वागत है मेरे यूट्यूब चैनल Thunder Reviews में। तो गाइस आज यहाँ पे हम बात करने वाले हैं four pillars of basement movie के बारे में। तो गाइस मैं आपको यहाँ पे मूवी का रिव्यू दूंगा। और गाइस मूवी का रिव्यू स्टार्ट करने से पहले मैं आपको एक चीज़ बता दूं कि मैं यहाँ पे पूरी मूवी अपलोड नहीं कर पाऊंगा यूट्यूब कम्युनिटी गाइडलाइंस की वजह से। तो गाइस चलिए स्टार्ट करते हैं मूवी के बारे में। मैं आपको देता हूँ मूवी का रिव्यू और बताता हूँ इस मूवी के बारे में कि इस मूवी को डायरेक्ट किसने किया है, प्रोड्यूस किसने किया है और थोड़ी सी इस मूवी की story के बारे में। तो गाइस इस मूवी को डायरेक्ट किया है गिरीश नाइक के ने और गाइस इस मूवी को लिखा गया है राजन सफारी के द्वारा। तो गाइस चलिए अब हम बात कर लेते हैं यहाँ पे इस मूवी के प्रोड्यूसर्स की। तो गाइस इस मूवी के जो प्रोड्यूसर्स हैं वो हैं गौतम बफाना और प्रवीण चूड़ासमा। तो गाइस चलिए अब हम बात कर लेते हैं यहाँ पे इस मूवी के स्टारिंग रोल के बारे में। तो गाइस इस मूवी के स्टारिंग रोल में आपको देखने के लिए मिलेंगे Dillzan Wadia, Bruna Abdullah और आलिया सिंह और सवर अली और जाकिर हुसैन। तो गाइस चलिए अब हम बात कर लेते हैं यहाँ पे इस मूवी की सिनेमेटोग्राफी के बारे में। तो गाइस इस मूवी की जो सिनेमेटोग्राफी की है वो की है अरविंद सिंह फुनवार ने। और गाइस इस मूवी को एडिट किया गया है विनोद प्रजापति के द्वारा। तो गाइस अगर हम बात करें यहाँ पे इस मूवी के म्यूजिक की, तो गाइस इस मूवी के अंदर जो म्यूजिक दिया है वो दिया है मुदासिर अली ने और अनुराग मोहन ने। तो गाइस चलिए अब हम बात कर लेते हैं यहाँ पे इस मूवी के प्रोडक्शन कंपनीज की। तो गाइस इस मूवी की जो प्रोडक्शन कंपनीज हैं वो है कोरा प्रोडक्शंस और प्रवीण चूड़ासमा फिल्म्स और फेयरडील स्टूडियोज। तो गाइस चलिए अब हम बात कर लेते हैं यहाँ पे इस मूवी की रिलीजिंग डेट की। तो गाइस ये मूवी रिलीज हुई है 6 नवंबर 2015 को और मूवी का टोटल रनिंग टाइम है 116 मिनट का। और गाइस ये इंडिया की हिंदी लैंग्वेज की मूवी है। तो गाइस चलिए अब हम बात कर लेते हैं यहाँ पे इस मूवी के बॉक्स ऑफिस पे कमाई की। तो गाइस इस मूवी ने जो बॉक्स ऑफिस पे कमाई की है वो की है 0.15 करोड़ रुपए। तो गाइस चलिए अब हम यहाँ पे बात कर लेते हैं थोड़ी सी इस मूवी की story के बारे में। तो गाइस मूवी की story स्टार्ट होती है यहाँ से। दिवाली की रात रिया अपने ऑफिस के basement में बंद हो जाती है। उसे समीर के रूप में मदद मिलती है जो वहाँ एक सुरक्षा गार्ड के रूप में काम करता है, लेकिन जल्द ही उसे पता चलता है कि समीर उसकी मदद करने के लिए नहीं है। तो गाइस ये जानने के लिए कि समीर उसके साथ क्या करता है और उसकी मदद करता है या नहीं करता है, तो ये सब अच्छे से जानने के लिए गाइस आप मूवी देखिए और मूवी का आनंद लीजिए। तो गाइस चलिए अब हम बात कर लेते हैं यहाँ पे इस मूवी के साउंड ट्रैक के बारे में। तो गाइस अगर हम बात करें यहाँ पे इस मूवी के साउंड ट्रैक की, तो गाइस इस मूवी के अंदर टोटल 4 सॉन्ग्स हैं। तो गाइस इस मूवी के अंदर जो पहला सॉन्ग है वो है Tu Hai Gajab Soniye और दूसरा सॉन्ग है udne laga, और गाइस तीसरा सॉन्ग है रहमो करम, और गाइस जो चौथा और आखिरी सॉन्ग है इस मूवी का वो है रूह कैद है। तो गाइस आप मूवी के सॉन्ग सुनिए, काफ़ी अच्छे सॉन्ग्स हैं इस मूवी के। तो गाइस चलिए अब हम बात कर लेते हैं यहाँ पे इस मूवी की आईएमडीबी रेटिंग के बारे में। तो गाइस अगर हम बात करें इस मूवी की आईएमडीबी रेटिंग की, तो गाइस इस मूवी को आईएमडीबी पर मिले हैं 10 में से 4.8 की रेटिंग, जिससे कि आप खुद अंदाज़ा लगा सकते हैं कि मूवी की story कैसी होगी। तो गाइस मैं आपको यहाँ पे एक बात बता दूँ कि मूवी को जो आईएमडीबी रेटिंग मिली है वो इतनी ख़राब नहीं है और ना ही इतनी अच्छी है, मीडियम में है ये रेटिंग। तो गाइस आप इससे खुद अंदाज़ा लगा सकते हैं कि मूवी की story कैसी है। तो गाइस अच्छे से मूवी की story को जानने के लिए गाइस आप मूवी देखिए और मूवी का आनंद लीजिए। और गाइस मूवी के सॉन्ग सुनिए, सॉन्ग्स काफ़ी अच्छे हैं और सॉन्ग्स का आनंद लीजिए। तो गाइस चलिए आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, वीडियो को लाइक कीजिए और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए। हे गाइस, आप सभी का स्वागत है मेरे यूट्यूब चैनल Thunder Reviews में। तो गाइस आज यहाँ पे हम बात करने वाले हैं four pillars of basement movie के बारे में। तो गाइस मैं आपको यहाँ पे मूवी का रिव्यू दूंगा और गाइस मूवी का रिव्यू स्टार्ट करने से पहले मैं आपको एक चीज़ बता दूं कि मैं यहाँ पे पूरी मूवी अपलोड नहीं कर पाऊंगा यूट्यूब कम्युनिटी गाइडलाइंस की वजह से। तो गाइस चलिए स्टार्ट करते हैं मूवी के बारे में। मैं आपको देता हूँ मूवी का रिव्यू और बताता हूँ इस मूवी के बारे में कि इस मूवी को डायरेक्ट किसने किया है, प्रोड्यूस किसने किया है और थोड़ी सी इस मूवी की story के बारे में। तो गाइस इस मूवी को डायरेक्ट किया है गिरीश नाइक के ने और गाइस इस मूवी को लिखा गया है राजन सफारी के द्वारा। तो गाइस चलिए अब हम बात कर लेते हैं यहाँ पे इस मूवी के प्रोड्यूसर्स की। तो गाइस इस मूवी के जो प्रोड्यूसर्स हैं वो हैं गौतम बफाना और प्रवीण चूड़ासमा। तो गाइस चलिए अब हम बात कर लेते हैं यहाँ पे इस मूवी के स्टारिंग रोल के बारे में। तो गाइस इस मूवी के स्टारिंग रोल में आपको देखने के लिए मिलेंगे Dillzan Wadia, Bruna Abdullah और आलिया सिंह और सवर अली और जाकिर हुसैन। तो गाइस चलिए अब हम बात कर लेते हैं यहाँ पे इस मूवी की सिनेमेटोग्राफी के बारे में। तो गाइस इस मूवी की जो सिनेमेटोग्राफी की है वो की है अरविंद सिंह फुनवार ने और गाइस इस मूवी को एडिट किया गया है विनोद प्रजापति के द्वारा। तो गाइस अगर हम बात करें यहाँ पे इस मूवी के म्यूजिक की, तो गाइस इस मूवी के अंदर जो म्यूजिक दिया है वो दिया है मुदासिर अली ने और अनुराग मोहन ने। तो गाइस चलिए अब हम बात कर लेते हैं यहाँ पे इस मूवी के प्रोडक्शन कंपनीज की। तो गाइस इस मूवी की जो प्रोडक्शन कंपनीज हैं वो है कोरा प्रोडक्शंस और प्रवीण चूड़ासमा फिल्म्स और फेयर डील स्टूडियोज। तो गाइस चलिए अब हम बात कर लेते हैं यहाँ पे इस मूवी की रिलीजिंग डेट की। तो गाइस ये मूवी रिलीज हुई है 6 नवंबर 2015 को और मूवी का टोटल रनिंग टाइम है 116 मिनट का। और गाइस ये इंडिया की हिंदी लैंग्वेज की मूवी है। तो गाइस चलिए अब हम बात कर लेते हैं यहाँ पे इस मूवी के बॉक्स ऑफिस पे कमाई की। तो गाइस इस मूवी ने जो बॉक्स ऑफिस पे कमाई की है वो की है 0.15 करोड़ रुपए। तो गाइस चलिए अब हम यहाँ पे बात कर लेते हैं थोड़ी सी इस मूवी की story के बारे में। तो गाइस मूवी की story स्टार्ट होती है यहाँ से। दिवाली की रात रिया अपने ऑफिस के basement में बंद हो जाती है। उसे समीर के रूप में मदद मिलती है जो वहाँ एक सुरक्षा गार्ड के रूप में काम करता है, लेकिन जल्द ही उसे पता चलता है कि समीर उसकी मदद करने के लिए नहीं है। तो गाइस ये जानने के लिए कि समीर उसके साथ क्या करता है और उसकी मदद करता है या नहीं करता है, तो ये सब अच्छे से जानने के लिए गाइस आप मूवी देखिए और मूवी का आनंद लीजिए। तो गाइस चलिए अब हम बात कर लेते हैं यहाँ पे इस मूवी के साउंड ट्रैक के बारे में। तो गाइस अगर हम बात करें यहाँ पे इस मूवी के साउंड ट्रैक की, तो गाइस इस मूवी के अंदर टोटल 4 सॉन्ग्स हैं। तो गाइस इस मूवी के अंदर जो पहला सॉन्ग है वो है Tu Hai Gajab Soniye और दूसरा सॉन्ग है udne laga, और गाइस तीसरा सॉन्ग है रहमो करम, और गाइस जो चौथा और आखिरी सॉन्ग है इस मूवी का वो है रूह कैद है। तो गाइस आप मूवी के सॉन्ग सुनिए, काफ़ी अच्छे सॉन्ग्स हैं इस मूवी के। तो गाइस चलिए अब हम बात कर लेते हैं यहाँ पे इस मूवी की आईएमडीबी रेटिंग के बारे में। तो गाइस अगर हम बात करें इस मूवी की आईएमडीबी रेटिंग की, तो गाइस इस मूवी को आईएमडीबी पर मिले हैं 10 में से 4.8 की रेटिंग, जिससे कि आप खुद अंदाज़ा लगा सकते हैं कि मूवी की story कैसी होगी। तो गाइस मैं आपको यहाँ पे एक बात बता दूँ कि मूवी को जो आईएमडीबी रेटिंग मिली है वो इतनी ख़राब नहीं है और ना ही इतनी अच्छी है, मीडियम में है ये रेटिंग। तो गाइस आप इससे खुद अंदाज़ा लगा सकते हैं कि मूवी की story कैसी है। तो गाइस अच्छे से मूवी की story को जानने के लिए गाइस आप मूवी देखिए और मूवी का आनंद लीजिए। और गाइस मूवी के सॉन्ग सुनिए, सॉन्ग्स काफ़ी अच्छे हैं और सॉन्ग्स का आनंद लीजिए। तो गाइस चलिए आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, वीडियो को लाइक कीजिए और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए। हे गाइस आप सभी का स्वागत है मेरे यूट्यूब चैनल Thunder Reviews में। तो गाइस आज यहाँ पे हम बात करने वाले हैं four pillars of basement movie के बारे में। तो गाइस मैं आपको यहाँ पे मूवी का रिव्यू दूंगा। और गाइस मूवी का रिव्यू स्टार्ट करने से पहले मैं आपको एक चीज़ बता दूं कि मैं यहाँ पे पूरी मूवी अपलोड नहीं कर पाऊंगा यूट्यूब कम्युनिटी गाइडलाइंस की वजह से। तो गाइस चलिए स्टार्ट करते हैं मूवी के बारे में। मैं आपको देता हूँ मूवी का रिव्यू और बताता हूँ इस मूवी के बारे में कि इस मूवी को डायरेक्ट किसने किया है, प्रोड्यूस किसने किया है और थोड़ी सी इस मूवी की story के बारे में। तो गाइस इस मूवी को डायरेक्ट किया है गिरीश नाइक के ने और गाइस इस मूवी को लिखा गया है राजन सफारी के द्वारा। तो गाइस चलिए अब हम बात कर लेते हैं यहाँ पे इस मूवी के प्रोड्यूसर्स की। तो गाइस इस मूवी के जो प्रोड्यूसर्स हैं वो हैं गौतम बफाना और प्रवीण चूड़ासमा। तो गाइस चलिए अब हम बात कर लेते हैं यहाँ पे इस मूवी के स्टारिंग रोल के बारे में। तो गाइस इस मूवी के स्टारिंग रोल में आपको देखने के लिए मिलेंगे Dillzan Wadia, Bruna Abdullah और आलिया सिंह और सवर अली और जाकिर हुसैन। तो गाइस चलिए अब हम बात कर लेते हैं यहाँ पे इस मूवी की सिनेमेटोग्राफी के बारे में। तो गाइस इस मूवी की जो सिनेमेटोग्राफी की है वो की है अरविंद सिंह फुनवार ने। और गाइस इस मूवी को एडिट किया गया है विनोद प्रजापति के द्वारा। तो गाइस अगर हम बात करें यहाँ पे इस मूवी के म्यूजिक की, तो गाइस इस मूवी के अंदर जो म्यूजिक दिया है वो दिया है मुदासिर अली ने और अनुराग मोहन ने। तो गाइस चलिए अब हम बात कर लेते हैं यहाँ पे इस मूवी की प्रोडक्शन कंपनीज की। तो गाइस इस मूवी की जो प्रोडक्शन कंपनीज हैं वो है कोरा प्रोडक्शंस और प्रवीण चूड़ासमा फिल्म्स और फेयरडील स्टूडियोज। तो गाइस चलिए अब हम बात कर लेते हैं यहाँ पे इस मूवी की रिलीजिंग डेट की। तो गाइस ये मूवी रिलीज हुई है 6 नवंबर 2015 को और मूवी का टोटल रनिंग टाइम है 116 मिनट का। और गाइस ये इंडिया की हिंदी लैंग्वेज की मूवी है। तो गाइस चलिए अब हम बात कर लेते हैं यहाँ पे इस मूवी के बॉक्स ऑफिस पे कमाई की। तो गाइस इस मूवी ने जो बॉक्स ऑफिस पे कमाई की है वो की है 0.15 करोड़ रुपए। तो गाइस चलिए अब हम यहाँ पे बात कर लेते हैं थोड़ी सी इस मूवी की story के बारे में। तो गाइस मूवी की story स्टार्ट होती है यहाँ से। दिवाली की रात रिया अपने ऑफिस के basement में बंद हो जाती है। उसे समीर के रूप में मदद मिलती है जो वहाँ एक सुरक्षा गार्ड के रूप में काम करता है, लेकिन जल्द ही उसे पता चलता है कि समीर उसकी मदद करने के लिए नहीं है। तो गाइस ये जानने के लिए कि समीर उसके साथ क्या करता है और उसकी मदद करता है या नहीं करता है, तो ये सब अच्छे से जानने के लिए गाइस आप मूवी देखिए और मूवी का आनंद लीजिए। तो गाइस चलिए अब हम बात कर लेते हैं यहाँ पे इस मूवी के साउंड ट्रैक के बारे में। तो गाइस अगर हम बात करें यहाँ पे इस मूवी के साउंड ट्रैक की, तो गाइस इस मूवी के अंदर टोटल 4 सॉन्ग्स हैं। तो गाइस इस मूवी के अंदर जो पहला सॉन्ग है वो है Tu Hai Gajab Soniye और दूसरा सॉन्ग है udne laga, और गाइस तीसरा सॉन्ग है रहमो करम, और गाइस जो चौथा और आखिरी सॉन्ग है इस मूवी का वो है रूह कैद है। तो गाइस आप मूवी के सॉन्ग सुनिए, काफ़ी अच्छे सॉन्ग्स हैं इस मूवी के। तो गाइस चलिए अब हम बात कर लेते हैं यहाँ पे इस मूवी की आईएमडीबी रेटिंग के बारे में। तो गाइस अगर हम बात करें इस मूवी की आईएमडीबी रेटिंग की, तो गाइस इस मूवी को आईएमडीबी पर मिले हैं 10 में से 4.8 की रेटिंग, जिससे कि आप खुद अंदाज़ा लगा सकते हैं कि मूवी की story कैसी होगी। तो गाइस मैं आपको यहाँ पे एक बात बता दूँ कि मूवी को जो आईएमडीबी रेटिंग मिली है वो इतनी ख़राब नहीं है और ना ही इतनी अच्छी है, मीडियम में है ये रेटिंग। तो गाइस आप इससे खुद अंदाज़ा लगा सकते हैं कि मूवी की story कैसी है। तो गाइस अच्छे से मूवी की story को जानने के लिए गाइस आप मूवी देखिए और मूवी का आनंद लीजिए। और गाइस मूवी के सॉन्ग सुनिए, सॉन्ग्स काफ़ी अच्छे हैं और सॉन्ग्स का आनंद लीजिए। तो गाइस चलिए आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, वीडियो को लाइक कीजिए और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए। हे गाइस, आप सभी का स्वागत है मेरे यूट्यूब चैनल Thunder Reviews में। तो गाइस आज यहाँ पे हम बात करने वाले हैं four pillars of basement movie के बारे में। तो गाइस मैं आपको यहाँ पे मूवी का रिव्यू दूंगा और गाइस मूवी का रिव्यू स्टार्ट करने से पहले मैं आपको एक चीज़ बता दूं कि मैं यहाँ पे पूरी मूवी अपलोड नहीं कर पाऊंगा यूट्यूब कम्युनिटी गाइडलाइंस की वजह से। तो गाइस चलिए स्टार्ट करते हैं मूवी के बारे में। मैं आपको देता हूँ मूवी का रिव्यू और बताता हूँ इस मूवी के बारे में कि इस मूवी को डायरेक्ट किसने किया है, प्रोड्यूस किसने किया है और थोड़ी सी इस मूवी की story के बारे में। तो गाइस इस मूवी को डायरेक्ट किया है गिरीश नाइक के ने और गाइस इस मूवी को लिखा गया है राजन सफारी के द्वारा। तो गाइस चलिए अब हम बात कर लेते हैं यहाँ पे इस मूवी के प्रोड्यूसर्स की। तो गाइस इस मूवी के जो प्रोड्यूसर्स हैं वो हैं गौतम बफाना और प्रवीण चूड़ासमा। तो गाइस चलिए अब हम बात कर लेते हैं यहाँ पे इस मूवी के स्टारिंग रोल के बारे में। तो गाइस इस मूवी के स्टारिंग रोल में आपको देखने के लिए मिलेंगे Dillzan Wadia, Bruna Abdullah और आलिया सिंह और सवर अली और जाकिर हुसैन। तो गाइस चलिए अब हम बात कर लेते हैं यहाँ पे इस मूवी की सिनेमेटोग्राफी के बारे में। तो गाइस इस मूवी की जो सिनेमेटोग्राफी की है वो की है अरविंद सिंह फुनवार ने और गाइस इस मूवी को एडिट किया गया है विनोद प्रजापति के द्वारा। तो गाइस अगर हम बात करें यहाँ पे इस मूवी के म्यूजिक की, तो गाइस इस मूवी के अंदर जो म्यूजिक दिया है वो दिया है मुदासिर अली ने और अनुराग मोहन ने। तो गाइस चलिए अब हम बात कर लेते हैं यहाँ पे इस मूवी के प्रोडक्शन कंपनीज की। तो गाइस इस मूवी की जो प्रोडक्शन कंपनीज हैं वो है कोरा प्रोडक्शंस और प्रवीण चूड़ासमा फिल्म्स और फेयरडील स्टूडियोज। तो गाइस चलिए अब हम बात कर लेते हैं यहाँ पे इस मूवी की रिलीजिंग डेट की। तो गाइस ये मूवी रिलीज हुई है 6 नवंबर 2015 को और मूवी का टोटल रनिंग टाइम है 116 मिनट का। और गाइस ये इंडिया की हिंदी लैंग्वेज की मूवी है। तो गाइस चलिए अब हम बात कर लेते हैं यहाँ पे इस मूवी के बॉक्स ऑफिस पे कमाई की। तो गाइस इस मूवी ने जो बॉक्स ऑफिस पे कमाई की है वो की है 0.15 करोड़ रुपए। तो गाइस चलिए अब हम यहाँ पे बात कर लेते हैं थोड़ी सी इस मूवी की story के बारे में। तो गाइस मूवी की story स्टार्ट होती है यहाँ से। दिवाली की रात रिया अपने ऑफिस के basement में बंद हो जाती है। उसे समीर के रूप में मदद मिलती है जो वहाँ एक सुरक्षा गार्ड के रूप में काम करता है, लेकिन जल्द ही उसे पता चलता है कि समीर उसकी मदद करने के लिए नहीं है। तो गाइस ये जानने के लिए कि समीर उसके साथ क्या करता है और उसकी मदद करता है या नहीं करता है, तो ये सब अच्छे से जानने के लिए गाइस आप मूवी देखिए और मूवी का आनंद लीजिए। तो गाइस चलिए अब हम बात कर लेते हैं यहाँ पे इस मूवी के साउंड ट्रैक के बारे में। तो गाइस अगर हम बात करें यहाँ पे इस मूवी के साउंड ट्रैक की, तो गाइस इस मूवी के अंदर टोटल 4 सॉन्ग्स हैं। तो गाइस इस मूवी के अंदर जो पहला सॉन्ग है वो है Tu Hai Gajab Soniye और दूसरा सॉन्ग है udne laga, और गाइस तीसरा सॉन्ग है रहमो करम, और गाइस जो चौथा और आखिरी सॉन्ग है इस मूवी का वो है रूह कैद है। तो गाइस आप मूवी के सॉन्ग सुनिए, काफ़ी अच्छे सॉन्ग्स हैं इस मूवी के। तो गाइस चलिए अब हम बात कर लेते हैं यहाँ पे इस मूवी की आईएमडीबी रेटिंग के बारे में। तो गाइस अगर हम बात करें इस मूवी की आईएमडीबी रेटिंग की, तो गाइस इस मूवी को आईएमडीबी पर मिले हैं 10 में से 4.8 की रेटिंग, जिससे कि आप खुद अंदाज़ा लगा सकते हैं कि मूवी की story कैसी होगी। तो गाइस मैं आपको यहाँ पे एक बात बता दूँ कि मूवी को जो आईएमडीबी रेटिंग मिली है वो इतनी ख़राब नहीं है और ना ही इतनी अच्छी है, मीडियम में है ये रेटिंग। तो गाइस आप इससे खुद अंदाज़ा लगा सकते हैं कि मूवी की story कैसी है। तो गाइस अच्छे से मूवी की story को जानने के लिए गाइस आप मूवी देखिए और मूवी का आनंद लीजिए। और गाइस मूवी के सॉन्ग सुनिए, सॉन्ग्स काफ़ी अच्छे हैं और सॉन्ग्स का आनंद लीजिए। तो गाइस चलिए आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, वीडियो को लाइक कीजिए और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए। हे गाइस आप सभी का स्वागत है मेरे यूट्यूब चैनल Thunder Reviews में। तो गाइस आज यहाँ पे हम बात करने वाले हैं four pillars of basement movie के बारे में। तो गाइस मैं आपको यहाँ पे मूवी का रिव्यू दूंगा और गाइस मूवी का रिव्यू स्टार्ट करने से पहले मैं आपको एक चीज़ बता दूं कि मैं यहाँ पे पूरी मूवी अपलोड नहीं कर पाऊंगा यूट्यूब कम्युनिटी गाइडलाइंस की वजह से। तो गाइस चलिए स्टार्ट करते हैं मूवी के बारे में। मैं आपको देता हूँ मूवी का रिव्यू और बताता हूँ इस मूवी के बारे में कि इस मूवी को डायरेक्ट किसने किया है, प्रोड्यूस किसने किया है और थोड़ी सी इस मूवी की story के बारे में। तो गाइस इस मूवी को डायरेक्ट किया है गिरीश नाइक के ने और गाइस इस मूवी को लिखा गया है राजन सफारी के द्वारा। तो गाइस चलिए अब हम बात कर लेते हैं यहाँ पे इस मूवी के प्रोड्यूसर्स की। तो गाइस इस मूवी के जो प्रोड्यूसर्स हैं वो हैं गौतम बफाना और प्रवीण चूड़ासमा। तो गाइस चलिए अब हम बात कर लेते हैं यहाँ पे इस मूवी के स्टारिंग रोल के बारे में। तो गाइस इस मूवी के स्टारिंग रोल में आपको देखने के लिए मिलेंगे Dillzan Wadia, Bruna Abdullah और आलिया सिंह और सवर अली और जाकिर हुसैन। तो गाइस चलिए अब हम बात कर लेते हैं यहाँ पे इस मूवी की सिनेमेटोग्राफी के बारे में। तो गाइस इस मूवी की जो सिनेमेटोग्राफी की है वो की है अरविंद सिंह फुनवार ने और गाइस इस मूवी को एडिट किया गया है विनोद प्रजापति के द्वारा। तो गाइस अगर हम बात करें यहाँ पे इस मूवी के म्यूजिक की, तो गाइस इस मूवी के अंदर जो म्यूजिक दिया है वो दिया है मुदासिर अली ने और अनुराग मोहन ने। तो गाइस चलिए अब हम बात कर लेते हैं यहाँ पे इस मूवी के प्रोडक्शन कंपनीज की। तो गाइस इस मूवी की जो प्रोडक्शन कंपनीज हैं वो है कोरा प्रोडक्शंस और प्रवीण चूड़ासमा फिल्म्स और फेयरडील स्टूडियोज। तो गाइस चलिए अब हम बात कर लेते हैं यहाँ पे इस मूवी की रिलीजिंग डेट की। तो गाइस ये मूवी रिलीज हुई है 6 नवंबर 2015 को और मूवी का टोटल रनिंग टाइम है 116 मिनट का। और गाइस ये इंडिया की हिंदी लैंग्वेज की मूवी है। तो गाइस चलिए अब हम बात कर लेते हैं यहाँ पे इस मूवी के बॉक्स ऑफिस पे कमाई की। तो गाइस इस मूवी ने जो बॉक्स ऑफिस पे कमाई की है वो की है 0.15 करोड़ रुपए। तो गाइस चलिए अब हम यहाँ पे बात कर लेते हैं थोड़ी सी इस मूवी की story के बारे में। तो गाइस मूवी की story स्टार्ट होती है यहाँ से। दिवाली की रात रिया अपने ऑफिस के basement में बंद हो जाती है। उसे समीर के रूप में मदद मिलती है जो वहाँ एक सुरक्षा गार्ड के रूप में काम करता है, लेकिन जल्द ही उसे पता चलता है कि समीर उसकी मदद करने के लिए नहीं है। तो गाइस ये जानने के लिए कि समीर उसके साथ क्या करता है और उसकी मदद करता है या नहीं करता है, तो ये सब अच्छे से जानने के लिए गाइस आप मूवी देखिए और मूवी का आनंद लीजिए। तो गाइस चलिए अब हम बात कर लेते हैं यहाँ पे इस मूवी के साउंड ट्रैक के बारे में। तो गाइस अगर हम बात करें यहाँ पे इस मूवी के साउंड ट्रैक की, तो गाइस इस मूवी के अंदर टोटल 4 सॉन्ग्स हैं। तो गाइस इस मूवी के अंदर जो पहला सॉन्ग है वो है Tu Hai Gajab Soniye और दूसरा सॉन्ग है udne laga, और गाइस तीसरा सॉन्ग है रहमो करम, और गाइस जो चौथा और आखिरी सॉन्ग है इस मूवी का वो है रूह कैद है। तो गाइस आप मूवी के सॉन्ग सुनिए, काफ़ी अच्छे सॉन्ग्स हैं इस मूवी के। तो गाइस चलिए अब हम बात कर लेते हैं यहाँ पे इस मूवी की आईएमडीबी रेटिंग के बारे में। तो गाइस अगर हम बात करें इस मूवी की आईएमडीबी रेटिंग की, तो गाइस इस मूवी को आईएमडीबी पर मिले हैं 10 में से 4.8 की रेटिंग, जिससे कि आप खुद अंदाज़ा लगा सकते हैं कि मूवी की story कैसी होगी। तो गाइस मैं आपको यहाँ पे एक बात बता दूँ कि मूवी को जो आईएमडीबी रेटिंग मिली है वो इतनी ख़राब नहीं है और ना ही इतनी अच्छी है, मीडियम में है ये रेटिंग। तो गाइस आप इससे खुद अंदाज़ा लगा सकते हैं कि मूवी की story कैसी है। तो गाइस अच्छे से मूवी की story को जानने के लिए गाइस आप मूवी देखिए और मूवी का आनंद लीजिए। और गाइस मूवी के सॉन्ग सुनिए, सॉन्ग्स काफ़ी अच्छे हैं और सॉन्ग्स का आनंद लीजिए। तो गाइस चलिए आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, वीडियो को लाइक कीजिए और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए। हे गाइस आप सभी का स्वागत है मेरे यूट्यूब चैनल Thunder Reviews में। तो गाइस आज यहाँ पे हम बात करने वाले हैं four pillars of basement movie के बारे में। तो गाइस मैं आपको यहाँ पे मूवी का रिव्यू दूंगा। और गाइस मूवी का रिव्यू स्टार्ट करने से पहले मैं आपको एक चीज़ बता दूं कि मैं यहाँ पे पूरी मूवी अपलोड नहीं कर पाऊंगा यूट्यूब कम्युनिटी गाइडलाइंस की वजह से। तो गाइस चलिए स्टार्ट करते हैं मूवी के बारे में। मैं आपको देता हूँ मूवी का रिव्यू और बताता हूँ इस मूवी के बारे में कि इस मूवी को डायरेक्ट किसने किया है, प्रोड्यूस किसने किया है और थोड़ी सी इस मूवी की story के बारे में। तो गाइस इस मूवी को डायरेक्ट किया है गिरीश नाइक के ने और गाइस इस मूवी को लिखा गया है राजन सफारी के द्वारा। तो गाइस चलिए अब हम बात कर लेते हैं यहाँ पे इस मूवी के प्रोड्यूसर्स की। तो गाइस इस मूवी के जो प्रोड्यूसर्स हैं वो हैं गौतम बफाना और प्रवीण चूड़ासमा। तो गाइस चलिए अब हम बात कर लेते हैं यहाँ पे इस मूवी के स्टारिंग रोल के बारे में। तो गाइस इस मूवी के स्टारिंग रोल में आपको देखने के लिए मिलेंगे Dillzan Wadia, Bruna Abdullah और आलिया सिंह और सवर अली और जाकिर हुसैन। तो गाइस चलिए अब हम बात कर लेते हैं यहाँ पे इस मूवी की सिनेमेटोग्राफी के बारे में। तो गाइस इस मूवी की जो सिनेमेटोग्राफी की है वो की है अरविंद सिंह फुनवार ने। और गाइस इस मूवी को एडिट किया गया है विनोद प्रजापति के द्वारा। तो गाइस अगर हम बात करें यहाँ पे इस मूवी के म्यूजिक की, तो गाइस इस मूवी के अंदर जो म्यूजिक दिया है वो दिया है मुदासिर अली ने और अनुराग मोहन ने। तो गाइस चलिए अब हम बात कर लेते हैं यहाँ पे इस मूवी के प्रोडक्शन कंपनीज की। तो गाइस इस मूवी की जो प्रोडक्शन कंपनीज हैं वो है कोरा प्रोडक्शंस और प्रवीण चूड़ासमा फिल्म्स और फेयरडील स्टूडियोज। तो गाइस चलिए अब हम बात कर लेते हैं यहाँ पे इस मूवी की रिलीजिंग डेट की। तो गाइस ये मूवी रिलीज हुई है 6 नवंबर 2015 को और मूवी का टोटल रनिंग टाइम है 116 मिनट का। और गाइस ये इंडिया की हिंदी लैंग्वेज की मूवी है। तो गाइस चलिए अब हम बात कर लेते हैं यहाँ पे इस मूवी के बॉक्स ऑफिस पे कमाई की। तो गाइस इस मूवी ने जो बॉक्स ऑफिस पे कमाई की है वो की है 0.15 करोड़ रुपए। तो गाइस चलिए अब हम यहाँ पे बात कर लेते हैं थोड़ी सी इस मूवी की story के बारे में। तो गाइस मूवी की story स्टार्ट होती है यहाँ से। दिवाली की रात रिया अपने ऑफिस के basement में बंद हो जाती है। उसे समीर के रूप में मदद मिलती है जो वहाँ एक सुरक्षा गार्ड के रूप में काम करता है, लेकिन जल्द ही उसे पता चलता है कि समीर उसकी मदद करने के लिए नहीं है। तो गाइस ये जानने के लिए कि समीर उसके साथ क्या करता है और उसकी मदद करता है या नहीं करता है, तो ये सब अच्छे से जानने के लिए गाइस आप मूवी देखिए और मूवी का आनंद लीजिए। तो गाइस चलिए अब हम बात कर लेते हैं यहाँ पे इस मूवी के साउंड ट्रैक के बारे में। तो गाइस अगर हम बात करें यहाँ पे इस मूवी के साउंड ट्रैक की, तो गाइस इस मूवी के अंदर टोटल 4 सॉन्ग्स हैं। तो गाइस इस मूवी के अंदर जो पहला सॉन्ग है वो है Tu Hai Gajab Soniye और दूसरा सॉन्ग है udne laga, और गाइस तीसरा सॉन्ग है रहमो करम, और गाइस जो चौथा और आखिरी सॉन्ग है इस मूवी का वो है रूह कैद है। तो गाइस आप मूवी के सॉन्ग सुनिए, काफ़ी अच्छे सॉन्ग्स हैं इस मूवी के। तो गाइस चलिए अब हम बात कर लेते हैं यहाँ पे इस मूवी की आईएमडीबी रेटिंग के बारे में। तो गाइस अगर हम बात करें इस मूवी की आईएमडीबी रेटिंग की, तो गाइस इस मूवी को आईएमडीबी पर मिले हैं 10 में से 4.8 की रेटिंग, जिससे कि आप खुद अंदाज़ा लगा सकते हैं कि मूवी की story कैसी होगी। तो गाइस मैं आपको यहाँ पे एक बात बता दूँ कि मूवी को जो आईएमडीबी रेटिंग मिली है वो इतनी ख़राब नहीं है और ना ही इतनी अच्छी है, मीडियम में है ये रेटिंग। तो गाइस आप इससे खुद अंदाज़ा लगा सकते हैं कि मूवी की story कैसी है। तो गाइस अच्छे से मूवी की story को जानने के लिए गाइस आप मूवी देखिए और मूवी का आनंद लीजिए। और गाइस मूवी के सॉन्ग सुनिए, सॉन्ग्स काफ़ी अच्छे हैं और सॉन्ग्स का आनंद लीजिए। तो गाइस चलिए आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, वीडियो को लाइक कीजिए और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए। हे गाइस, आप सभी का स्वागत है मेरे यूट्यूब चैनल Thunder Reviews में। तो गाइस आज यहाँ पे हम बात करने वाले हैं four pillars of basement movie के बारे में। तो गाइस मैं आपको यहाँ पे मूवी का रिव्यू दूंगा और गाइस मूवी का रिव्यू स्टार्ट करने से पहले मैं आपको एक चीज़ बता दूं कि मैं यहाँ पे पूरी मूवी अपलोड नहीं कर पाऊंगा यूट्यूब कम्युनिटी गाइडलाइंस की वजह से। तो गाइस चलिए स्टार्ट करते हैं मूवी के बारे में। मैं आपको देता हूँ मूवी का रिव्यू और बताता हूँ इस मूवी के बारे में कि इस मूवी को डायरेक्ट किसने किया है, प्रोड्यूस किसने किया है और थोड़ी सी इस मूवी की story के बारे में। तो गाइस इस मूवी को डायरेक्ट किया है गिरीश नाइक के ने और गाइस इस मूवी को लिखा गया है राजन सफारी के द्वारा। तो गाइस चलिए अब हम बात कर लेते हैं यहाँ पे इस मूवी के प्रोड्यूसर्स की। तो गाइस इस मूवी के जो प्रोड्यूसर्स हैं वो हैं गौतम बफाना और प्रवीण चूड़ासमा। तो गाइस चलिए अब हम बात कर लेते हैं यहाँ पे इस मूवी के स्टारिंग रोल के बारे में। तो गाइस इस मूवी के स्टारिंग रोल में आपको देखने के लिए मिलेंगे Dillzan Wadia, Bruna Abdullah और आलिया सिंह और सवर अली और जाकिर हुसैन। तो गाइस चलिए अब हम बात कर लेते हैं यहाँ पे इस मूवी की सिनेमेटोग्राफी के बारे में। तो गाइस इस मूवी की जो सिनेमेटोग्राफी की है वो की है अरविंद सिंह फुनवार ने और गाइस इस मूवी को एडिट किया गया है विनोद प्रजापति के द्वारा। तो गाइस अगर हम बात करें यहाँ पे इस मूवी के म्यूजिक की, तो गाइस इस मूवी के अंदर जो म्यूजिक दिया है वो दिया है मुदासिर अली ने और अनुराग मोहन ने। तो गाइस चलिए अब हम बात कर लेते हैं यहाँ पे इस मूवी के प्रोडक्शन कंपनीज की। तो गाइस इस मूवी की जो प्रोडक्शन कंपनीज हैं वो है कोरा प्रोडक्शंस और प्रवीण चूड़ासमा फिल्म्स और फेयर डील स्टूडियोज। तो गाइस चलिए अब हम बात कर लेते हैं यहाँ पे इस मूवी की रिलीजिंग डेट की। तो गाइस ये मूवी रिलीज हुई है 6 नवंबर 2015 को और मूवी का टोटल रनिंग टाइम है 116 मिनट का। और गाइस ये इंडिया की हिंदी लैंग्वेज की मूवी है। तो गाइस चलिए अब हम बात कर लेते हैं यहाँ पे इस मूवी के बॉक्स ऑफिस पे कमाई की। तो गाइस इस मूवी ने जो बॉक्स ऑफिस पे कमाई की है वो की है 0.15 करोड़ रुपए। तो गाइस चलिए अब हम यहाँ पे बात कर लेते हैं थोड़ी सी इस मूवी की story के बारे में। तो गाइस मूवी की story स्टार्ट होती है यहाँ से। दिवाली की रात रिया अपने ऑफिस के basement में बंद हो जाती है। उसे समीर के रूप में मदद मिलती है जो वहाँ एक सुरक्षा गार्ड के रूप में काम करता है, लेकिन जल्द ही उसे पता चलता है कि समीर उसकी मदद करने के लिए नहीं है। तो गाइस ये जानने के लिए कि समीर उसके साथ क्या करता है और उसकी मदद करता है या नहीं करता है, तो ये सब अच्छे से जानने के लिए गाइस आप मूवी देखिए और मूवी का आनंद लीजिए। तो गाइस चलिए अब हम बात कर लेते हैं यहाँ पे इस मूवी के साउंड ट्रैक के बारे में। तो गाइस अगर हम बात करें यहाँ पे इस मूवी के साउंड ट्रैक की, तो गाइस इस मूवी के अंदर टोटल 4 सॉन्ग्स हैं। तो गाइस इस मूवी के अंदर जो पहला सॉन्ग है वो है Tu Hai Gajab Soniye और दूसरा सॉन्ग है udne laga. और गाइस तीसरा सॉन्ग है रहमो करम। और गाइस जो चौथा और आखिरी सॉन्ग है इस मूवी का वो है रूह कैद है। तो गाइस आप मूवी के सॉन्ग सुनिए, काफ़ी अच्छे सॉन्ग्स हैं इस मूवी के। तो गाइस चलिए अब हम बात कर लेते हैं यहाँ पे इस मूवी की आईएमडीबी रेटिंग के बारे में। तो गाइस अगर हम बात करें इस मूवी की आईएमडीबी रेटिंग की, तो गाइस इस मूवी को आईएमडीबी पर मिले हैं 10 में से 4.8 की रेटिंग, जिससे कि आप खुद अंदाज़ा लगा सकते हैं कि मूवी की story कैसी होगी। तो गाइस मैं आपको यहाँ पे एक बात बता दूँ कि मूवी को जो आईएमडीबी रेटिंग मिली है वो इतनी ख़राब नहीं है और ना ही इतनी अच्छी है, मीडियम में है ये रेटिंग। तो गाइस आप इससे खुद अंदाज़ा लगा सकते हैं कि मूवी की story कैसी है। तो गाइस अच्छे से मूवी की story को जानने के लिए गाइस आप मूवी देखिए और मूवी का आनंद लीजिए। और गाइस मूवी के सॉन्ग सुनिए, सॉन्ग्स काफ़ी अच्छे हैं और सॉन्ग्स का आनंद लीजिए। तो गाइस चलिए आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, वीडियो को लाइक कीजिए और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए। हे गाइस आप सभी का स्वागत है मेरे यूट्यूब चैनल Thunder Reviews में। तो गाइस आज यहाँ पे हम बात करने वाले हैं four pillars of basement movie के बारे में। तो गाइस मैं आपको यहाँ पे मूवी का रिव्यू दूंगा। और गाइस मूवी का रिव्यू स्टार्ट करने से पहले मैं आपको एक चीज़ बता दूं कि मैं यहाँ पे पूरी मूवी अपलोड नहीं कर पाऊंगा यूट्यूब कम्युनिटी गाइडलाइंस की वजह से। तो गाइस चलिए स्टार्ट करते हैं मूवी के बारे में। मैं आपको देता हूँ मूवी का रिव्यू और बताता हूँ इस मूवी के बारे में कि इस मूवी को डायरेक्ट किसने किया है, प्रोड्यूस किसने किया है और थोड़ी सी इस मूवी की story के बारे में। तो गाइस इस मूवी को डायरेक्ट किया है गिरीश नाइक के ने। और गाइस इस मूवी को लिखा गया है राजन सफारी के द्वारा। तो गाइस चलिए अब हम बात कर लेते हैं यहाँ पे इस मूवी के प्रोड्यूसर्स की। तो गाइस इस मूवी के जो प्रोड्यूसर्स हैं वो हैं गौतम बफाना और प्रवीण चूड़ासमा। तो गाइस चलिए अब हम बात कर लेते हैं यहाँ पे इस मूवी के स्टारिंग रोल के बारे में। तो गाइस इस मूवी के स्टारिंग रोल में आपको देखने के लिए मिलेंगे Dillzan Wadia, Bruna Abdullah और आलिया सिंह और सवर अली और जाकिर हुसैन। तो गाइस चलिए अब हम बात कर लेते हैं यहाँ पे इस मूवी की सिनेमेटोग्राफी के बारे में। तो गाइस इस मूवी की जो सिनेमेटोग्राफी की है वो की है अरविंद सिंह फुनवार ने। और गाइस इस मूवी को एडिट किया गया है विनोद प्रजापति के द्वारा। तो गाइस अगर हम बात करें यहाँ पे इस मूवी के म्यूजिक की, तो गाइस इस मूवी के अंदर जो म्यूजिक दिया है वो दिया है मुदासिर अली ने और अनुराग मोहन ने। तो गाइस चलिए अब हम बात कर लेते हैं यहाँ पे इस मूवी की प्रोडक्शन कंपनीज की। तो गाइस इस मूवी की जो प्रोडक्शन कंपनीज हैं वो है कोरा प्रोडक्शंस और प्रवीण चूड़ासमा फिल्म्स और फेयरडील स्टूडियोज। तो गाइस चलिए अब हम बात कर लेते हैं यहाँ पे इस मूवी की रिलीजिंग डेट की। तो गाइस ये मूवी रिलीज हुई है 6 नवंबर 2015 को और मूवी का टोटल रनिंग टाइम है 116 मिनट का। और गाइस ये इंडिया की हिंदी लैंग्वेज की मूवी है। तो गाइस चलिए अब हम बात कर लेते हैं यहाँ पे इस मूवी के बॉक्स ऑफिस पे कमाई की। तो गाइस इस मूवी ने जो बॉक्स ऑफिस पे कमाई की है वो की है 0.15 करोड़ रुपए। तो गाइस चलिए अब हम यहाँ पे बात कर लेते हैं थोड़ी सी इस मूवी की story के बारे में। तो गाइस मूवी की story स्टार्ट होती है यहाँ से। दिवाली की रात रिया अपने ऑफिस के basement में बंद हो जाती है। उसे समीर के रूप में मदद मिलती है जो वहाँ एक सुरक्षा गार्ड के रूप में काम करता है, लेकिन जल्द ही उसे पता चलता है कि समीर उसकी मदद करने के लिए नहीं है। तो गाइस ये जानने के लिए कि समीर उसके साथ क्या करता है और उसकी मदद करता है या नहीं करता है, तो ये सब अच्छे से जानने के लिए गाइस आप मूवी देखिए और मूवी का आनंद लीजिए। तो गाइस चलिए अब हम बात कर लेते हैं यहाँ पे इस मूवी के साउंड ट्रैक के बारे में। तो गाइस अगर हम बात करें यहाँ पे इस मूवी के साउंड ट्रैक की, तो गाइस इस मूवी के अंदर टोटल 4 सॉन्ग्स हैं। तो गाइस इस मूवी के अंदर जो पहला सॉन्ग है वो है Tu Hai Gajab Soniye और दूसरा सॉन्ग है udne laga, और गाइस तीसरा सॉन्ग है रहमो करम, और गाइस जो चौथा और आखिरी सॉन्ग है इस मूवी का वो है रूह कैद है। तो गाइस आप मूवी के सॉन्ग सुनिए, काफ़ी अच्छे सॉन्ग्स हैं इस मूवी के। तो गाइस चलिए अब हम बात कर लेते हैं यहाँ पे इस मूवी की आईएमडीबी रेटिंग के बारे में। तो गाइस अगर हम बात करें इस मूवी की आईएमडीबी रेटिंग की, तो गाइस इस मूवी को आईएमडीबी पर मिले हैं 10 में से 4.8 की रेटिंग, जिससे कि आप खुद अंदाज़ा लगा सकते हैं कि मूवी की story कैसी होगी। तो गाइस मैं आपको यहाँ पे एक बात बता दूँ कि मूवी को जो आईएमडीबी रेटिंग मिली है वो इतनी ख़राब नहीं है और ना ही इतनी अच्छी है, मीडियम में है ये रेटिंग। तो गाइस आप इससे खुद अंदाज़ा लगा सकते हैं कि मूवी की story कैसी है। तो गाइस अच्छे से मूवी की story को जानने के लिए गाइस आप मूवी देखिए और मूवी का आनंद लीजिए। और गाइस मूवी के सॉन्ग सुनिए, सॉन्ग्स काफ़ी अच्छे हैं और सॉन्ग्स का आनंद लीजिए। तो गाइस चलिए आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, वीडियो को लाइक कीजिए और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए। हे गाइस, आप सभी का स्वागत है मेरे यूट्यूब चैनल Thunder Reviews में। तो गाइस आज यहाँ पे हम बात करने वाले हैं four pillars of basement movie के बारे में। तो गाइस मैं आपको यहाँ पे मूवी का रिव्यू दूंगा और गाइस मूवी का रिव्यू स्टार्ट करने से पहले मैं आपको एक चीज़ बता दूं कि मैं यहाँ पे पूरी मूवी अपलोड नहीं कर पाऊंगा यूट्यूब कम्युनिटी गाइडलाइंस की वजह से। तो गाइस चलिए स्टार्ट करते हैं मूवी के बारे में। मैं आपको देता हूँ मूवी का रिव्यू और बताता हूँ इस मूवी के बारे में कि इस मूवी को डायरेक्ट किसने किया है, प्रोड्यूस किसने किया है और थोड़ी सी इस मूवी की story के बारे में। तो गाइस इस मूवी को डायरेक्ट किया है गिरीश नाइक के ने और गाइस इस मूवी को लिखा गया है राजन सफारी के द्वारा। तो गाइस चलिए अब हम बात कर लेते हैं यहाँ पे इस मूवी के प्रोड्यूसर्स की। तो गाइस इस मूवी के जो प्रोड्यूसर्स हैं वो हैं गौतम बफाना और प्रवीण चूड़ासमा। तो गाइस चलिए अब हम बात कर लेते हैं यहाँ पे इस मूवी के स्टारिंग रोल के बारे में। तो गाइस इस मूवी के स्टारिंग रोल में आपको देखने के लिए मिलेंगे Dillzan Wadia, Bruna Abdullah और आलिया सिंह और सवर अली और जाकिर हुसैन। तो गाइस चलिए अब हम बात कर लेते हैं यहाँ पे इस मूवी की सिनेमेटोग्राफी के बारे में। तो गाइस इस मूवी की जो सिनेमेटोग्राफी की है वो की है अरविंद सिंह फुनवार ने और गाइस इस मूवी को एडिट किया गया है विनोद प्रजापति के द्वारा। तो गाइस अगर हम बात करें यहाँ पे इस मूवी के म्यूजिक की, तो गाइस इस मूवी के अंदर जो म्यूजिक दिया है वो दिया है मुदासिर अली ने और अनुराग मोहन ने। तो गाइस चलिए अब हम बात कर लेते हैं यहाँ पे इस मूवी के प्रोडक्शन कंपनीज की। तो गाइस इस मूवी की जो प्रोडक्शन कंपनीज हैं वो है कोरा प्रोडक्शंस और प्रवीण चूड़ासमा फिल्म्स और फेयर डील स्टूडियोज। तो गाइस चलिए अब हम बात कर लेते हैं यहाँ पे इस मूवी की रिलीजिंग डेट की। तो गाइस ये मूवी रिलीज हुई है 6 नवंबर 2015 को और मूवी का टोटल रनिंग टाइम है 116 मिनट का। और गाइस ये इंडिया की हिंदी लैंग्वेज की मूवी है। तो गाइस चलिए अब हम बात कर लेते हैं यहाँ पे इस मूवी के बॉक्स ऑफिस पे कमाई की। तो गाइस इस मूवी ने जो बॉक्स ऑफिस पे कमाई की है वो की है 0.15 करोड़ रुपए। तो गाइस चलिए अब हम यहाँ पे बात कर लेते हैं थोड़ी सी इस मूवी की story के बारे में। तो गाइस मूवी की story स्टार्ट होती है यहाँ से। दिवाली की रात रिया अपने ऑफिस के basement में बंद हो जाती है। उसे समीर के रूप में मदद मिलती है जो वहाँ एक सुरक्षा गार्ड के रूप में काम करता है, लेकिन जल्द ही उसे पता चलता है कि समीर उसकी मदद करने के लिए नहीं है। तो गाइस ये जानने के लिए कि समीर उसके साथ क्या करता है और उसकी मदद करता है या नहीं करता है, तो ये सब अच्छे से जानने के लिए गाइस आप मूवी देखिए और मूवी का आनंद लीजिए। तो गाइस चलिए अब हम बात कर लेते हैं यहाँ पे इस मूवी के साउंड ट्रैक के बारे में। तो गाइस अगर हम बात करें यहाँ पे इस मूवी के साउंड ट्रैक की, तो गाइस इस मूवी के अंदर टोटल 4 सॉन्ग्स हैं। तो गाइस इस मूवी के अंदर जो पहला सॉन्ग है वो है Tu Hai Gajab Soniye और दूसरा सॉन्ग है udne laga, और गाइस तीसरा सॉन्ग है रहमो करम, और गाइस जो चौथा और आखिरी सॉन्ग है इस मूवी का वो है रूह कैद है। तो गाइस आप मूवी के सॉन्ग सुनिए, काफ़ी अच्छे सॉन्ग्स हैं इस मूवी के। तो गाइस चलिए अब हम बात कर लेते हैं यहाँ पे इस मूवी की आईएमडीबी रेटिंग के बारे में। तो गाइस अगर हम बात करें इस मूवी की आईएमडीबी रेटिंग की, तो गाइस इस मूवी को आईएमडीबी पर मिले हैं 10 में से 4.8 की रेटिंग, जिससे कि आप खुद अंदाज़ा लगा सकते हैं कि मूवी की story कैसी होगी। तो गाइस मैं आपको यहाँ पे एक बात बता दूँ कि मूवी को जो आईएमडीबी रेटिंग मिली है वो इतनी ख़राब नहीं है और ना ही इतनी अच्छी है, मीडियम में है ये रेटिंग। तो गाइस आप इससे खुद अंदाज़ा लगा सकते हैं कि मूवी की story कैसी है। तो गाइस अच्छे से मूवी की story को जानने के लिए गाइस आप मूवी देखिए और मूवी का आनंद लीजिए। और गाइस मूवी के सॉन्ग सुनिए, सॉन्ग्स काफ़ी अच्छे हैं और सॉन्ग्स का आनंद लीजिए। तो गाइस चलिए आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, वीडियो को लाइक कीजिए और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए। हे गाइस आप सभी का स्वागत है मेरे यूट्यूब चैनल Thunder Reviews में। तो गाइस आज यहाँ पे हम बात करने वाले हैं four pillars of basement movie के बारे में। तो गाइस मैं आपको यहाँ पे मूवी का रिव्यू दूंगा। और गाइस मूवी का रिव्यू स्टार्ट करने से पहले मैं आपको एक चीज़ बता दूं कि मैं यहाँ पे पूरी मूवी अपलोड नहीं कर पाऊंगा यूट्यूब कम्युनिटी गाइडलाइंस की वजह से। तो गाइस चलिए स्टार्ट करते हैं मूवी के बारे में। मैं आपको देता हूँ मूवी का रिव्यू और बताता हूँ इस मूवी के बारे में कि इस मूवी को डायरेक्ट किसने किया है, प्रोड्यूस किसने किया है और थोड़ी सी इस मूवी की story के बारे में। तो गाइस इस मूवी को डायरेक्ट किया है गिरीश नाइक के ने और गाइस इस मूवी को लिखा गया है राजन सफारी के द्वारा। तो गाइस चलिए अब हम बात कर लेते हैं यहाँ पे इस मूवी के प्रोड्यूसर्स की। तो गाइस इस मूवी के जो प्रोड्यूसर्स हैं वो हैं गौतम बफाना और प्रवीण चूड़ासमा। तो गाइस चलिए अब हम बात कर लेते हैं यहाँ पे इस मूवी के स्टारिंग रोल के बारे में। तो गाइस इस मूवी के स्टारिंग रोल में आपको देखने के लिए मिलेंगे Dillzan Wadia, Bruna Abdullah और आलिया सिंह और सवर अली और जाकिर हुसैन। तो गाइस चलिए अब हम बात कर लेते हैं यहाँ पे इस मूवी की सिनेमेटोग्राफी के बारे में। तो गाइस इस मूवी की जो सिनेमेटोग्राफी की है वो की है अरविंद सिंह फुनवार ने। और गाइस इस मूवी को एडिट किया गया है विनोद प्रजापति के द्वारा। तो गाइस अगर हम बात करें यहाँ पे इस मूवी के म्यूजिक की, तो गाइस इस मूवी के अंदर जो म्यूजिक दिया है वो दिया है मुदासिर अली ने और अनुराग मोहन ने। तो गाइस चलिए अब हम बात कर लेते हैं यहाँ पे इस मूवी की प्रोडक्शन कंपनीज की। तो गाइस इस मूवी की जो प्रोडक्शन कंपनीज हैं वो है कोरा प्रोडक्शंस और प्रवीण चूड़ासमा फिल्म्स और फेयरडील स्टूडियोज। तो गाइस चलिए अब हम बात कर लेते हैं यहाँ पे इस मूवी की रिलीजिंग डेट की। तो गाइस ये मूवी रिलीज हुई है 6 नवंबर 2015 को और मूवी का टोटल रनिंग टाइम है 116 मिनट का। और गाइस ये इंडिया की हिंदी लैंग्वेज की मूवी है। तो गाइस चलिए अब हम बात कर लेते हैं यहाँ पे इस मूवी के बॉक्स ऑफिस पे कमाई की। तो गाइस इस मूवी ने जो बॉक्स ऑफिस पे कमाई की है वो की है 0.15 करोड़ रुपए। तो गाइस चलिए अब हम यहाँ पे बात कर लेते हैं थोड़ी सी इस मूवी की story के बारे में। तो गाइस मूवी की story स्टार्ट होती है यहाँ से। दिवाली की रात रिया अपने ऑफिस के basement में बंद हो जाती है। उसे समीर के रूप में मदद मिलती है जो वहाँ एक सुरक्षा गार्ड के रूप में काम करता है, लेकिन जल्द ही उसे पता चलता है कि समीर उसकी मदद करने के लिए नहीं है। तो गाइस ये जानने के लिए कि समीर उसके साथ क्या करता है और उसकी मदद करता है या नहीं करता है, तो ये सब अच्छे से जानने के लिए गाइस आप मूवी देखिए और मूवी का आनंद लीजिए। तो गाइस चलिए अब हम बात कर लेते हैं यहाँ पे इस मूवी के साउंड ट्रैक के बारे में। तो गाइस अगर हम बात करें यहाँ पे इस मूवी के साउंड ट्रैक की, तो गाइस इस मूवी के अंदर टोटल 4 सॉन्ग्स हैं। तो गाइस इस मूवी के अंदर जो पहला सॉन्ग है वो है Tu Hai Gajab Soniye और दूसरा सॉन्ग है udne laga, और गाइस तीसरा सॉन्ग है रहमो करम, और गाइस जो चौथा और आखिरी सॉन्ग है इस मूवी का वो है रूह कैद है। तो गाइस आप मूवी के सॉन्ग सुनिए, काफ़ी अच्छे सॉन्ग्स हैं इस मूवी के। तो गाइस चलिए अब हम बात कर लेते हैं यहाँ पे इस मूवी की आईएमडीबी रेटिंग के बारे में। तो गाइस अगर हम बात करें इस मूवी की आईएमडीबी रेटिंग की, तो गाइस इस मूवी को आईएमडीबी पर मिले हैं 10 में से 4.8 की रेटिंग, जिससे कि आप खुद अंदाज़ा लगा सकते हैं कि मूवी की story कैसी होगी। तो गाइस मैं आपको यहाँ पे एक बात बता दूँ कि मूवी को जो आईएमडीबी रेटिंग मिली है वो इतनी ख़राब नहीं है और ना ही इतनी अच्छी है, मीडियम में है ये रेटिंग। तो गाइस आप इससे खुद अंदाज़ा लगा सकते हैं कि मूवी की story कैसी है। तो गाइस अच्छे से मूवी की story को जानने के लिए गाइस आप मूवी देखिए और मूवी का आनंद लीजिए। और गाइस मूवी के सॉन्ग सुनिए, सॉन्ग्स काफ़ी अच्छे हैं और सॉन्ग्स का आनंद लीजिए। तो गाइस चलिए आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, वीडियो को लाइक कीजिए और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए। हे गाइस, आप सभी का स्वागत है मेरे यूट्यूब चैनल Thunder Reviews में। तो गाइस आज यहाँ पे हम बात करने वाले हैं four pillars of basement movie के बारे में। तो गाइस मैं आपको यहाँ पे मूवी का रिव्यू दूंगा। और गाइस मूवी का रिव्यू स्टार्ट करने से पहले मैं आपको एक चीज़ बता दूं कि मैं यहाँ पे पूरी मूवी अपलोड नहीं कर पाऊंगा यूट्यूब कम्युनिटी गाइडलाइंस की वजह से। तो गाइस चलिए स्टार्ट करते हैं मूवी के बारे में। मैं आपको देता हूँ मूवी का रिव्यू और बताता हूँ इस मूवी के बारे में कि इस मूवी को डायरेक्ट किसने किया है, प्रोड्यूस किसने किया है और थोड़ी सी इस मूवी की story के बारे में। तो गाइस इस मूवी को डायरेक्ट किया है गिरीश नाइक के ने और गाइस इस मूवी को लिखा गया है राजन सफारी के द्वारा। तो गाइस चलिए अब हम बात कर लेते हैं यहाँ पे इस मूवी के प्रोड्यूसर्स की। तो गाइस इस मूवी के जो प्रोड्यूसर्स हैं वो हैं गौतम बफाना और प्रवीण चूड़ासमा। तो गाइस चलिए अब हम बात कर लेते हैं यहाँ पे इस मूवी के स्टारिंग रोल के बारे में। तो गाइस इस मूवी के स्टारिंग रोल में आपको देखने के लिए मिलेंगे Dillzan Wadia, Bruna Abdullah और आलिया सिंह और सवर अली और जाकिर हुसैन। तो गाइस चलिए अब हम बात कर लेते हैं यहाँ पे इस मूवी की सिनेमेटोग्राफी के बारे में। तो गाइस इस मूवी की जो सिनेमेटोग्राफी की है वो की है अरविंद सिंह फुनवार ने। और गाइस इस मूवी को एडिट किया गया है विनोद प्रजापति के द्वारा। तो गाइस अगर हम बात करें यहाँ पे इस मूवी के म्यूजिक की, तो गाइस इस मूवी के अंदर जो म्यूजिक दिया है वो दिया है मुदासिर अली ने और अनुराग मोहन ने। तो गाइस चलिए अब हम बात कर लेते हैं यहाँ पे इस मूवी के प्रोडक्शन कंपनीज की। तो गाइस इस मूवी की जो प्रोडक्शन कंपनीज हैं वो है कोरा प्रोडक्शंस और प्रवीण चूड़ासमा फिल्म्स और फेयर डील स्टूडियोज। तो गाइस चलिए अब हम बात कर लेते हैं यहाँ पे इस मूवी की रिलीजिंग डेट की। तो गाइस ये मूवी रिलीज हुई है 6 नवंबर 2015 को और मूवी का टोटल रनिंग टाइम है 116 मिनट का। और गाइस ये इंडिया की हिंदी लैंग्वेज की मूवी है। तो गाइस चलिए अब हम बात कर लेते हैं यहाँ पे इस मूवी के बॉक्स ऑफिस पे कमाई की। तो गाइस इस मूवी ने जो बॉक्स ऑफिस पे कमाई की है वो की है 0.15 करोड़ रुपए। तो गाइस चलिए अब हम यहाँ पे बात कर लेते हैं थोड़ी सी इस मूवी की story के बारे में। तो गाइस मूवी की story स्टार्ट होती है यहाँ से। दिवाली की रात रिया अपने ऑफिस के basement में बंद हो जाती है। उसे समीर के रूप में मदद मिलती है जो वहाँ एक सुरक्षा गार्ड के रूप में काम करता है, लेकिन जल्द ही उसे पता चलता है कि समीर उसकी मदद करने के लिए नहीं है। तो गाइस ये जानने के लिए कि समीर उसके साथ क्या करता है और उसकी मदद करता है या नहीं करता है, तो ये सब अच्छे से जानने के लिए गाइस आप मूवी देखिए और मूवी का आनंद लीजिए। तो गाइस चलिए अब हम बात कर लेते हैं यहाँ पे इस मूवी के साउंड ट्रैक के बारे में। तो गाइस अगर हम बात करें यहाँ पे इस मूवी के साउंड ट्रैक की, तो गाइस इस मूवी के अंदर टोटल 4 सॉन्ग्स हैं। तो गाइस इस मूवी के अंदर जो पहला सॉन्ग है वो है Tu Hai Gajab Soniye और दूसरा सॉन्ग है udne laga. और गाइस तीसरा सॉन्ग है रहमो करम। और गाइस जो चौथा और आखिरी सॉन्ग है इस मूवी का वो है रूह कैद है। तो गाइस आप मूवी के सॉन्ग सुनिए, काफ़ी अच्छे सॉन्ग्स हैं इस मूवी के। तो गाइस चलिए अब हम बात कर लेते हैं यहाँ पे इस मूवी की आईएमडीबी रेटिंग के बारे में। तो गाइस अगर हम बात करें इस मूवी की आईएमडीबी रेटिंग की, तो गाइस इस मूवी को आईएमडीबी पर मिले हैं 10 में से 4.8 की रेटिंग, जिससे कि आप खुद अंदाज़ा लगा सकते हैं कि मूवी की story कैसी होगी। तो गाइस मैं आपको यहाँ पे एक बात बता दूँ कि मूवी को जो आईएमडीबी रेटिंग मिली है वो इतनी ख़राब नहीं है और ना ही इतनी अच्छी है, मीडियम में है ये रेटिंग। तो गाइस आप इससे खुद अंदाज़ा लगा सकते हैं कि मूवी की story कैसी है। तो गाइस अच्छे से मूवी की story को जानने के लिए गाइस आप मूवी देखिए और मूवी का आनंद लीजिए। और गाइस मूवी के सॉन्ग सुनिए, सॉन्ग्स काफ़ी अच्छे हैं और सॉन्ग्स का आनंद लीजिए। तो गाइस चलिए आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, वीडियो को लाइक कीजिए और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए। हे गाइस आप सभी का स्वागत है मेरे यूट्यूब चैनल Thunder Reviews में। तो गाइस आज यहाँ पे हम बात करने वाले हैं four pillars of basement movie के बारे में। तो गाइस मैं आपको यहाँ पे मूवी का रिव्यू दूंगा। और गाइस मूवी का रिव्यू स्टार्ट करने से पहले मैं आपको एक चीज़ बता दूं कि मैं यहाँ पे पूरी मूवी अपलोड नहीं कर पाऊंगा यूट्यूब कम्युनिटी गाइडलाइंस की वजह से। तो गाइस चलिए स्टार्ट करते हैं मूवी के बारे में। मैं आपको देता हूँ मूवी का रिव्यू और बताता हूँ इस मूवी के बारे में कि इस मूवी को डायरेक्ट किसने किया है, प्रोड्यूस किसने किया है और थोड़ी सी इस मूवी की story के बारे में। तो गाइस इस मूवी को डायरेक्ट किया है गिरीश नाइक के ने। और गाइस इस मूवी को लिखा गया है राजन सफारी के द्वारा। तो गाइस चलिए अब हम बात कर लेते हैं यहाँ पे इस मूवी के प्रोड्यूसर्स की। तो गाइस इस मूवी के जो प्रोड्यूसर्स हैं वो हैं गौतम बफाना और प्रवीण चूड़ासमा। तो गाइस चलिए अब हम बात कर लेते हैं यहाँ पे इस मूवी के स्टारिंग रोल के बारे में। तो गाइस इस मूवी के स्टारिंग रोल में आपको देखने के लिए मिलेंगे Dillzan Wadia, Bruna Abdullah और आलिया सिंह और सवर अली और जाकिर हुसैन। तो गाइस चलिए अब हम बात कर लेते हैं यहाँ पे इस मूवी की सिनेमेटोग्राफी के बारे में। तो गाइस इस मूवी की जो सिनेमेटोग्राफी की है वो की है अरविंद सिंह फुनवार ने। और गाइस इस मूवी को एडिट किया गया है विनोद प्रजापति के द्वारा। तो गाइस अगर हम बात करें यहाँ पे इस मूवी के म्यूजिक की, तो गाइस इस मूवी के अंदर जो म्यूजिक दिया है वो दिया है मुदासिर अली ने और अनुराग मोहन ने। तो गाइस चलिए अब हम बात कर लेते हैं यहाँ पे इस मूवी के प्रोडक्शन कंपनीज की। तो गाइस इस मूवी की जो प्रोडक्शन कंपनीज हैं वो है कोरा प्रोडक्शंस और प्रवीण चूड़ासमा फिल्म्स और फेयरडील स्टूडियोज। तो गाइस चलिए अब हम बात कर लेते हैं यहाँ पे इस मूवी की रिलीजिंग डेट की। तो गाइस ये मूवी रिलीज हुई है 6 नवंबर 2015 को और मूवी का टोटल रनिंग टाइम है 116 मिनट का। और गाइस ये इंडिया की हिंदी लैंग्वेज की मूवी है। तो गाइस चलिए अब हम बात कर लेते हैं यहाँ पे इस मूवी के बॉक्स ऑफिस पे कमाई की। तो गाइस इस मूवी ने जो बॉक्स ऑफिस पे कमाई की है वो की है 0.15 करोड़ रुपए। तो गाइस चलिए अब हम यहाँ पे बात कर लेते हैं थोड़ी सी इस मूवी की story के बारे में। तो गाइस मूवी की story स्टार्ट होती है यहाँ से। दिवाली की रात रिया अपने ऑफिस के basement में बंद हो जाती है। उसे समीर के रूप में मदद मिलती है जो वहाँ एक सुरक्षा गार्ड के रूप में काम करता है, लेकिन जल्द ही उसे पता चलता है कि समीर उसकी मदद करने के लिए नहीं है। तो गाइस ये जानने के लिए कि समीर उसके साथ क्या करता है और उसकी मदद करता है या नहीं करता है, तो ये सब अच्छे से जानने के लिए गाइस आप मूवी देखिए और मूवी का आनंद लीजिए। तो गाइस चलिए अब हम बात कर लेते हैं यहाँ पे इस मूवी के साउंड ट्रैक के बारे में। तो गाइस अगर हम बात करें यहाँ पे इस मूवी के साउंड ट्रैक की, तो गाइस इस मूवी के अंदर टोटल 4 सॉन्ग्स हैं। तो गाइस इस मूवी के अंदर जो पहला सॉन्ग है वो है Tu Hai Gajab Soniye और दूसरा सॉन्ग है udne laga, और गाइस तीसरा सॉन्ग है रहमो करम, और गाइस जो चौथा और आखिरी सॉन्ग है इस मूवी का वो है रूह कैद है। तो गाइस आप मूवी के सॉन्ग सुनिए, काफ़ी अच्छे सॉन्ग्स हैं इस मूवी के। तो गाइस चलिए अब हम बात कर लेते हैं यहाँ पे इस मूवी की आईएमडीबी रेटिंग के बारे में। तो गाइस अगर हम बात करें इस मूवी की आईएमडीबी रेटिंग की, तो गाइस इस मूवी को आईएमडीबी पर मिले हैं 10 में से 4.8 की रेटिंग, जिससे कि आप खुद अंदाज़ा लगा सकते हैं कि मूवी की story कैसी होगी। तो गाइस मैं आपको यहाँ पे एक बात बता दूँ कि मूवी को जो आईएमडीबी रेटिंग मिली है वो इतनी ख़राब नहीं है और ना ही इतनी अच्छी है, मीडियम में है ये रेटिंग। तो गाइस आप इससे खुद अंदाज़ा लगा सकते हैं कि मूवी की story कैसी है। तो गाइस अच्छे से मूवी की story को जानने के लिए गाइस आप मूवी देखिए और मूवी का आनंद लीजिए। और गाइस मूवी के सॉन्ग सुनिए, सॉन्ग्स काफ़ी अच्छे हैं और सॉन्ग्स का आनंद लीजिए। तो गाइस चलिए आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, वीडियो को लाइक कीजिए और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए। हे गाइस आप सभी का स्वागत है मेरे यूट्यूब चैनल Thunder Reviews में। तो गाइस आज यहाँ पे हम बात करने वाले हैं four pillars of basement movie के बारे में। तो गाइस मैं आपको यहाँ पे मूवी का रिव्यू दूंगा। और गाइस मूवी का रिव्यू स्टार्ट करने से पहले मैं आपको एक चीज़ बता दूं कि मैं यहाँ पे पूरी मूवी अपलोड नहीं कर पाऊंगा यूट्यूब कम्युनिटी गाइडलाइंस की वजह से। तो गाइस चलिए स्टार्ट करते हैं मूवी के बारे में। मैं आपको देता हूँ मूवी का रिव्यू और बताता हूँ इस मूवी के बारे में कि इस मूवी को डायरेक्ट किसने किया है, प्रोड्यूस किसने किया है और थोड़ी सी इस मूवी की story के बारे में। तो गाइस इस मूवी को डायरेक्ट किया है गिरीश नाइक के ने और गाइस इस मूवी को लिखा गया है राजन सफारी के द्वारा। तो गाइस चलिए अब हम बात कर लेते हैं यहाँ पे इस मूवी के प्रोड्यूसर्स की। तो गाइस इस मूवी के जो प्रोड्यूसर्स हैं वो हैं गौतम बफाना और प्रवीण चूड़ासमा। तो गाइस चलिए अब हम बात कर लेते हैं यहाँ पे इस मूवी के स्टारिंग रोल के बारे में। तो गाइस इस मूवी के स्टारिंग रोल में आपको देखने के लिए मिलेंगे Dillzan Wadia, Bruna Abdullah और आलिया सिंह और सवर अली और जाकिर हुसैन। तो गाइस चलिए अब हम बात कर लेते हैं यहाँ पे इस मूवी की सिनेमेटोग्राफी के बारे में। तो गाइस इस मूवी की जो सिनेमेटोग्राफी की है वो की है अरविंद सिंह फुनवार ने। और गाइस इस मूवी को एडिट किया गया है विनोद प्रजापति के द्वारा। तो गाइस अगर हम बात करें यहाँ पे इस मूवी के म्यूजिक की, तो गाइस इस मूवी के अंदर जो म्यूजिक दिया है वो दिया है मुदासिर अली ने और अनुराग मोहन ने। तो गाइस चलिए अब हम बात कर लेते हैं यहाँ पे इस मूवी के प्रोडक्शन कंपनीज की। तो गाइस इस मूवी की जो प्रोडक्शन कंपनीज हैं वो है कोरा प्रोडक्शंस और प्रवीण चूड़ासमा फिल्म्स और फेयरडील स्टूडियोज। तो गाइस चलिए अब हम बात कर लेते हैं यहाँ पे इस मूवी की रिलीजिंग डेट की। तो गाइस ये मूवी रिलीज हुई है 6 नवंबर 2015 को और मूवी का टोटल रनिंग टाइम है 116 मिनट का। और गाइस ये इंडिया की हिंदी लैंग्वेज की मूवी है। तो गाइस चलिए अब हम बात कर लेते हैं यहाँ पे इस मूवी के बॉक्स ऑफिस पे कमाई की। तो गाइस इस मूवी ने जो बॉक्स ऑफिस पे कमाई की है वो की है 0.15 करोड़ रुपए। तो गाइस चलिए अब हम यहाँ पे बात कर लेते हैं थोड़ी सी इस मूवी की story के बारे में। तो गाइस मूवी की story स्टार्ट होती है यहाँ से। दिवाली की रात रिया अपने ऑफिस के basement में बंद हो जाती है। उसे समीर के रूप में मदद मिलती है जो वहाँ एक सुरक्षा गार्ड के रूप में काम करता है, लेकिन जल्द ही उसे पता चलता है कि समीर उसकी मदद करने के लिए नहीं है। तो गाइस ये जानने के लिए कि समीर उसके साथ क्या करता है और उसकी मदद करता है या नहीं करता है, तो ये सब अच्छे से जानने के लिए गाइस आप मूवी देखिए और मूवी का आनंद लीजिए। तो गाइस चलिए अब हम बात कर लेते हैं यहाँ पे इस मूवी के साउंड ट्रैक के बारे में। तो गाइस अगर हम बात करें यहाँ पे इस मूवी के साउंड ट्रैक की, तो गाइस इस मूवी के अंदर टोटल 4 सॉन्ग्स हैं। तो गाइस इस मूवी के अंदर जो पहला सॉन्ग है वो है Tu Hai Gajab Soniye और दूसरा सॉन्ग है udne laga, और गाइस तीसरा सॉन्ग है रहमो करम, और गाइस जो चौथा और आखिरी सॉन्ग है इस मूवी का वो है रूह कैद है। तो गाइस आप मूवी के सॉन्ग सुनिए, काफ़ी अच्छे सॉन्ग्स हैं इस मूवी के। तो गाइस चलिए अब हम बात कर लेते हैं यहाँ पे इस मूवी की आईएमडीबी रेटिंग के बारे में। तो गाइस अगर हम बात करें इस मूवी की आईएमडीबी रेटिंग की, तो गाइस इस मूवी को आईएमडीबी पर मिले हैं 10 में से 4.8 की रेटिंग, जिससे कि आप खुद अंदाज़ा लगा सकते हैं कि मूवी की story कैसी होगी। तो गाइस मैं आपको यहाँ पे एक बात बता दूँ कि मूवी को जो आईएमडीबी रेटिंग मिली है वो इतनी ख़राब नहीं है और ना ही इतनी अच्छी है, मीडियम में है ये रेटिंग। तो गाइस आप इससे खुद अंदाज़ा लगा सकते हैं कि मूवी की story कैसी है। तो गाइस अच्छे से मूवी की story को जानने के लिए गाइस आप मूवी देखिए और मूवी का आनंद लीजिए। और गाइस मूवी के सॉन्ग सुनिए, सॉन्ग्स काफ़ी अच्छे हैं और सॉन्ग्स का आनंद लीजिए। तो गाइस चलिए आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, वीडियो को लाइक कीजिए और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए। हे गाइस आप सभी का स्वागत है मेरे यूट्यूब चैनल Thunder Reviews में। तो गाइस आज यहाँ पे हम बात करने वाले हैं four pillars of basement movie के बारे में। तो गाइस मैं आपको यहाँ पे मूवी का रिव्यू दूंगा और गाइस मूवी का रिव्यू स्टार्ट करने से पहले मैं आपको एक चीज़ बता दूं कि मैं यहाँ पे पूरी मूवी अपलोड नहीं कर पाऊंगा यूट्यूब कम्युनिटी गाइडलाइंस की वजह से। तो गाइस चलिए स्टार्ट करते हैं मूवी के बारे में। मैं आपको देता हूँ मूवी का रिव्यू और बताता हूँ इस मूवी के बारे में कि इस मूवी को डायरेक्ट किसने किया है, प्रोड्यूस किसने किया है और थोड़ी सी इस मूवी की story के बारे में। तो गाइस इस मूवी को डायरेक्ट किया है गिरीश नाइक के ने और गाइस इस मूवी को लिखा गया है राजन सफारी के द्वारा। तो गाइस चलिए अब हम बात कर लेते हैं यहाँ पे इस मूवी के प्रोड्यूसर्स की। तो गाइस इस मूवी के जो प्रोड्यूसर्स हैं वो हैं गौतम बफाना और प्रवीण चूड़ासमा। तो गाइस चलिए अब हम बात कर लेते हैं यहाँ पे इस मूवी के स्टारिंग रोल के बारे में। तो गाइस इस मूवी के स्टारिंग रोल में आपको देखने के लिए मिलेंगे Dillzan Wadia, Bruna Abdullah और आलिया सिंह और सवर अली और जाकिर हुसैन। तो गाइस चलिए अब हम बात कर लेते हैं यहाँ पे इस मूवी की सिनेमेटोग्राफी के बारे में। तो गाइस इस मूवी की जो सिनेमेटोग्राफी की है वो की है अरविंद सिंह फुनवार ने और गाइस इस मूवी को एडिट किया गया है विनोद प्रजापति के द्वारा। तो गाइस अगर हम बात करें यहाँ पे इस मूवी के म्यूजिक की, तो गाइस इस मूवी के अंदर जो म्यूजिक दिया है वो दिया है मुदासिर अली ने और अनुराग मोहन ने। तो गाइस चलिए अब हम बात कर लेते हैं यहाँ पे इस मूवी के प्रोडक्शन कंपनीज की। तो गाइस इस मूवी की जो प्रोडक्शन कंपनीज हैं वो है कोरा प्रोडक्शंस और प्रवीण चूड़ासमा फिल्म्स और फेयर डील स्टूडियोज। तो गाइस चलिए अब हम बात कर लेते हैं यहाँ पे इस मूवी की रिलीजिंग डेट की। तो गाइस ये मूवी रिलीज हुई है 6 नवंबर 2015 को और मूवी का टोटल रनिंग टाइम है 116 मिनट का। और गाइस ये इंडिया की हिंदी लैंग्वेज की मूवी है। तो गाइस चलिए अब हम बात कर लेते हैं यहाँ पे इस मूवी के बॉक्स ऑफिस पे कमाई की। तो गाइस इस मूवी ने जो बॉक्स ऑफिस पे कमाई की है वो की है 0.15 करोड़ रुपए। तो गाइस चलिए अब हम यहाँ पे बात कर लेते हैं थोड़ी सी इस मूवी की story के बारे में। तो गाइस मूवी की story स्टार्ट होती है यहाँ से। दिवाली की रात रिया अपने ऑफिस के basement में बंद हो जाती है। उसे समीर के रूप में मदद मिलती है जो वहाँ एक सुरक्षा गार्ड के रूप में काम करता है, लेकिन जल्द ही उसे पता चलता है कि समीर उसकी मदद करने के लिए नहीं है। तो गाइस ये जानने के लिए कि समीर उसके साथ क्या करता है और उसकी मदद करता है या नहीं करता है, तो ये सब अच्छे से जानने के लिए गाइस आप मूवी देखिए और मूवी का आनंद लीजिए। तो गाइस चलिए अब हम बात कर लेते हैं यहाँ पे इस मूवी के साउंड ट्रैक के बारे में। तो गाइस अगर हम बात करें यहाँ पे इस मूवी के साउंड ट्रैक की, तो गाइस इस मूवी के अंदर टोटल 4 सॉन्ग्स हैं। तो गाइस इस मूवी के अंदर जो पहला सॉन्ग है वो है Tu Hai Gajab Soniye और दूसरा सॉन्ग है udne laga, और गाइस तीसरा सॉन्ग है रहमो करम, और गाइस जो चौथा और आखिरी सॉन्ग है इस मूवी का वो है रूह कैद है। तो गाइस आप मूवी के सॉन्ग सुनिए, काफ़ी अच्छे सॉन्ग्स हैं इस मूवी के। तो गाइस चलिए अब हम बात कर लेते हैं यहाँ पे इस मूवी की आईएमडीबी रेटिंग के बारे में। तो गाइस अगर हम बात करें इस मूवी की आईएमडीबी रेटिंग की, तो गाइस इस मूवी को आईएमडीबी पर मिले हैं 10 में से 4.8 की रेटिंग, जिससे कि आप खुद अंदाज़ा लगा सकते हैं कि मूवी की story कैसी होगी। तो गाइस मैं आपको यहाँ पे एक बात बता दूँ कि मूवी को जो आईएमडीबी रेटिंग मिली है वो इतनी ख़राब नहीं है और ना ही इतनी अच्छी है, मीडियम में है ये रेटिंग। तो गाइस आप इससे खुद अंदाज़ा लगा सकते हैं कि मूवी की story कैसी है। तो गाइस अच्छे से मूवी की story को जानने के लिए गाइस आप मूवी देखिए और मूवी का आनंद लीजिए। और गाइस मूवी के सॉन्ग सुनिए, सॉन्ग्स काफ़ी अच्छे हैं और सॉन्ग्स का आनंद लीजिए। तो गाइस चलिए आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, वीडियो को लाइक कीजिए और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए। हे गाइस आप सभी का स्वागत है मेरे यूट्यूब चैनल Thunder Reviews में। तो गाइस आज यहाँ पे हम बात करने वाले हैं four pillars of basement movie के बारे में। तो गाइस मैं आपको यहाँ पे मूवी का रिव्यू दूंगा और गाइस मूवी का रिव्यू स्टार्ट करने से पहले मैं आपको एक चीज़ बता दूं कि मैं यहाँ पे पूरी मूवी अपलोड नहीं कर पाऊंगा यूट्यूब कम्युनिटी गाइडलाइंस की वजह से। तो गाइस चलिए स्टार्ट करते हैं मूवी के बारे में। मैं आपको देता हूँ मूवी का रिव्यू और बताता हूँ इस मूवी के बारे में कि इस मूवी को डायरेक्ट किसने किया है, प्रोड्यूस किसने किया है और थोड़ी सी इस मूवी की story के बारे में। तो गाइस इस मूवी को डायरेक्ट किया है गिरीश नाइक के ने और गाइस इस मूवी को लिखा गया है राजन सफारी के द्वारा। तो गाइस चलिए अब हम बात कर लेते हैं यहाँ पे इस मूवी के प्रोड्यूसर्स की। तो गाइस इस मूवी के जो प्रोड्यूसर्स हैं वो हैं गौतम बफाना और प्रवीण चूड़ासमा। तो गाइस चलिए अब हम बात कर लेते हैं यहाँ पे इस मूवी के स्टारिंग रोल के बारे में। तो गाइस इस मूवी के स्टारिंग रोल में आपको देखने के लिए मिलेंगे Dillzan Wadia, Bruna Abdullah और आलिया सिंह और सवर अली और जाकिर हुसैन। तो गाइस चलिए अब हम बात कर लेते हैं यहाँ पे इस मूवी की सिनेमेटोग्राफी के बारे में। तो गाइस इस मूवी की जो सिनेमेटोग्राफी की है वो की है अरविंद सिंह फुनवार ने और गाइस इस मूवी को एडिट किया गया है विनोद प्रजापति के द्वारा। तो गाइस अगर हम बात करें यहाँ पे इस मूवी के म्यूजिक की, तो गाइस इस मूवी के अंदर जो म्यूजिक दिया है वो दिया है मुदासिर अली ने और अनुराग मोहन ने। तो गाइस चलिए अब हम बात कर लेते हैं यहाँ पे इस मूवी की प्रोडक्शन कंपनीज की। तो गाइस इस मूवी की जो प्रोडक्शन कंपनीज हैं वो है कोरा प्रोडक्शंस और प्रवीण चूड़ासमा फिल्म्स और फेयरडील स्टूडियोज। तो गाइस चलिए अब हम बात कर लेते हैं यहाँ पे इस मूवी की रिलीजिंग डेट की। तो गाइस ये मूवी रिलीज हुई है 6 नवंबर 2015 को और मूवी का टोटल रनिंग टाइम है 116 मिनट का। और गाइस ये इंडिया की हिंदी लैंग्वेज की मूवी है। तो गाइस चलिए अब हम बात कर लेते हैं यहाँ पे इस मूवी के बॉक्स ऑफिस पे कमाई की। तो गाइस इस मूवी ने जो बॉक्स ऑफिस पे कमाई की है वो की है 0.15 करोड़ रुपए। तो गाइस चलिए अब हम यहाँ पे बात कर लेते हैं थोड़ी सी इस मूवी की story के बारे में। तो गाइस मूवी की story स्टार्ट होती है यहाँ से। दिवाली की रात रिया अपने ऑफिस के basement में बंद हो जाती है। उसे समीर के रूप में मदद मिलती है जो वहाँ एक सुरक्षा गार्ड के रूप में काम करता है, लेकिन जल्द ही उसे पता चलता है कि समीर उसकी मदद करने के लिए नहीं है। तो गाइस ये जानने के लिए कि समीर उसके साथ क्या करता है और उसकी मदद करता है या नहीं करता है, तो ये सब अच्छे से जानने के लिए गाइस आप मूवी देखिए और मूवी का आनंद लीजिए। तो गाइस चलिए अब हम बात कर लेते हैं यहाँ पे इस मूवी के साउंड ट्रैक के बारे में। तो गाइस अगर हम बात करें यहाँ पे इस मूवी के साउंड ट्रैक की, तो गाइस इस मूवी के अंदर टोटल 4 सॉन्ग्स हैं। तो गाइस इस मूवी के अंदर जो पहला सॉन्ग है वो है Tu Hai Gajab Soniye और दूसरा सॉन्ग है udne laga. और गाइस तीसरा सॉन्ग है रहमो करम। और गाइस जो चौथा और आखिरी सॉन्ग है इस मूवी का वो है रूह कैद है। तो गाइस आप मूवी के सॉन्ग सुनिए, काफ़ी अच्छे सॉन्ग्स हैं इस मूवी के। तो गाइस चलिए अब हम बात कर लेते हैं यहाँ पे इस मूवी की आईएमडीबी रेटिंग के बारे में। तो गाइस अगर हम बात करें इस मूवी की आईएमडीबी रेटिंग की, तो गाइस इस मूवी को आईएमडीबी पर मिले हैं 10 में से 4.8 की रेटिंग, जिससे कि आप खुद अंदाज़ा लगा सकते हैं कि मूवी की story कैसी होगी। तो गाइस मैं आपको यहाँ पे एक बात बता दूँ कि मूवी को जो आईएमडीबी रेटिंग मिली है वो इतनी ख़राब नहीं है और ना ही इतनी अच्छी है, मीडियम में है ये रेटिंग। तो गाइस आप इससे खुद अंदाज़ा लगा सकते हैं कि मूवी की story कैसी है। तो गाइस अच्छे से मूवी की story को जानने के लिए गाइस आप मूवी देखिए और मूवी का आनंद लीजिए। और गाइस मूवी के सॉन्ग सुनिए, सॉन्ग्स काफ़ी अच्छे हैं और सॉन्ग्स का आनंद लीजिए। तो गाइस चलिए आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, वीडियो को लाइक कीजिए और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए।